हो गया ना स्टार्ट? ओके। सो हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं निहारिका फिर से एक बार आप सब बच्चों का स्वागत करती हूँ आपके अपने VIJETA SERIES में, और मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे मस्त होंगे और खूब बढ़िया से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। लास्ट दो सेशंस आप सब बच्चों को क्लियर होंगे, उन सेशंस में आप लोगों को कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर बच्चे आप लोगों को लास्ट के सेशंस में कोई डाउट है तो आप लोग मुझे बता सकते हैं, ताकि एक बार हम लोग पहले आपके पिछले लेसन्स, सॉरी पिछले सेशंस के डाउट्स क्लियर कर लें, उसके बाद हम लोग हमारे आज के सेशन में आगे बढ़ेंगे। Hello all and a very good evening everyone. I hope you guys are good. Good evening, good evening, good evening भाई, very good evening and a very very happy new year to all of you. कैसे हैं आप सब बच्चे? Okay, hello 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 hello, बढ़िया हैं, बहुत बढ़िया। तैयारी कैसी चल रही है आप लोगों की? कोई डाउट्स आ रहे हैं आप लोगों को? प्रेपरेशन कैसी चल रही है आप लोगों की? क्या डाउट्स आ रहे हैं आप लोगों को? और बच्चों अगर आप लोगों को डाउट्स आ रहे हैं तो आप मुझसे डाउट्स पूछ सकते हैं, ताकि एक बार हम लोग आपकी पिछली क्लासेस के डाउट्स को क्लियर करें और उसके बाद आगे बढ़ जाएं। यस बच्चे, it's absolutely enough for boards. चलिए बढ़िया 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 प्रेपरेशन चल रही है, बहुत अच्छी बात है। ठीक है, अगर आप लोगों को कोई डाउट्स हैं तो आप लोग मुझसे डाउट्स पूछ लीजिए, एल्स बच्चे मैं क्लास को स्टार्ट करूंगी। हम लोगों ने आज करनी है हमारी फ्लेमिंगो बुक की पोएट्री के चैप्टर, you know poems को, चैप्टर्स तो नहीं। आज हम लोगों ने क्या करना है, आज हम लोगों ने करनी है हमारी फ्लेमिंगो बुक में जितनी भी poems है बच्चे, वो सारी की सारी poems हमने आज कवर अप करनी है। तो कुछ आपके सवाल हैं क्या बच्चों, चैप्टर से रिलेटेड या फिर क्लास से रिलेटेड, कुछ कुछ इंग्लिश से रिलेटेड आपके कोई भी सवाल है? ग्रामर सेक्शन बच्चे लास्ट सेशन में होगा और दो सेशंस के बाद। DPP of chapter one question one and two, बेटा क्वेश्चंस एक बार मेंशन कर दो, मैं आपको बता देती हूँ। और बताइए, स्टोरी को रटना नहीं है, बिल्कुल भी रटना नहीं है, स्टोरी को समझना है। राइटिंग स्किल्स बच्चे इससे अगली क्लास में होंगे। इंग्लिश में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड कैसे स्कोर करें बच्चे, मैंने लास्ट क्लास के एंड में बताया था कि आंसर शीट कैसी होनी चाहिए। आंसर शीट एक तो वैसी बनाओ और उसके बाद अपने प्रैक्टिकल्स में पूरे मार्क्स लाने की कोशिश करो।
PYQ solve करो। PYQs बच्चे आप लोगों को मैं क्लास के बीच बीच में भी बताती रहती हूँ कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आपको चैप्टर में से आ सकते हैं और आप कैसे कर सकते हो। नोट्स के लिए बच्चों मैंने आप लोगों को बता दिया है कि नोट्स में आपको सिर्फ वही चीज़ें कवर अप करनी है, ठीक है। नोट्स में से वही चीज़ें कवर करनी है जो मैं अलग से लिखवा के आप लोगों को बता रही हूँ। करो बेटा प्रैक्टिस से उन्हीं क्वेश्चंस के भी करोगे जो मैंने बताए हैं, वो सफिशिएंट हो जाएगा, you won't need anything else. और बताओ, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अगली क्लास में होगा। एमसीक्यू सॉल्व नहीं हो रहे बच्चे, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो, होने लगेंगे। फिर भी नहीं हो तो बताना। पैसेज कैसे सॉल्व करें बच्चे अगली से अगली क्लास में बताऊंगी। पैसेज के क्वेश्चन हम लोगों ने करने हैं। जिनको पोएट्री में डाउट होता है उनके लिए ये लेसन बच्चे, उनके लिए आज के लिए हमारा सेशन होने वाला है जिसमें हम लोग क्रॉफ्टर की काउ का नेम बेटा बॉसी, तो ताकि हम लोगों को हमारे जो भी सवाल हैं वो आप लोगों को समझ में आने लगे और आप लोगों को पता लगने लगे कि आंसर्स कैसे देने हैं, ठीक है। तो आइए बच्चों हमारे आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं बच्चे, पोएट्री है तो आप मान के चलिए कि 40 मिनट्स एक पोएट्री लेगी बड़े आराम से। मैं आप लोगों को पहले बता देती हूँ कि मैं आज क्लास में कैसे थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से कराने वाली हूँ, ताकि आप लोगों को जो poetic devices में प्रॉब्लम आती है, मैंने सुना है कि मोस्टली बच्चे जो हैं उन्हें poetic devices में प्रॉब्लम आती है, उन्हें ये चीज़ में प्रॉब्लम होती है कि मैम हम लोग करेक्ट पोएटिक डिवाइस जो है वो कैसे चूज़ करें, हम करेक्ट पोएटिक डिवाइस को कैसे अपने आंसर में पता लगाएं। तो बच्चे इसीलिए मैं आप लोगों के साथ पहले सारे poetic devices डिस्कस करूंगी, ताकि जब मैं आपको poem पढ़ाऊँ और मैं जब आपसे poem के बीच में पूछूं, पोएट्री के बीच में पूछूं कि बताओ इस लाइन के अंदर कौन सा पोएटिक डिवाइस है, तो फिर आप लोग मुझे खुद से वो पोएटिक डिवाइस बता पाएंगे, ठीक है। तो आइए बच्चों बिना किसी देरी के अपनी आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो जो बच्चे हमारी आज की क्लास में नए हैं उन लोगों को मैं बता देती हूँ। बच्चे मैं हूँ निहारिका, मैंने लास्ट अभी दो इंग्लिश सेशंस लिए हैं विजेता बैच में, जिसमें मैंने सबसे पहले फ्लेमिंगो कराया था, सेकंड में मैंने हमारी विस्तास कराई थी। आज हम लोग हमारी फ्लेमिंगो बुक की पोएट्री करने वाले हैं और पोएट्री बेटा एस्टिमेटेडली फोर्टी मिनट्स पर पोएट्री हम लोग लेंगे। आपकी एक पोएट्री बहुत लंबी है जिसका नाम है the road side stand, probably वो थोड़ा ज्यादा टाइम ले सकती है, एल्स उसके अलावा द पोएट्री इज ओके, ठीक है। And whatever important is there in your exam बच्चे, I will be underlining all those things. वही इंपॉर्टेंट चीजें बच्चे आप लोग अपने नोट्स में लिख सकते हैं एंड वहीं से बच्चे आप लोगों के क्वेश्चंस मोस्टली बनते हैं। तो keep in mind everything that I am teaching, ताकि वो सारे क्वेश्चंस बच्चे आप लोग अपने पेपर में सॉल्व कर पाए। बेटा वाइवा की तैयारी मैंने आप लोगों को बता दी थी। वाइवा की तैयारी के लिए आपको poem का पता होना जरूरी है, उसकी थीम्स का पता होना जरूरी है, अगर आपके स्कूल में वाइवा यानी आपका प्रैक्टिकल poem में से ही आ रहा है तो, ठीक है। अगर आप सब लोग आज की क्लास के लिए रेडी हैं तो एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में मुझे अपने इमोजीज भेज दीजिए। That means आपका जो क्या है यार ये, what is this, थम्स अप इमोजी भेज दीजिए ताकि we can start our today's lecture. ठीक है, एक बार जल्दी से मुझे बता दीजिए। हाँ बेटा, वो क्वेश्चन की प्रैक्टिस तो आप डीपीपी में से, डीपीपी कह रही हूँ, सॉरी, प्रैक्टिस शीट में से कर सकते हो जो आपको लेक्चर के बाद प्रोवाइड हो जाएगी। चलिए स्टार्ट करें बच्चे हमारी विजेता की सीरीज। तो बच्चे आज हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग सबसे पहले करेंगे माय मदर एट 66 से स्टार्ट, फिर करेंगे हम लोग keeping quiet by Pablo Neruda, फिर करेंगे हम a thing of beauty by John Keats, road side stand by Robert Frost, और लास्ट में करेंगे बच्चे हम लोग आंट जेनिफर्स टाइगर। ठीक है, तो आइए बच्चों हमारे जो poems को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने थम्स अप की और फायर की बाहर लगा ही दी है, मैं भी एक बार अपने फ़ोन में चेक कर लूँ, चैट आप लोगों की साइड बाय साइड मुझे दिखती जाएगी। ओके मैम, रिएक्टर क्या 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 क्या, बड़ा अच्छा सवाल है, बड़ा अच्छा सवाल है। Wait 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 wait, क्या सवाल है, क्या सवाल है मैम? रैट ट्रैप में Nils Olaf and captain von Stahl एक ही है, अगर हाँ तो कौन सा सबसे अच्छा ऑप्शन होगा चूज करने के लिए? बेटा देखो, जो कैप्टन का रियल नेम था वो नील्स ओलोफ था, लेकिन हमारी जो एडला थी जब वो पहली बारी उनसे मिलती है तो वो उन्हें कैप्टन वॉन स्टेल के नाम से बुलाती है। तो आप लोगों को पेपर में कभी भी वो ऐसा क्वेश्चन नहीं देंगे जिसमें दोनों ही ऑप्शंस दे दिए, वो दोनों में से आपको कोई एक ही चॉइस देंगे जिसमें से आपको जो भी करेक्ट होगा उसको चूज करना होगा। ठीक है, तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं अब हम लोग बिना किसी रुकावट के हमारी सबसे पहली poem को। बच्चे सबसे पहली poem है माय मदर एट 66 जो कमला दास ने लिखी है। अब बच्चे इस poem के बारे में आप पहले समझेंगे, बेटा क्वेश्चंस को रटना नहीं है, क्वेश्चंस को सिर्फ समझ लेना तो भी काफी हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग अगर समझ भी लेंगे क्वेश्चंस को तो भी आप लोगों के लिए सफिशिएंट हो जाएगा। आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारे पहले टॉपिक को, पहली poem को, जिसका नाम है माय मदर एट 66। तो देखिए बच्चों स्टोरी कुछ ऐसी है कि हमारी जो ये पोएट है ना, जिनका नाम है कमला दास, ये वापस जा रही थी कोचिन। कहाँ जा रही थी ये? वापस जा रही थी कोचिन। अब प्रॉबेबली हम लोग ये मान के चलेंगे कि अगर मम्मा 66, थैंक यू, अगर मम्मी 66 इयर्स की हैं तो अप्रॉक्सीमेटली जो डॉटर है उनकी शादी हो रखी होगी। ठीक है, अगर मम्मा 66 की हैं तो विच मीन्स कि डॉटर की ऑलरेडी शादी हो रखी होगी, daughter already must be married, और मम्मी 66 की है तो डॉटर के खुद के बच्चे भी होंगे, यानी कमला दास की अपनी खुद की फैमिली भी होगी। अरे यार वेट वेट वेट, अरे वेट, मैंने poem स्टार्ट कर दी, मुझे पहले poetic devices बताने थे। पहले एक बात बताओ तुम लोगों को poetic डिवाइस पहले, अच्छा ठीक है, इसकी इंट्रोडक्शन कराती हूँ, इंट्रोडक्शन के बाद पहले poetic devices बता दूंगी। ठीक है, पहले इंट्रोडक्शन करते हैं फिर इसके poetic devices पहले कराऊंगी, उसके बाद poems में चलेंगे। तो सबसे पहले बच्चे बात आती है कमला दास की, इनकी खुद की फैमिली भी थी और इन्हें जाना था वापस कोचिन। अब हुआ क्या, जब कमला दास को उनकी मदर एयरपोर्ट पे छोड़ने आती हैं, ठीक है, जब उनकी मदर उनको एयरपोर्ट पे ड्रॉप करने आती हैं तो कमला दास जो है उनके चेहरे का हाव भाव देखकर, अपने मदर के फेस को देखकर उन्हें रियलाइज होता है कि धीरे धीरे उनकी मदर जो है वो बहुत ज़्यादा ओल्ड होती जा रही हैं। एंड क्योंकि उनकी मदर जो है वो बहुत ज़्यादा ओल्ड होती जा रही हैं तो उनकी जो डेथ है वो बहुत पास है। यानी देयर इज अ टाइम जब soon you know she'll die, if not soon then some day she'll die. और अब उनके चेहरे पर वो जो आप कह सकते हो कि ओल्ड एज है उसका असर दिखने लगा है। तो soon the mother is going to you know be very old, soon the mother is going to die. And अपने पेरेंट के बिना रहना, you know to live without a parent is such a feeling जो कमला दास बिल्कुल भी फील नहीं करना चाहती थी। That is why she felt bad कि you know my childhood fear might come true. ठीक है, उन्हें डर लगता है कि उनका जो चाइल्डहुड फियर है कि you know I lose my parents, क्योंकि ये डर हमारे मन में भी होता है कि हमारे माँ बाप you know छूट जाएंगे या हमारे माँ बाप के साथ कुछ ऐसा हो जाएगा, उनकी डेथ हो जाएगी या what ever reason, हमारे सबके मन में एक डर रहता है अपने पेरेंट्स को लेकर कि कभी ना कभी ये चीज़ हो सकती है। एंड बचपन में तो हम लोग अपने मन को ये बोलकर समझा देते हैं कि यार अभी तो हम भी छोटे हैं, इतनी जल्दी अभी ये सब चीज़ें नहीं होंगी, राइट। लेकिन अब कमला दास खुद ऐसी एज में है और अपनी मदर को ऐसी एज में देखकर उनको पता है कि ये समय बहुत ज़्यादा पास है। एंड क्योंकि वो कोचिन रहती है, which means वो थोड़ा फार ऑफ रहती हैं अपनी मदर से, वो दूर रहती हैं अपनी मम्मी से, तो वापस आकर उनको मिलना भी बेटा पॉसिबल नहीं है ना। Cochin is a name of the place here, ठीक है। तो उन्हें पता है कि मम्मी से भी वापस आकर मिलना पॉसिबल नहीं होगा, तो वो इस चीज़ के बारे में बहुत कंफ्यूज हो जाती हैं कि मैं क्या करूं, because वो अपनी मदर को इस तरीके से अकेले छोड़ के भी नहीं जाना चाहती और वो अपने घर जाने में डर भी रही हैं, because she was thinking कि शायद ही उनकी मम्मी के साथ उनकी आखिरी मुलाकात भी हो सकती है। ठीक है, I hope you guys have understood till this point. बेटा केरला में है Cochin, if I am not wrong, but let me just confirm, Kerala या तमिलनाडु में है? Cochin is in which state? Kerala में, केरला में है, केरला में, केरला में, ठीक है। Cochin is in Kerala. Okay, duration बच्चे I think three to thirty three hours forty minutes के आसपास का लेक्चर बनेगा, नॉट मोर देन दैट, मेरी कोशिश यही है। ऑल राइट, तो अब एक बार मैं आप लोगों को इसके poem में सारे पहले poetic devices करते हैं, उसके बाद हम लोग poem स्टार्ट करेंगे। ठीक है, पहले मैं आप लोगों को एक बार सारे पोएटिक डिवाइस करा देना चाहती हूँ, ताकि जब मैं आप लोगों को poem कराऊं तो आप लोगों को poetic devices ढूंढने में अपने आप से कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो। ठीक है, तो आइए बच्चों सबसे पहले समझते हैं कि poem को और ज़्यादा पोएटिक बनाने के लिए, poem को थोड़ा और ज़्यादा बच्चे इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं या राइटर्स क्या करते हैं, वो poem में ना कुछ poetic devices का यूज़ करते हैं, कुछ कंपैरिजन्स देते हैं, कुछ ऐसी बातें करते हैं जिसकी वजह से हमारी poem के मीनिंग्स जो है ना वो एनहांस हो जाते हैं। तो बच्चे जितनी भी पोएट्री है ना उन सब के अंदर कुछ कॉमन यूज किए जाने वाले poetic devices हैं जिनके बारे में मैं पहले आप लोगों को बताऊंगी। कुछ ऐसे कॉमन poetic devices जो आपको हर poem में मिल जाएंगे, पहले उनको समझते हैं। ठीक है, देखो, सबसे पहला पोएटिक डिवाइस होता है बच्चे एलिटरेशन, ठीक है। सबसे पहला पोएटिक डिवाइस का नाम क्या है? सबसे पहला पोएटिक डिवाइस है बच्चे एलिटरेशन। एलिटरेशन क्या होता है बच्चे? हाँ खोल लो, बहुत बढ़िया बात है, खोल लो। वैसे आज तो मैं पूरी poem ही लेकर आई हूँ तो तुम लोगों को टेंशन नहीं होगी। मैं लाइन टू लाइन poem समझाऊंगी because poem line to line ही समझ में आती है। तो बच्चे सबसे पहला पोएटिक डिवाइस है आप लोगों के लिए alliteration. Now what do you mean by alliteration बच्चे? आपने सुना होगा ना, Betty bought butter but bitter, Betty bought another bit better but was better than the bitter butter. सुना होगा ना इस तरीके से आप लोगों ने, वो Betty sell sea shell on the sea shore, है ना। आप लोगों ने ये सारे टंग ट्विस्टर्स सुने होंगे। इसमें क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल मैं अगर यहाँ पर लिखूं बेटी सेल सी शेल, अब यहाँ पर बच्चे जो एस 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 का रेपिटेशन हो रहा है, जब सेम अल्फाबेट बार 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 रिपीट होता है बच्चे, इनको हम लोग क्या कहते हैं, ऐसे पोएटिक डिवाइस एलिट्रेशन कहलाए जाते हैं, ठीक है। ऐसे poetic devices क्या कहलाए जाते हैं, एलिटरेशन कहलाए जाते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात। अब आप लोगों को सेकंड चीज जाननी बहुत जरूरी है। एलिट्रेशन के बाद बच्चे दो poetic devices जो पेपर में सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, एक का नाम है बच्चे सिमिली और एक का नाम है बच्चे मेटाफर, ठीक है। ये भी आप लोगों को पता होने जरूरी है, सिमिली और मेटाफर, ठीक है। सिमिली और मेटाफर बच्चे कहाँ कहाँ पर यूज होते हैं? सिमिली का मतलब होता है बच्चे जब आप किसी भी चीज के अंदर या किन्हीं भी दो चीजों के अंदर डायरेक्ट कंपैरिजन करते हो। क्या करते हो आप? डायरेक्ट कंपैरिजन करते हो। क्या यूज करके? यूजिंग एज और लाइक, ठीक है, एज या फिर लाइक, ठीक है। जब आप एज या लाइक डायरेक्ट यूज करते हो अपनी poem के अंदर तो आप ये कहते हो कि वहां पर आपने सिमिली को यूज किया है। जैसे मैं कहती हूँ फिट एज अ फिडल, मैंने बोला फिट एज अ फिडल, तो यहाँ पर मैंने किसी इंसान को बोला कि तुम तो भैया फिडल जितने फिट हो, तो मैंने क्या किया, मैंने ये जो एज या लाइक वर्ड का यूज करके जब कंपैरिजन किया तो वहां पर बच्चे मैं कहती हूँ कि मैंने सिमिली का पोएटिक डिवाइस यूज किया है। अब सिमिली तो होता है डायरेक्ट कंपैरिजन, वैसे ही मेटाफर होता है बच्चे इनडायरेक्ट कंपैरिजन। इनडायरेक्ट कंपैरिजन का मतलब क्या होता है? इनडायरेक्ट कंपैरिजन का मतलब होता है कि आपने एज लाइक नहीं लगाया, लेकिन आपने किसी ना किसी चीज से उसको कंपेयर जो है वो कर दिया, ठीक है। आपने क्या किया, आपने किसी इनडायरेक्ट चीज से उसे कंपेयर कर दिया। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपके सिलेबस में से ही आ, वो ढूंढूं।
अच्छा, आप लोगों ने आपकी थिंग ऑफ ब्यूटी में ये वर्ड सुना होगा, endless fountain, endless fountain of immortal drink, आपके poem में से ही उठाया, poem में से ही उठाया गया है, ठीक है। Endless fountain of immortal drink, ये आप लोगों के थिंग ऑफ ब्यूटी में से लाइन उठाई गई है बच्चे। तो यहाँ पर आपने क्या किया, आपने इनडायरेक्टली कंपेयर कर दिया किसको, आपके जो थिंग ऑफ ब्यूटी है उसे एक इमॉर्टल ड्रिंक से, उसे एक अमर रहने वाली ड्रिंक से। तो यहाँ पर बच्चे आपने क्या किया, यहाँ पर आपने मेटाफर यूज किया, her face ashen like of like that of a corpse. यहाँ पर कमला दास ने अपनी मम्मी के चेहरे को किससे कंपेयर किया, एक कॉर्प्स से, एक डेड बॉडी से कंपेयर किया। तो क्या उसने यूज किया वहां पे, सिमिली यूज किया। वैसे ही बच्चे आप लोगों के पास एक चौथा और बड़ा ही इंपॉर्टेंट पोएटिक डिवाइस आता है जिसका नाम होता है बच्चे पर्सोनिफिकेशन। और ये वो poetic devices हैं जो आपको poem में बड़ी आसानी से मिल जाएंगे, ठीक है। ये चार ऐसे पोएटिक डिवाइस हैं बच्चे जो आपको कहीं पर भी poem में किसी भी, ये जैसा चैप्टर वेरी गुड सॉलिट्यूड बच्चे कि आपका जो, अ, मेटाफर रैट ट्रैप है वो अपने आप में ही एक मेटाफर है, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल सही बोला है, ठीक है। एक होता है बच्चे पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन में क्या होता है, पर्सोनिफिकेशन में आप किसी भी नॉन लिविंग चीज को, ठीक है, आप किसी भी नॉन लिविंग थिंग को क्या करते हो, आप उसे लिविंग एट्रीब्यूट दे देते हो। यानी आपने किसी भी ऐसी चीज को जो जिंदा है ही नहीं उसको आपने एक लिविंग एट्रीब्यूट दे दिया। आपने बोला कि जैसे मानो वो जिंदा होकर आ रही है। नहीं बच्चे, fit as a fiddle metaphor नहीं है, बिकॉज यहाँ पे एज कंपेयर्ड किया जा रहा है, ठीक है, एज लगाया हुआ है। अब आप बताओ हमारी बुक में ट्रीज प्रिंटिंग, हमारे पास सबसे बड़ा एग्जाम्पल इसी के अंदर क्या है, हमारे पास एग्जाम्पल है ट्रीज स्प्रिंटिंग। कमला दास की poem में ही है, हमारी माय मदर एट 66 में ही है। ट्रीज क्या कर रही है, स्प्रिंट कर रही है। ट्रीज क्या कर रही है, भाग रही हैं। तो क्या बच्चे ट्रीज एक्चुअली भाग सकती है? नहीं, ट्रीज भाग नहीं सकती, ठीक है। ट्रीज क्या कर सकती हैं, ट्रीज यहाँ पर भाग नहीं रही हैं। ट्रीज के लिए स्प्रिंटिंग लिखा गया है दिखाने के लिए कि मानो जैसे ट्रीज जो है वो इंसान है और वो भागते हुए दिखाया गया है। यस, जैसे perhaps the earth can teach us, तो बच्चे अर्थ कैन टीच अस, धरती हमें कैसे सिखा सकती है, अर्थ कोई टीचर थोड़ी है। ये आप लोगों की thing of beauty, sorry keeping quiet में से लाइन है, perhaps earth can teach us, ठीक है। तो यहां तक ये चार पोएटिक डिवाइस बच्चे मैं चाह रही हूं आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। Very good, on the face of the earth. अब तुम लोगों को पोएटिक डिवाइस पता है ना, तो।
हेलो, अब आ गई आवाज? अब आ गई? अब आ गई आवाज? हाँ अब आ गई। चलो, कहाँ तक रह गई थी बात, कहाँ पे रह गई थी मेरी बात, कहाँ पे रुकी थी मैं, कहाँ पे रह गई थी बात, कहाँ तक सुना था? मेटाफर रिपीट कर रही थी। तो यहाँ पर बच्चे उन्होंने क्या किया, उन्होंने थिंग ऑफ ब्यूटी को, कोई भी चीज जो तुम्हें सुंदर लगती है उसे एक इमॉर्टल ड्रिंक से कंपेयर कर दिया। तो बच्चे यहाँ पर उन लोगों ने इनडायरेक्टली कंपेयर किया है किसे, अर्थ को एक ड्रिंक से। तो यहाँ पर जब आप यूज करते हो इनडायरेक्टली किसी चीज को तो आप कहते हो कि वहां पर आपने मेटाफर का यूज किया है। अब बच्चे ये चार ऐसे poetic device हैं जो आपको हर poem में मिलेंगे, हर poem में, ठीक है। उसके अलावा कुछ और poetic devices हैं जिनका नाम मैं यहाँ पर मेंशन कर रही हूँ, उन्हें poem के बीच में समझाती जाऊंगी। एक होता है बच्चे रिफ्रेन, ठीक है, एक होता है रिफ्रेन जो आपको एक ही poem में देखने को मिलेगा। ये बेसिकली होता है रेपिटेशन ऑफ अ लाइन। इसके अंदर आप कोई लाइन को ही रिपीट कर देते हो पोएट्री की, जैसे हम लोगों ने उस poem में देखा, वो कौन सी poem है यार जिसमें लाइन रिपीट हो रही है, कीपिंग क्वाइट, ठीक है। कीपिंग क्वाइट के अंदर बच्चों उन लोगों ने किसको यूज किया है, उन लोगों ने रिफ्रेन को यूज किया है, रिपीटेशन ऑफ लाइन। अब होता है बच्चे वैसे ही एक poetic device होता है रेपिटेशन। रेपिटेशन के अंदर आप कोई वर्ड को या फ्रेज को रिपीट करते हो उस पर एम्फेसिस देने के लिए। क्या करते हो आप, कोई वर्ड को या फ्रेज को रिपीट करते हो किसी भी चीज को मीनिंग देने के लिए। वैसे ही बच्चे आप लोगों को poetic device मिलेगा poem में आयरनी, ठीक है, आप लोगों को poetic device मिलेगा आयरनी। बच्चे आयरनी में क्या होता है, आयरनी के अंदर आप किसी भी चीज की ऑपोजिट बात को बताते हो, ठीक है, opposite of what should have happened.
क्या होना चाहिए था उसका बिल्कुल ऑपोजिट बताते हो। जैसे आप लोगों की वो बुक की लाइन है ना, विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स, तो वो अपने आप में एक आयरनी है कि भैया तुम जीत तो गए लेकिन जीतने का फायदा क्या है, जीत को सेलिब्रेट करने के लिए लोग तो है ही नहीं। वैसे ही बच्चे एक पोएटिक डिवाइस होता है जिसका नाम होता है हाइपरबोल, हाइपरबोली या हाइपरबली, ठीक है, या हाइपरबोल भी बोल सकते हो। तो बच्चे हाइपर का मतलब क्या होता है, बड़ा हाइपर, बड़ा गुस्से में आ जाना, ठीक है, टू स्पीक वेरी हाइपर हो जाना मतलब एकदम से बढ़ जाना, और बोल मतलब बोलना। तो आप हाइपरबली को बच्चे ऐसे याद कर सकते हो कि हाइपरबली एक ऐसा पोएटिक डिवाइस है जिसके अंदर आप जो भी चीज बोलते हो आप उसे एग्जैजरेट करके बोलते हो। तो बच्चे जब भी आप एग्जैजरेटेड टॉक करते हो आप कहते हो कि आपने हाइपरबली का यूज किया है। जैसे Sahib Alam the god of universe, operation successful irony है, Sahib Alam god of universe irony है, और, और बताओ बहुत सारी आयरनीज हैं चैप्टर्स में भी, ठीक है। ये बेटा वो मेन पोएटिक डिवाइस है जो आपको poem में भर भर के मिलेंगे, मतलब यही पोएटिक डिवाइस है, जैसे वही वाला heavy wedding band, yes. Irony बच्चे सरकाजम भी हो सकता है, लेकिन सरकाजम हमेशा ना पर्सन की तरफ डायरेक्टेड होता है, आयरनी सिचुएशन पर भी हो सकती है, बस ये फर्क होता है आयरनी और सरकाजम में। तो ये बेटा वो आठ मेन पोएटिक डिवाइस हैं जो आपको हर poem में देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा कुछ और ऐसी poetic devices हैं जो अभी हम लोग poem के साथ साथ आप लोगों को कराएंगे। तो आइए बच्चों अब स्टार्ट करते हैं। हमारी बेटा सेटायर होता है जब आप पर्टिकुलरली किसी इंसान के किसी कैरेक्टर ट्रेट के ऊपर उसको टॉन्ट करते हो, ठीक है। एनाफोरा बेटा जो जो रह गया, जो जो रह गया वो आप लोगों को poem के बीच में बताऊंगी। एंटीथेसिस भी है poem में बहुत जगह पे, ठीक है। लास्ट में आंट जेनिफर में है एंटीथेसिस। ऑक्सीमोरॉन, एंजाम, एंजाममेंट सुन लो, एक और एंजाममेंट आसान है। एंजाममेंट में बच्चे क्या होता है, एंजाम्बमेंट के अंदर आपकी जो पोएटिक लाइंस होती है ना, poem की जो लाइंस होती है उनमें पंक्चुएशन नहीं होता, ठीक है। उनमें क्या नहीं होता, उनमें पंक्चुएशन नहीं होता, उसे एंजाममेंट कहते हैं। कोई कॉमा नहीं है, कोई फुल स्टॉप नहीं है, बिना कॉमा फुल स्टॉप के वो लाइंस जो है नेक्स्ट टू नेक्स्ट, नेक्स्ट पे नेक्स्ट, नेक्स्ट पे नेक्स्ट बढ़ती जा रही हैं। और बच्चे इन तरीके इनके अंदर आपके पेपर में बहुत सारे सवाल आते हैं, तो इनका आप लोग ध्यान रखेंगे कि ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अब बच्चे मैं poem स्टार्ट करा रही हूँ, तो आप ये मान के चलिए कि हमारे पास पांच poem है, ढाई घंटा हम लोग एस्टिमेट लगाकर चलते हैं कि पांच poem ढाई घंटे में हम लोग कर लेंगे, नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे साढ़े आठ तक मेरी कोशिश रहेगी कि I would end the session, साढ़े आठ नौ तक मेरी कोशिश है कि हो जाएगा, नौ तो ज़्यादा मैं कह रही हूँ उससे जल्दी हो जाएगा, क्योंकि अब पर शुरू कर लो, पढ़ना स्टार्ट करते हैं।
अब बच्चे सबसे पहली लाइन आती है हमारी किसकी? सबसे पहली लाइन आती है हमारी कमला दास की। अब कमला दास अपनी कहानी बताती हैं। कमला दास कहती हैं driving from my parents home to Cochin. अब वो कहाँ से जा रही थी? वो अपने पेरेंट्स के घर से किधर की तरफ निकल रही थी? कोचिन की तरफ से निकल रही थी लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग। कब जा रही थी बच्चे? वो पिछले फ्राइडे की सुबह जा रही थी, ठीक है। यानी वो कब की बात करती है बच्चे? वो पिछले हफ्ते की बात करती है। यानी ये बात जो है उसका एक लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट उसके दिमाग पर है, ठीक है। क्या है बच्चे? एक लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट कमला दास के दिमाग पर है और whatever is happening. I saw my mother beside me. वो क्या, हाँ बेटा इमेजरी भी है, अभी बताऊंगी ना, मैं कह रही हूँ ना कुछ ऐसी पोइटिक्स चीज़ें हैं जो तुम्हें poem के बीच में बता दूंगी, ठीक है। I saw my mother beside me, वो कहती है कि मैंने अपनी मम्मी को देखा जो मेरे साइड में बैठी हुई थी। डोज, वो कहती है कि वो इतनी बूढ़ी हो चुकी है, वो इतना थक चुकी है, 66 इयर्स की उनकी एज है, तो वो एज उनके शक्ल पे दिख रही है। तो वो कहती है वो काफ़ी स्लीपी सी थी, मानो जैसे वो बहुत ज़्यादा थकी हुई हो। ओपन माउथ, अब जो इंसान बच्चे बूढ़ा होता है ना, वो जहाँ बैठा होता है ना उसको वहीं पर नींद आ जाती है। The person tends to sleep like this. तो वो कहती है कि मेरी मम्मी इस तरीके से आंखें बंद करके गाड़ी में जब वो मुझे छोड़ने जा रही थी वो इस तरीके से करके सो रही थी। Her face ashen like that of a corpse. अब आप लोग मुझे बताएंगे यहाँ पर कौन सा poetic device यूज हो रहा है? Ashen like that of a corpse में कौन सा poetic device use हो रहा है? तो बेसिकली यहाँ पर वो ये बताती है कि उनकी मदर का जो फेस है वो एशन है, वो इतना ज़्यादा डल हो चुका है, इतना ज़्यादा कलरलेस हो चुका है जैसे कि मानो एक कॉर्प्स का हो। अब बच्चे ये कमला दास के लिए अपनी मदर को एक डेड बॉडी से कंपेयर करना अपने आप में एक बहुत ही नेगेटिव कॉनोटेशन है, लेकिन वो बताती है कि मेरी मम्मी इतनी ज़्यादा लाइफलेस लग रही थी मेरे को। वेरी गुड, सिमिली है, मेटाफर नहीं है। वो कहती है मुझे मेरी मदर अपने सामने इतनी ज़्यादा लाइफलेस लग रही थी कि मैं बता नहीं सकती, मुझे उनको देखकर कितना बुरा फील हो रहा था कि मेरी मदर ऐसे करके पड़ी हुई है। एंड it shows कि now you know she is turning old, धीरे धीरे ओल्ड एज जो है उनके चेहरे पर झलकने आ रही है। And I realised with pain, और वो कहती है कि बड़े दुख के साथ मैंने ये चीज़ रियलाइज करी कि अब she looked as she was as old as she looked. और वो कहती है कि और अब मुझे समझ में आने लगा था कि वो उतनी ही बूढ़ी हो गई हैं जितनी बूढ़ी वो दिखती हैं। कभी कभी हम इंसान ना ये थॉट्स को दिमाग से हटा देते हैं कि छोड़ना यार इन चीज़ों के बारे में नहीं छोड़ सोचते, सो छोड़ना इन चीज़ों के बारे में नहीं सोचते, लेकिन फिर भी वो इन्हीं चीज़ों के बारे में सोच रही थी कि जो उसकी मदर है वो बहुत ज़्यादा ओल्ड है और जितनी ओल्ड वो है उतनी ही ओल्ड वो अब दिख भी रही है, ठीक है।
कराऊंगी बेटा, सब करा दूंगी। एड्रेसिंग द रीडर, पोएट अपना एक्सपीरियंस बताती हैं अबाउट वन फ्राइडे मॉर्निंग, जब वो एयरपोर्ट की तरफ जा रही थी कोचिन, कोचिन के लिए और अपने पेरेंट्स के घर से दूर जा रही थी, तो उनकी एजेड मदर जो थी वो उनको छोड़ने आई थी। शी नोटिस कि उसकी मम्मी जो है वो अपने माउथ ओपन के साथ सो रही है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मे बी टायर्ड है, वो बहुत ज़्यादा थक चुकी हैं, बहुत जल्दी जल्दी थक जाते हैं बूढ़े लोग। उनका फेस जो था वो इतना कलरलेस था जैसे कि मानो एक डेड बॉडी हो। और एक सडन फियर और पेन कमला दास के दिमाग में वापस से आ जाता है, और ये वही डर और पेन था बच्चे जो उनके दिमाग में बचपन में हुआ करता था, बिकॉज अब उन्हें रियलाइज हो रहा था कि उसकी मदर बहुत ज़्यादा ओल्ड हो गई हैं and she can not do anything about it, और वो उसके बारे में कुछ नहीं कर सकती। Like she is in such a situation कि ना तो वो अपनी मदर के साथ वहाँ पर रुक सकती है क्योंकि अपनी खुद की फैमिली भी है, और ना ही वो मदर को इस तरीके से छोड़ के जाने के मूड में थी। तो she was in a very very, she was in a dilemma as to what to do, ठीक है, डिलेमा ऑफ चॉइस, ठीक है, उसके पास बहुत डिलेमा था कि मैं क्या करूं, मैं अपनी मदर को इस तरीके से छोड़ने के जाना भी नहीं चाहती, लेकिन मैं अपनी फैमिली को भी अकेले नहीं छोड़ सकती। तो वो अपनी फैमिली के बीच में और अपनी मदर के बीच में कंफ्यूज थी। She also indicated that she might pass away soon, क्योंकि उनकी एज हो रही है, तो she was scared कि you know I don't know whether I will be able to meet my mother the next time और not. Thank you बेटा। This was hard to accept reality and its realization was alarming, क्योंकि बैठे-बैठे एक दिन आपने अपनी मम्मी को देखा और आपको रियलाइज हुआ कि यार मेरी मदर भी ओल्ड हो रही है, मेरी मम्मी जो है वो भी बूढ़ी हो रही है। क्योंकि ये डर हम सब में होता है, हम जब अपनी मम्मियों को हंसते हुए देखते हैं ना, हमें बड़ा अच्छा लगता है कि और हम मन में ये सोचते हैं कि भगवान प्लीज़ इनको सही रखना। लेकिन जब हमें दिखने लगता है ना कि हाँ कि इनकी तबीयत ख़राब हो रही है, ये बीमार हो रही हैं या ये बूढ़ी हो रही हैं, तो उस वजह से ना इंसान के मन में भी टेंशन आ जाती है। और वही सेम टेंशन यहाँ कमला दास के दिमाग में है अपनी मदर को देखकर कि सून मेरी मदर जो है वो बहुत ज़्यादा ओल्ड हो जाएंगी एंड देयर आर चांसेस कि शायद वो ना बचे या शायद मैं इतनी दूर चली जाऊँ, मैं कोचिन रहती हूँ जो कि प्लेन से मुझे जाना है, विच मीन्स एक लंबा डिस्टेंस कवर करना है, तो वापस आना शायद अगली बार इतना आसान मेरे लिए ना हो। बेटा जो डिफरेंस है बिटवीन आयरनी, सटायर, रिफ्रेन अभी बता देती हूँ। But soon put that thought away, लेकिन अब जल्दी से कमला दास ने क्या किया, अपना ध्यान भटकाने की कोशिश करी, ठीक है, to have peace of mind, क्योंकि उसे पता था कि अगर वो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में सोचती रहेगी तो उसका दिमाग जो है वो एकदम ख़राब हो जाएगा और वो कुछ भी नहीं कर पाएगी। तो इसीलिए अपने आप को पीस ऑफ माइंड देने के लिए, अपने दिमाग को शांत रखने के लिए कमला दास ने क्या किया, उस, उस ख्याल को अपने दिमाग से साइड कर दिया कि नहीं, मुझे इस बारे में सोचना ही नहीं, मैं सोचूंगी तो मुझे बुरा लगेगा, वो चीज़ मेरे माइंड पर हावी होगी, मैं अपने आप को एक थॉट साइकिल में नहीं डालना चाहती। एंड she looked out, तो उसने क्या किया, उसने एस्केप द रियलिटी, वही चार्ली वाला काम किया इसने, अपनी रियलिटी को एस्केप करने के लिए इसने विंडो से बाहर देखा। लेकिन बच्चे विंडो के बाहर भी बच्चे जो ये चीज़ देखती है वहां पर वो बिल्कुल ही ऑपोजिट है of what she was imagining, ठीक है। जब वो बाहर देखती है बच्चे तो भी उसे।
बेटा हाँ वो कोचिन से दूर थी तभी she is travelling by plane, right? तो आप एक एस्टिमेट लगाकर चल सकते हो। तो जब वो बाहर देखती है बच्चे तो उसे बाहर भी कुछ ऐसी चीजें दिखती हैं जिसकी वजह से कमला दास को और बुरा लगने लगता है, क्योंकि बच्चे ये सारी चीजें जो है ना ये कॉन्ट्रास्टिंग टू हर रियलिटी है। क्या है ये? कॉन्ट्रास्टिंग टू हर रियलिटी। ये उसकी जिंदगी की सच्चाई से बिल्कुल ऑपोजिट है। कैसे? जब वो बाहर देखती है बच्चे उसे दिखते हैं यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग, ठीक है। यहां पर बच्चे वो क्या देखती है? वो देखती है यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग, ठीक है। ये मैं यहां लिख रही हूं और यहां पर लिख रही हूं ओल्ड मदर, ठीक है। पहली चीज जो उसकी मदर से बिल्कुल कॉन्ट्रास्टिंग है बच्चे, पहली चीज जो उसकी मदर से बिल्कुल ऑपोजिट है वो क्या है कि वो ट्रीज जो है बच्चे वो यंग है, ठीक है, और मदर जो है वो ओल्ड है। तो उसे जिंदगी जो है, उसे दुनिया जो है वो भी वेरी गुड, इसमें पर्सोनिफिकेशन यूज हो रहा है क्योंकि यहाँ ट्रीज प्रिंट कर रही है, वेरी गुड। और यहाँ पर आप एक और चीज क्या देख पा रहे हो, यंग ट्रीज प्रिंटिंग, कि ट्रीज जो है वो भाग रही हैं आगे की तरफ, और यहाँ पर मदर कैसी है बच्चे, मदर है बिल्कुल ओल्ड। तो पहली बात यहाँ पर क्या कॉन्ट्रास्ट कर रहा है, ट्रीज यंग मदर ओल्ड। ये स्प्रिंट कर रही हैं बच्चे, यानी ये ट्रीज जो है ये एक्टिव इन नेचर है, ये उनकी एक्टिविटी दिखाती है, ये उनका एंथू दिखाता है, एंथुजियाज्म दिखाता है कि ट्रीज जो है वो भाग रहे हैं, वो उनमें एनर्जी लेवल बहुत ज़्यादा हाई है। लेकिन मदर जो है वो ओल्ड एंड टायर्ड हो चुकी हैं। जिस तरीके से पेड़ भाग रहे हैं वो एनर्जी का सोर्स है, वो दिखाता है कि एनर्जी लेवल बहुत हाई है, लेकिन मदर जो है वो ये दिखाती है कि वो काफ़ी ओल्ड और डल है, ठीक है, she is very old and बेटा बताना कैसा आया था Diksha. And the merry children spilling out of their home, और वो कहती है कि हैप्पी चिल्ड्रन और जो खुशी खुशी बच्चे जो हैं, छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो भी अपने घर से बाहर आ रहे हैं एंजॉय करने के लिए। तो वो यहाँ पर अब हैप्पी चिल्ड्रन को भी बताती है। तो पहली बात तो वो यहाँ पर किन को यूज करती है, वो बात करती है मेरी चिल्ड्रन की, हैप्पी चिल्ड्रन की। और यहाँ मदर जो है वो सैड ऑन डिपार्चर भी हो सकती है, वो एक तो बूढ़ी हो रही हैं, उनकी बेटी जा रही है, तो एक तो हो सकता है कि वो अपनी बेटी के डिपार्चर पे सैड हो रही हो। दूसरा बच्चे चिल्ड्रन जिस तरीके से अपनी लाइफ के फर्स्ट फेज में है, जो यहाँ पर ओल्ड मदर हैं वो लास्ट फेज में है, तो बाहर से वो जितनी भी चीजें देख रहे थे वो सब उनकी मदर की एज से कंपेयर करके देखा जाए तो कंट्रास्ट में थी, ठीक है। Everything was you know opposite of what they were seeing you know in the spilling, बेटा मतलब भाग के घर से बाहर जाना, to run out of their homes, basically to run out of their homes. अब यहां पर बच्चे देखा जाए तो इस पूरी जगह पर हम लोगों ने क्या देखा, इस पूरी जगह पर हमने एक पोएटिक डिवाइस देखा कि यहाँ पर इमेजरी यूज हो रहा है। अब दिमाग में आता है कि मैम इमेजरी क्या होता है। बच्चे इमेजरी का मतलब होता है जब आप क्या करते हो जब आप इमेजिनेशन को यूज करते हो। अब हमने क्या किया, यहाँ पर हम इमेजिन कर रहे हैं इस चीज़ को कि कमला दास की मदर जो है वो गाड़ी में बैठी हैं, ट्रीज भाग रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं, तो ये चीज़ क्या है बच्चे, ये इमेजिनेशन है। तो जब आप इमेजिनेशन को यूज़ करते हो बच्चे अपनी poem में, तब आप कहते हो कि वहाँ पर आपने इमेजरी का यूज़ किया है। आयरनी नहीं है बच्चे, यहाँ सिर्फ इमेजरी है, ठीक है। कंपैरिजन के पॉइंट्स हैं वो यस बच्चे, और ये पेपर में आते हैं ना, और जो भी चीज़ मैं लिख के बताती हूँ वो ज़रूरी होती है और वो पेपर में आती है, ठीक है, तो ध्यान रखना बच्चे, ठीक है। बेटा ले जा सकती थी, but not everything is easy for a married women. अब उनके सास बोले कि तू अपनी माँ को भी उठा लाई, नहीं हो पाता ना। The poet continues to narrate event and discloses the scene after she had get gone through the security check at the airport. कहाँ चले गए? सॉरी, ये हम थोड़ा आगे चले गए ना, वेट वेट, थोड़ा आगे चले गए हम यहाँ, छोड़ दो इसकी एक्सप्लेनेशन छोड़ते हैं बिकॉज यहाँ पर ये जो लाइन है ना ये अगले पैराग्राफ की है, ये नेक्स्ट पैराग्राफ की है। यहाँ पर आप लोगों को यही चीज़ याद रखनी ज़रूरी है, इसको लर्न कर लेना, ये बहुत ज़रूरी है। Now this is very important to learn कि उन्हें यंग ट्रीज से क्यों कंपेयर किया गया। और जो बच्चे कह रहे हैं ऑक्सीमोरॉन, बच्चे यहाँ ऑक्सीमोरॉन नहीं लगा है, क्योंकि मैं आप लोगों को बताती हूँ ऑक्सीमोरॉन क्या होता है। ऑक्सीमोरॉन होता है जब आप दो ऑपोजिट वर्ड्स को एक साथ poem में लगा देते हो। यहाँ पे दो ऑपोजिट वर्ड्स साथ में नहीं लग रहे हैं, अगर लग रहे हैं तो मुझे बताओ कहाँ लग रहे हैं, क्योंकि मुझे नहीं दिख रहे हैं। हाँ बेटा पूछे जा सकते हैं, कहीं से किसी का भी पोएटिक डिवाइस पूछ सकते हैं, ठीक है। And felt that old familiar ache, और वो कहती है कि मम्मी को देखकर, you know when I realised कि maybe she is going to die soon, तो वो जो ओल्ड फेमिलियर एक है, यानी वो जो ओल्ड फेमिलियर पेन है अपनी मदर को लूज करने का, वही सेम डर कमला दास के मन में वापस से, अच्छा यंग ओल्ड कहाँ लिखा है, यंग ट्रीज बिल्डिंग, नहीं बेटा यहाँ मदर के बारे में ओल्ड वर्ड नहीं लिखा हुआ ना, तो जब तक poem में नहीं लिखा हुआ तब तक आप वहाँ पर वो नहीं लगा सकते, ऑक्सीमोरॉन नहीं लगा सकते, ठीक है। अब वो कहते हैं I yet I felt the old familiar ache, यानी वो कहते हैं कि वही बचपन का डर ऑफ लूजिंग मदर की, you know of a losing a parent, कि आपके पेरेंट यू नो छिन जाएंगे, हम उनके बिना कैसे जिएंगे, वही ख्याल कमला दास के दिमाग में आता है। दैट चाइल्डहुड फियर, ये वो बचपन का फियर था जो उन्होंने सप्रेस किया हुआ था, ये वो बचपन का फियर था जो उन्होंने हटा रखा था, दिमाग से हटा रखा था। But all I said was, एक सेकेंड कहाँ पहुंच गए हम, एक पैराग्राफ मिसिंग नहीं है इसके अंदर, एक सेकेंड, देयर समथिंग मिसिंग ना।
एक सेकेंड, इसमें लेट विंटर मून वाली लाइन का है, एक सेकेंड, एक स्टैंजा मिसिंग है ना, वेट, क्या नाम है इसका, माय मदर एट 66। हम्म, मिल गया मिल गया मिल गया, मोए मोए हो गया सही में। कहाँ गया ऑफर होम्स, लिखा हुआ है इसके अंदर, नहीं लिखा हुआ, लिख देते हैं चलो। इसके बाद वो एक लाइन कहती है, बहुत ज़रूरी है, but after, but after the airport's security check. अब वो कहती है लेकिन एयरपोर्ट के सिक्योरिटी के चेक के बाद, यानी फाइनली वो जो बच्चे ड्रेडेड मोमेंट था, यानी वो जो समय था मम्मी को छोड़ के जाने का, वो पास आ चुका है। Standing a few yards away, ठीक है, standing a few yards away I looked at her again, I looked at at her again. अब इस लाइन को ध्यान से समझो। अब वो कहती है after the airport security check, क्योंकि ऑब्वियसली एयरपोर्ट सिक्योरिटी चेक में क्या होता है बच्चे, जो पेरेंट होते हैं ना या जो फैमिली मेंबर होते हैं पीछे रह जाते हैं, जो इंसान ने जाना होता है सिर्फ वही एयरपोर्ट को एंटर करना अलाउ किया जाता है, वो भी प्रॉपर टिकट देखने के बाद, ठीक है। तो वो कहते हैं standing a few yards away I looked at her again. अब वो कहती है कि थोड़ी देर बाद मैंने मम्मी को फिर से देखा, as to have a last memory of her, ठीक है। वो अपने दिमाग में अपनी मदर की एक लास्ट मेमोरी रखना चाहती थी कि अगर मैं वापस नहीं आई या अगर मेरे वापस आने तक मम्मी नहीं रही, अगर मेरे वापस आने तक मैं मम्मी से नहीं मिल पाऊँ, तो कम से कम मेरे मन में मम्मी की एक अच्छी छवि तो रह जाए, कम से कम एक वो लास्ट इमेज जो है मेरे मन में उनकी रह जाए, और उस इमेज के सहारे ही मैं अपनी पूरी ज़िंदगी निकाल दूंगी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद वो अपनी मदर के लिए दो वर्ड्स यूज करती है बच्चे, she says her mother was wan and pale. अब वो कहती है मैंने अपनी मम्मी को देखा, age has you know taken toll on her, तो she was very wan. Basically वो कहती हैं बहुत ही कलरलेस सा उनका फेस था, बहुत ही टायर्ड वो मुझे दिख रही थी और बहुत ही पेल, ठीक है, बहुत ही डल उनका चेहरा हो रखा था, as if you know she has been devoid of all the happiness of her life and you know she is almost on the death bed, वो जाने वाली हैं अब सून। अब यहाँ पर बच्चे एक बहुत ज़रूरी लाइन है, as a late winters moon. जल्दी से बताओ कौन सा पोएटिक डिवाइस यूज किया जा रहा है। As a late winter's moon And felt as late winter's moon, और उसके बाद आगे की लाइन तो हमारे पास है ही। अब यहाँ पर बच्चे ये जो लाइन है as a late winter's moon बहुत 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 जरूरी है इस चैप्टर के लिए, ठीक है। It is one of the most important references of this chapter and yes this reference is definitely asked in your paper. क्यों बच्चे? क्योंकि यहाँ पर देखो मदर के लिए एज लगाकर कंपेयर किया गया है लेट विंटर्स मून से। अब आ जाओ बच्चे इसको समझो, यहाँ पर ये तीन अलग अलग वर्ड हैं, ठीक है। लेट विंटर्स मून, इन तीनों की रेफरेंस अलग से समझोगे, आंसर में कभी गलती नहीं करोगे। देखो यहां पर कमला दास की मदर को कंपेयर किया गया है लेट विंटर्स मून से। बच्चे लेट किसके लिए यूज किया जाता है? एक ऐसे इंसान के लिए यूज किया जाता है जो ऑलरेडी डेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चे लेट, जैसे हम बोलते हैं ना लेट श्रीमती या लेट श्रीमान, तो यानी लेट हम कहाँ लगाते हैं? जब हम किसी इंसान के डेड होने के बारे में उन्हें बताते हैं कि you know this person is no more, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पर ये लेट विंटर्स मून में लेट का मतलब होता है ऑलरेडी डेड। तो बेसिकली यहाँ पर वो ये बताने वाली हैं, बताती हैं कि soon her mother will also leave. अब यहाँ पर ना बी डेड मत लिखना, थोड़ी अच्छी लैंग्वेज लिखना, will leave for her heavenly abode, कि जैसे हम बोलते हैं ना कि the person has left us and left towards his heavenly abode, मतलब अपने वो स्वर्गवास की तरफ जा रहे हैं। तो आप इस तरीके से लिख सकते हो कि सून उसकी मदर जो है वो हेवनली अबोर्ड की तरफ निकल जाएंगी, ठीक है, सून उसकी मदर जो है वो डेड हो जाएंगी। अब उन्हें विंटर से क्यों कंपेयर किया गया है बच्चे? क्योंकि जिस तरीके से winter last season of the year होता है, वैसे ही जो मदर है बच्चे वो यहाँ पर लास्ट फेज ऑफ लाइफ के अंदर हैं, और अपने लास्ट फेज ऑफ लाइफ के बाद what is the next thing? The next thing is that she will be dead, ठीक है। तो लास्ट सीन, लास्ट सीजन यानी मदर के लिए भी रेफर किया गया है कि जिस तरीके से मून विंटर लास्ट सीजन आता है, वैसे मदर भी अपने लास्ट लाइफ के लास्ट फेज में है। और बच्चे अगर आपने सर्दियों का मून देखा होगा तो यह आपको काफी फॉगी एटमॉस्फेयर में, या आपको काफी फॉगी एटमॉस्फेयर में बहुत ज्यादा ब्लर अपीयरेंस देता है। क्या करता है? बहुत ज्यादा ब्लर अपीयरेंस देता है। तो बिल्कुल वैसे ही जो मदर है ना, उनकी जो अपीयरेंस है वो भी ब्लर है, और उनका जो फ्यूचर है, ठीक है, future is also unsure, uncertain लिख सकते हो, और उनका जो फ्यूचर है वो भी अनसर्टेन है, यानी हमें ये नहीं पता कि उनकी मदर के साथ आगे क्या हो सकता है। Now this is a very very important thing and you need to know this, ये आपको पता होना बहुत जरूरी है, ठीक है। आई होप ये लेट विंटर्स मून की कहानी समझ में आ गई होगी। बेटा सुजल पूछो क्या डाउट है?
क्लियर हुआ? अब यहाँ पर वो कहते हैं late winter's moon and that old familiar ache. और वो कहती है कि वही बचपन का डर मेरे मन में वापस से जिंदा हो गया कि यार अगर मेरी मम्मी नहीं होंगी तो मेरा क्या होगा। But all I said was see you soon अम्मा। वो कहती है कि लेकिन मैंने अपना सारा का सारा पेन जो था, हिड हर पेन, उसने बोला कि मैंने अपना सारा का सारा दर्द जो था वो छुपा लिया और मैंने अपनी मम्मी को कुछ भी नहीं बोला, मैंने कोई रिएक्शन नहीं दिया, मैंने उन्हें बस एक चीज़ बोली, सी यू सून अम्मा। और वो कहती है मुझे ये नहीं पता कि मैंने ये सी यू सून अम्मा अपने आप को बोला है या अपनी मम्मी को बोला है। शी सेज शायद से ये मैंने अपने आप को एक उम्मीद दी है, वो एक रे ऑफ होप दी है। हम कहते हैं ना कि चलो फिर मिलेंगे, अब फिर हम कब मिलेंगे? जब वो इंसान जिंदा होगा। तो वो इसीलिए बोलती है कि चलो मैं आपको फिर मिलूंगी इस उम्मीद में कि शायद वो इसके बाद कभी अपनी मम्मी को वापस मिल पाएगी। And all I did was smile smile and smile. और वो कहती है मैंने कुछ नहीं किया, मैं बस स्माइल करती गई फॉर टू रीजंस। सबसे पहला टू फॉरगेट हर पेन, ठीक है, अपना दर्द छुपाने के लिए। दूसरा not to make her mother upset, ठीक है, और उसको इस चीज़ का भी डर था कि वो अपनी मदर को अपसेट नहीं करना चाहती थी और उनको परेशान नहीं करना चाहती थी ये बताकर कि मेरे दिमाग में क्या ख्याल चल रहे हैं। तो इसीलिए लास्ट में वो स्माइल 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 करती है। देखा आए ना पोएटिक डिवाइस पहले कराने का फ़ायदा, अब तुम लोगों को पता है कि कौन सा पोएटिक डिवाइस कहाँ पर लगाया गया है। तो यहाँ पर बच्चे स्माइल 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 किस चीज़ पर एम्फोसिस दिखाता है? यहाँ पर बच्चे दो पोएटिक डिवाइस यूज हो रहे हैं। यहाँ पर बच्चे दो पोएटिक डिवाइस यूज हो रहे हैं, वो कौन से कौन से हैं? एक तो रेपिटेशन है, दूसरा कौन सा है बच्चे? यहाँ पर जो टोन है ना वो बहुत ही मेलनकलिक है। मेलनकलिक टो का, मेलनकलिक टोन का मतलब होता है काफी सैड टोन में यहाँ पर बात की जा रही है। एलिटरेशन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। यहाँ पर स्माइल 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 में दो पोएटिक डिवाइस हो रहे हैं, सिमिली इन दोनों रीजंस की वजह से, और दूसरा है यहाँ पर alliteration. And security check basically बेटा before you enter the airport, तो basically that was the final point, that security check was the only place जहां पर Kamala Das was able to see her mother for the last time, because उसके बाद they both will be separated by the doors and the gates of the airport and then she will not be able to see her mother directly through it. इसीलिए तो एक, एक सिक्योरिटी चेक जो है ना वो एक दीवार का काम कर रहा है यहाँ पर। बहुत अच्छा सवाल था ये कि सिक्योरिटी चेक जो है ना बच्चे, it is acting as a barrier, as the final barrier between the mother and the daughter.
ठीक है, डाउट है बेटा पूछो कार्तिक, क्या डाउट है? सिमिली, सिमिली कहाँ यूज हो रहा है बच्चे? एज लाइक तो यूज नहीं हो रहा। क्लियर? अब बच्चे वो कहते हैं लास्ट में उसने अपनी मदर को फेयरवेल बिड किया और अपनी इस उम्मीद में रही कि वो उन्हें वापस मिलेगी जब वो बोलती है सी यू सून अम्मा। ये अपनी मदर को टेंशन ना देने के लिए और खुद को दोनों को उम्मीद देने के लिए किया गया था। वो अपने जो दर्द है वो छुपा लेती है अपनी मम्मी में, क्योंकि वो चाहती नहीं अपनी मम्मी को बताना कि मेरे दिमाग में ऐसे ख्याल चल रहे हैं, और वो उन्हें यही कन्वे करती है कि एज if वो अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रही है और वो यही चाहती है कि मम्मी भी खुश रहें। अपने मन की वो कोई भी बात उन्हें नहीं बताती। जो बच्चे एक साइन ऑफ मेच्योरिटी है कि कभी-कभी इंसान को अपने मन के डरों को अपने मन के अंदर ही रखना चाहिए, बाहर लाने से वो चीज़ें बढ़ जाती हैं, कम नहीं होती हैं। And enjoy her life. Another plausible reason could be that she didn't want her mother to be upset. और एक रीज़न ये भी हो सकता है कि वो अपनी मम्मी को और ज़्यादा परेशान जो है नहीं करना चाहती थी। That is why she has, you know, not said anything to her mother. अब यहाँ पर बच्चे वही दोनों रेफरेंसेस हैं सिमिली की, इनमें से आप लोग डायरेक्ट आंसर बना सकते हैं, इसीलिए मैंने ये बता दिए हैं, हिंट्स दे दिए हैं, हिंट्स फॉर आंसर्स हैं ये आप लोगों के लिए कि आप लोग कैसे अपने आंसर्स को पेपर में बना सकते हैं। Her mother's face was pale and greyish. उनका मदर जो था वो ग्रे हो गया था, obviously devoid of all the colour. आप ऐसे भी लिख सकते हो डिवॉइड ऑफ कलर, और ग्लो, और ग्लो उनके चेहरे से गायब हो गया था। ऐसा लग रहा था she have seem to lost all her vitality. Such paleness, that is greyish colour of the skin, is usually associated with a sick, with a sick person और अ डेड बॉडी। ठीक है। Wan pale late as, as late as a winter's moon. तो बच्चे यहाँ पे पेल और वैन जो है वो दिखाते हैं basically of the paler lifelessness, उनके शक्ल पे, फेस पे जो लाइफलेसनेस थी। विंटर सिंबलाइज करता है डेथ को, तो उनकी मदर का फेस जो है वो उनकी काफ़ी फ्रेल हेल्थ, यानी आप कह सकते हो कि काफ़ी वीक हेल्थ को शो करता है, और ये बताता है कि जल्दी ही उनकी मम्मी को मौत जो है वो आ सकती है। बेटा मेलनकलिक का मतलब होता है काफ़ी सैड होना, ठीक है। तो poem की जो टोन है ना वो बहुत ही मेलनकलिक टोन है, जो बेसिकली poem में बहुत ज़्यादा सैडनेस को शो करती है, ठीक है। चलिए अब करें इसके पोल्स। यहाँ पर बच्चे इमेजेस एंड सिंबल्स, यहाँ पर यस वेरी गुड, एक और पॉइंट। अब यहाँ पर बच्चे आप लोगों ने ये ट्रीज स्प्रिंटिंग, मेरी चिल्ड्रन, ये दोनों जो है ना बच्चे ये सिंबॉलिज्म का भी एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है? सिंबॉलिज्म का भी एग्जाम्पल है। जब आप किसी चीज को कोई सिंबल यूज करके दिखाते हो तब आप कहते हो कि वहां पर आपने सिंबॉलिज्म यूज किया है। जैसे यंग ट्री स्प्रिंटिंग और मेरी चिल्ड्रन कमिंग आउट जो है वो यूथ को, बेसिकली यंग एज को, विगर यानी एनर्जी को दिखाते हैं, वाइटलिटी यानी हेल्थ को दिखाते हैं।
और ग्रोथ को शो करते हैं, वैसे ही विंटर मून जो है वो डेथ का सिंबॉलिक होता है, क्योंकि आखिरी है ना, बिल्कुल जलता बुझता जलता बुझता सा, ठीक है। अब if you guys have any doubt ask me, वरना मैं पोल्स दे रही हूँ। बेटा स्माइल एंड स्माइल का मतलब है बस हंसते रहो हंसते रहो, bye bye mummy bye bye mummy bye bye mummy करते रहो ऐसा। बेटा her face ashen like that of a corpse का मतलब हो गया कि उनकी मम्मी के चेहरे के रंग इतने ज़्यादा फीके पड़ चुके थे कि अगर आप उनको ऐसे पड़े हुए देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे मानो वहाँ पे एक डेड बॉडी हो। वैन का मतलब होता है बच्चे टायर्ड। और बताओ doubts if you guys have any. Decay का मतलब होता है बच्चे किसी भी चीज़ का खराब होना। क्या है ये, क्या सवाल डाल दिया? हाँ। The childhood fear was the fear of separation from mother, exams, medical checkup या डेंटल ट्रीटमेंट। बताओ। The childhood fear was the fear of separation from mother, exams, medical checkup या डेंटल ट्रीटमेंट। बहुत सिंपल सा आसान सा आंसर है, सेपरेशन फ्रॉम मदर कि हम कभी अपने माँ बाप से दूर नहीं हो। अगला सवाल, she said to her mother good bye au revoir good morning go you see you soon अम्मा। इसमें से क्या है बेटा? Polylogy is never asked in your exam, never ever. तो कोई चीज़ जो आई नहीं रही पेपर में उसके लिए अपने आप को एक्सेसिव बर्डन मत दो। सी यू सून अम्मा, ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पर बच्चे it was a ray of hope, ये उम्मीद की एक किरण थी कि मम्मी से वापस मुलाकात होगी। What was the expressions of the narrator's face? Narrator ने डिपार्टिंग सीन के अंदर, यानी जाने वाले सीन के अंदर नैरेटर के चेहरे पर क्या एक्सप्रेशन थे? यस, yes, बिल्कुल सही। तो she had a smiling face ताकि वो not to disturb her mother, ताकि वो अपनी मदर को परेशान ना करे, ताकि उनकी मदर को बुरा ना लगे, ताकि उनकी मदर जो है वो उनके बारे में ये ना सोचे कि मेरी बेटी क्या ही डर लेकर अपने मन में बैठ गई है। ठीक है, बताओ। Smile and smile and smile is dash, alliteration, repetition, simile या metaphor. An answer can be more than one. But ये sarcastically होता है कि जब आप टॉन्ट करने के लिए किसी को कुछ बोलते हो, दैट इज सरकास्टिक। बताइए बच्चे। लेकिन वो लास्ट में उनका रिएक्शन पूछते हैं तो वो स्माइलिंग फेस था ना, पेन एंड एक तो मन में था, मुंह पे तो हंसी थी। वो आंखों में आंसू लेके होठों से मुस्कुराएं, हम कैसे तुम्हें बताएं हम क्या, यार वो क्या लाइन थी, आंखों में आंसू लेकर होठों से हम मुस्कुराएं, हम कैसे जी रहे हैं, हम तुमको कैसे ये बताएं, ऐसा ही कुछ गाना है ना वो। तो बेचारी कमला दास के साथ वही हो रहा था, शी वॉज वेरी सैड। ठीक है भाई, वेरी गुड। तो इसमें एलिट्रेशन और रेपिटेशन हम लोगों ने यूज किया है। कोई डाउट इस poem में? एनी अदर डाउट? और shall we start with the next one? अगली poem शुरू करें बच्चे? Shall we go ahead with the next poem? ए लास्ट सवाल, लास्ट क्वेश्चन, इसमें से लास्ट सवाल, फिर अगली poem पे बढ़ते हैं। कीपिंग क्वाइट है। The narrator is only using her smile to cover up her pain, to make herself happy, to make her mother happy या to make her father happy. बढ़िया। तो अपना दर्द छुपाने के लिए, क्योंकि ऐसा ही होता है कभी-कभी इंसान को कई चीज़ें अपने दिल में रखनी पड़ती हैं ताकि वो चीज़ें उनको बाद में परेशानी ना दें। और वही चीज़ हमने यहाँ पर देखी कि उनकी मदर को नॉर्मल रखने के लिए, अपने दर्द को छुपाने के लिए, अपने दिमाग के स्टॉर्म को बंद करने के लिए, ठीक है। So basically she was having a storm in her mind, उसने उस दिमाग के स्टॉर्म को कंट्रोल किया कि नहीं, मुझे किसी भी चीज़ के बारे में बुरा नहीं फील करना है, क्योंकि पता है क्या होता है, there is a thing called law of attraction. जो चीज़ें आप इमेजिन करते हो ना, वो चीज़ें ज़िंदगी में सच होने लग जाती हैं। तो इसीलिए कुछ ऐसा इमेजिन करो ही मत, उल्टा सच होगा ही नहीं। Now give me a second, I'm just checking if I have anything important to tell.
और बच्चे ये poem जो है ना, ये हमें एक सैड रियलिटी ऑफ लाइफ भी बताती है कि आप किसी की डेथ को कितना भी रोकने की कोशिश कर लो, डेथ इज इनएविटेबल। ठीक है, डेथ जो है वो इनएविटेबल है, आप चाह कर भी इंसान की मौत को रोक नहीं सकते। ठीक है, चलिए बेटा, मम्मी को खुश, मम्मी तो वैसे भी खुशी है, मम्मी को थोड़ी पता है कि क्या दुख चल रहा है जिंदगी में। चलिए अगली poem है बच्चे हमारे पास keeping quiet, that is by Pablo Neruda. बहुत बढ़िया poem है, बहुत क्लासिक poem है। और बच्चे इस poem का सेंट्रल आइडिया है self, uh, self introspection and retrospection. ठीक है बेटा, वैन कलरलेस होता है, ठीक है, ओके। मैंने क्या बोला था, मैंने क्या बोला था? Difference between irony and satire. देखो बेटा, आयरनी ना सिचुएशन के ऊपर होती है, सटायर किसी बंदे के कुछ गलत हरकत करने के ऊपर आप जब उसे टॉन्ट मारते हो ना, तब उसे सटायर कहते हैं। कि जैसे, अ, आपने मान लो आपने किसी के गंदे पैर देखे, उसे गंदे पैर देखकर आपने बोला कि भाई तेरे पैर कितने साफ हैं यार, कि वाह तेरे पैर देख कितने साफ हैं, तो वो आपने सटायर किया उनके ऊपर, वो आपने उन्हें पर्सनली उनकी उस कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर टॉन्ट मारा। ठीक है, जैसे किसी इंसान को लेट होने की आदत है, ये इंसान तो हमेशा टाइम पर आता है, ठीक है, लेकिन आखिरी टाइम पर, तो ये क्या है, ये उनके ऊपर एक सटायर है। अच्छा मैंने टायर्ड बोला था बेटा। रेट्रोस्पेक्शन का मतलब होता है, एक तो होता है इंट्रोस्पेक्ट करना कि मैं समझूं कि मैं क्या कर रहा हूं, और एक होता है रेट्रोस्पेक्ट करना, बेसिकली चेक करना इस चीज़ को कि यार जो एक्शंस मैंने किए हैं क्या वो सही हैं, whatever actions I have that I have taken are they correct और नॉट। ठीक है, फ्राउन करने का मतलब होता है बेटा मुंह बनाना। चलो आगे करें, अगली poem करें, कटाक्ष। यस, सटायर मीन्स कटाक्ष कह सकते हैं। बच्चे यंग ट्रीज को स्प्रिंटिंग दिखाया गया है उन्हें उनकी मदर से कंपेयर करने के लिए, उनकी मदर से ऑपोजिट दिखाने के लिए, इसीलिए। चलिए अब अगला टॉपिक करते हैं बच्चे, that is keeping quiet by Pablo Neruda. एक बहुत खूबसूरत poem है और इसका बच्चे मेन थीम और सेंट्रल आइडिया दोनों एक ही चीज़ के ऊपर बेस्ड है। ठीक है, इसका poem का थीम और सेंट्रल आइडिया एक ही चीज़ पर बेस्ड है, जिसमें है बच्चे सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन, कि इंसान जो है वो खुद को इंस्पेक्ट करे, वो खुद को देखे कि जो चीज़ें वो कर रहा है ज़िंदगी में वो चीज़ें सही है या नहीं गई या नहीं है। और है रेट्रोस्पेक्शन, बेसिकली अपने गिरिबान में झांक कर देखना कि मैं क्या कर रहा हूं, और दूसरा चेक करना अपने एक्शंस को, to have a check over your actions कि whatever I am doing is wrong और राइट। ठीक है, हाँ बेटा, इंट्रोस्पेक्शन भी सेल्फ एनालिसिस है, लेकिन रेट्रोस्पेक्शन इज बेसिकली थोड़ा और deeper meaning, you are trying to understand the consequences of your action. Introspection तो होगा तो कि मैं अपने आप को पहचानने की कोशिश कर रहा हूँ, रेट्रोस्पेक्शन, रेट्रोस्पेक्शन मीन्स कि आप उस चीज़ के कॉन्सिक्वेंसेज को भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है, टू एग्जामिन योरसेल्फ। तो पाब्लो नरूडा पूरी की पूरी poem में बच्चे क्या यूज करते हैं, एक poetic device यूज करते हैं जिसका नाम है इमेजरी, क्योंकि यहाँ पर हम जो भी चीजें देखने वाले हैं बच्चे, वो सारी की सारी चीजें हम लोग क्या करने वाले हैं, वो सब हम लोग इमेजिन करने वाले हैं, ठीक है। All the things that we are going to see in the poem are mostly imagery. And इसमें ट्रांसफर्ड एपिथेट करके भी एक poetic device है जो बहुत ज़रूरी है और जो तुम्हें लोगों को मैं अलग से समझाऊंगी। तो आइए बच्चों इस poem को स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है a thing, oh, sorry, keeping quiet. तो बच्चे पोएट शुरू कर, अरे यार हाँ सही है सही है, हाँ हाँ, fisherman, those who prepare green war, confused, inactivity perhaps, ठीक है, पूरी है poem, मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा था poem अधूरी है। तो पोएट आते हैं, पाब्लो नरूडा आते हैं और आते ही लोगों को बोलते हैं now we will count up to 12, ठीक है। वो आते हैं और बोलते हैं कि आ जाओ सारे के सारे मिलकर हम सब लोग 12 तक गिनती करते हैं and we will all keep still. वो कहते हैं कि आओ हम सब लोग 12 तक गिनती करें और उसके बाद हम सब लोग यहाँ पर चुप हो जाएं। अब यहाँ पर बच्चे एक poetic device यूज हो रहा है। अगर आप कई बच्चों ने दिमाग लगाया हो तो आप लोगों को लगेगा कि वो कहते हैं पहले तो गिनती भी करो और वो आपको कहते हैं चुप भी रहो। तो यहाँ पर बच्चे दो ऑपोजिट आइडियाज को दिखाया जा रहा है, दो ऑपोजिट वर्ड्स नहीं है, यहाँ पर दो ऑपोजिट आइडियाज हैं। तो दो opposite ideas, very good Sundar Sharma, यहाँ पर दो ऑपोजिट आइडियाज में हम लोग क्या poetic device यूज करते हैं। कोई ब्रेक नहीं है बेटा अभी, वेरी गुड, आयरनी नहीं है। यहां पर बच्चे जो चीज यूज हो रही है ना वो एंटीथेसिस है। यहां पर क्या यूज हो रहा है, यहां पर एंटीथेसिस यूज हो रहा है। तो बेसिकली एंटीथेसिस क्या होता है, एंटीथेसिस बच्चे एक ऐसा poetic device होता है जिसमें आप दो अपोजिंग आइडियाज को, ठीक है, वर्ड्स को नहीं, आप दो अपोजिंग आइडियाज को साथ में लेकर आते हो। तो यहां पर वो कहते हैं now we will count till 12 and we will all keep still. पहले तो वो बोलते हैं कि 12 तक गिनो और उसके बाद सब चुप हो जाओ, ठीक है। वो कहते हैं 12 तक गिनो और उसके बाद सब चुप हो जाओ। तो 12 तक गिन भी रहे हो और चुप भी हो जाओ, साथ में कैसे चल सकता है। तो यहाँ पर बच्चे एक poetic device यूज किया गया है एंटीथेसिस, जो कभी-कभी पेपर में पूछा जा सकता है। ऑक्सीमोरॉन नहीं है, ऑक्सीमोरॉन दो अलग-अलग वर्ड्स में लगाया जाता है, आइडियाज में एंटीथेसिस लगता है, ठीक है।
तो वो कहते हैं कि आ जाओ, एक बार जितने भी लोग हैं यहाँ पर सब चुप कर जाते हैं, ठीक है, और हम सब लोग क्या करेंगे, हम सब लोग बारह तक गिनेंगे। यस, इसमें we will के अंदर बच्चे एलिट्रेशन भी यूज हो रहा है, बहुत बढ़िया, ठीक है, we will में यहाँ एलिट्रेशन भी यूज हम लोगों ने किया है, बहुत अच्छे। And we will all keep still. और ऐसे ही बच्चे देखा जाए तो इसके अंदर एक और poetic device यूज हो रहा है जो है repetition. We will, we will, ये दोनों क्या है बच्चे, ये रेपिटेशन को दिखाया गया है, ये रेपिटेशन दिखाया गया है एम्फेसिस ऑन ह्यूमंस, ठीक है, एम्फेसिस ऑन द नीड। और ये दिखाया गया है इंसान को बताने के लिए कि भैया ये तुम्हारी जरूरत है इस समय पर कि तुम लोगों को चुप होना पड़ेगा, ठीक है, you all have to be quiet. But onomatopoeia लगता है जब साउंड्स की बात होती है। अब इसमें पेपर में एक बहुत जरूरी सवाल पूछा जाता है कि उन लोगों ने दस ग्यारह बारह, दस ग्यारह तेरह क्यों नहीं लिया, ओनली ट्वेल्व ही क्यों? What is the reason कि उन्होंने गिनती सिर्फ बारह तक ही ली है? हाँ बेटा, बाईस तारीख इंग्लिश का एग्जाम है CBSE, बताओ। एंजाइमेंट तो बेटा पूरी poem में एंजाइमेंट लिखने का पेपर में कोई फायदा नहीं होता। बारह क्या रिप्रेजेंट करता है बच्चे? यहाँ पर बारह की बहुत सारी रेफरेंसेस हैं, तीन रेफरेंस तो आप लोगों को पता होनी ही चाहिए बच्चे। एक तो होता है time division in a day, ओहो, time division in a day, दिन के अंदर, दिन के अंदर हमारे जो बारह घंटे होते हैं, हमारे दिन में बारह बारह घंटे की दो टाइम डिविजन्स दी गई हैं, ठीक है। उसके अलावा दिए गए हैं बच्चे twelve month of the year, months of the year. उसके अलावा बच्चे हमें इसके अंदर और क्या दिया गया है, एक तो डिवीजन इन अ डे दिया गया है, twelve months of a year दिया गया है। उसके अलावा बच्चे it is a lucky number, ठीक है, ये एक लकी नंबर भी माना जाता है इन आ, कौन सा कैलेंडर होता है वो, ग्रेगोरियन कैलेंडर होता है, मेरे को कंफर्म करना पड़ेगा। बेसिकली इन क्रिश्चियनिटी लिख दो आप लोग सिंपली, तो आप लोगों के लिए आसान हो जाएगा। तो क्रिश्चियनिटी के अंदर बच्चे बारह जो है वो एक लकी नंबर है। जैसे हमारे कंट्री में सात नंबर बहुत लकी है, सात दिन, सात फेरे, ठीक है, सात जन्म, ठीक है। तो ये जिस तरीके से बच्चे हमारी जिंदगी के अंदर ट्वेल्व जोडियाक साइंस, यस, तो आप लोग जोडियाक साइंस भी ले सकते हो कि हमारे पास बारह जोडियाक साइंस भी होते हैं। तो बारह की बच्चे अपने आप में एक रेफरेंस है जो यहाँ पर कलेक्टिव चीज को दिखाता है कि दुनिया में सब कुछ जो है वो बराबर हैं। जैसे हमारे यहाँ पर वही तुम लोगों को तो ये शुरू हो जाता है। अब हमारे में सेवन ओशंस हैं, या सात दिन है हफ्ते के अंदर, सात जन्म है, ठीक है। और उसके अलावा तुम्हारा लकी नंबर वो सेवन, धोनी का नंबर भी सेवन है, ठीक है, और आई थिंक रोनाल्डो का नंबर भी सेवन है। तो सेवन की भी जिस तरीके से बहुत ज़्यादा रेफरेंसेज होती हैं, वैसे ही बच्चे हमारे यहाँ पर इनके अंदर बारह नंबर की बहुत ज़्यादा रेफरेंस होती है। तो इसीलिए इन्होंने बारह का ही नंबर लिया है, ताकि इन तुम लोग तो अबे सात बताओ भैया, सात का बताओ, सॉरी सात का नहीं बारह का बताओ मुझे, तुम तो सात पे आ गए, सात करोड़ है ना, seven wonders of the world. तो जैसे सेवन की बहुत ज़्यादा मान्यता है, वैसे ही बारह की भी मान्यता है फॉर ऑल these reasons. और बारह एक काफ़ी प्लॉजिबल टाइम है कि उतना समय आपको लग सकता है किसी भी चीज़ को अंडरस्टैंड करने में, आपको अपने दिमाग को शांत करने में, ठीक है। हाँ बेटा बारह क्लासेस भी हो सकती हैं, पर पेपर में बारह क्लासेस मत लिखना, क्योंकि वैसे फोर्टीन क्लासेस होती हैं हमारी एल के जी यू के जी मिलाकर, ठीक है। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि अब मैं लोगों को बोलता हूँ कि आप सब लोग बारह तक गिनो और बारह तक गिन के आप सब लोग जो हैं वो शांत हो जाओ। Everybody in the world should be you know शांत। अब हर इंसान को शांत जो है हो जाना चाहिए। For for once on the face of the earth, he says as a earthling, तो इसे एक बार धरती के ऊपर, on the face of the earth, इसे एक बार इस धरती के ऊपर सब लोग एज अ अर्थलिंग, धरतीवासी होने के नाते, let's not speak in any language. He says आइए एक बार हम सब लोग किसी भी लैंग्वेज में बात नहीं करते, क्योंकि बच्चे लैंग्वेज क्या है, लैंग्वेज हमारा बैरियर इन कम्युनिकेशन है। पहले के समय में लोग ऐसे आ ऊ ई ऊ करके इशारों में बातें कर लिया करते थे, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे लैंग्वेजेस बनी, ना मुझे ना मुझे कोरियन समझ आती, ना मुझे चाइनीज समझ आती, ना मुझे जर्मन समझ आती, तो क्या हुआ, लैंग्वेजेस ने लोगों को डिवाइड कर दिया, ठीक है। He says यहाँ पर लोग जो है ना, they are divided by languages, ठीक है। वो लोग क्या है, they are divided by languages but united by silence. लेकिन यहाँ पर वो चाहते हैं कि दुनिया भले ही कुछ भी बोले, वो कैसे भी हो चलता है, लेकिन इंसान कैसे है, यहाँ पर जब सब लोग चुप हो जाएंगे, when everybody will be still, when there will be silence all around, तो दुनिया में सब लोग बराबर हो जाएंगे, ठीक है। Everybody will be equal, nobody will be superior, nobody will be inferior, because क्यों, दुनिया में सब चुप हैं। आप भी चुप हो, मैं भी चुप हूँ, दुनिया में सब चुप हैं। और वो कहते हैं कि जब दुनिया में सब चुप हो जाएंगे तो आप लोगों को अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करने का टाइम मिलेगा, क्योंकि हम लोगों को पता है कि हमारी ज़िंदगी जो है वो भागती जा रही है और हम भी अपनी ज़िंदगी की भागदौड़ में लगे हुए हैं। लेकिन उस केस के अंदर हम लोग ये चीज़ पर ध्यान नहीं देते बच्चे कि हम लोग कितनी गलत चीज़ें अपनी लाइफ में करते जा रहे हैं जस्ट because कि हमारा एक कॉम्पिटिशन है सामने वाले से। तो यहाँ पर उन्होंने दुनिया में पूरी दुनिया को चुप होने के लिए सिर्फ इसीलिए कहा है ताकि एक बार जब सब चुप हो जाएंगे तो हमारे बीच में कोई कंपटीशन नहीं रहेगा, ठीक है, हमारे बीच में कोई कंपटीशन नहीं रहेगा आगे भागने का, लाइफ में आगे जाने का। तो इसीलिए वो उस कंपटीशन को कम करना चाहते हैं, उस कंपटीशन को ख़त्म करना चाहते हैं कि हर इंसान हर मायने में अपने आप को बराबर समझे। बच्चे on the face of the earth का मतलब है धरती के इस मुंह पर, धरती के इस रुख में एक बार सब लोगों को चुप हो जाना चाहिए। Let's stop for one second. वो कहते हैं एक सेकेंड के लिए ना चुप कर जाओ। अब जब तुम रुकोगे और जब सोचोगे ना तो when you when you stop, जब एक सडन जर्क आएगा ना तब तो you you will calm down and then you will think कि तुम क्या कर रहे हो। And not move our arms so much, he says. और उसके बाद आप लोगों ने मुंह से बोलना बंद कर दिया तो आप दो चीजें करोगे। अब ये आर्म्स के मतलब बच्चे बुक में दो दिए गए हैं, एक तो दिए गए हैं जेस्चर्स के फॉर्म के अंदर कि आप अपने हाथ, हाथ नहीं डुलाओगे, अब आप मुंह से नहीं बोल रहे तो आप hi hello one two three yo करके बात करोगे। He says नहीं, he says let's not move our arms so much. एक बार मुंह से बोलना भी बंद करते हैं और अपने हाथों से बोलना भी बंद करते हैं। For once let us be silent, he says एक बारी के लिए हम लोगों को साइलेंट हो जाना है and not move our arms so much, he says. और एक बार अपने वेपन्स का जो यूज है ना उसको भी रोक दो। Do not use your weapons so much. एक बार बस शांत हो जाओ। Let's not speak in any language. एक बार अपने वेपन्स को भी यूज करना बंद कर दो, ठीक है। एक बार अपना वो सुपीरियर, सुपीरियर बीइंग होने का जो गुरूर है ना उसको भी छोड़ दो और उसके बाद सोचो, ठीक है। तो बेसिकली वो आपको एक अटमोस्ट शांति के स्टेट में आने के लिए कहते हैं। अब बच्चे यहाँ पर एक पोएटिक डिवाइस यूज किया जा रहा है, दो पोएटिक डिवाइस यहाँ पर यूज किए जा रहे हैं बच्चे। एक तो यहाँ पर यूज किया जा रहा है ये, जब भी कोई दो या तीन लाइनें, ठीक है, याद रखना, ध्यान से सुनना, जब भी बच्चे, बेटा वेरी गुड मोहनुमान, क्या होता है बच्चे, जब भी आप क्या करते हो, कोई भी दो लाइनों में या तीन लाइनों के अंदर जब सेम वर्ड रिपीट होता है, जैसे यहां पर let's use किया गया है तो बच्चे रेपिटेशन नहीं है, ऐसे पोएटिक डिवाइस को हम लोग एनाफोरा बोलते हैं, ठीक है। ऐसे पोएटिक डिवाइस को बच्चे हम लोग क्या बोलते हैं, मैं ग्रीन से लिखती हूँ, पोएटिक डिवाइस आप लोगों को अलग से पता रहेगा। तो ये ऐसे पोएटिक डिवाइस को बच्चे हम लोग क्या बोलते हैं, ऐसे पोएटिक डिवाइस को हम लोग एनाफोरा बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, repetition of same words, ये सेम वर्ड्स का रेपिटेशन है इन डिफरेंट लाइंस, ठीक है। ये दो अलग-अलग पास-पास की जुड़ी हुई लाइनों में जब सेम वर्ड यूज किया जाता है तो वहां पर एनाफोरा हम मानते हैं कि हम लोगों ने यूज किया है। अब वैसे ही बच्चे एनाफोरा के we will नहीं होगा बेटा, क्योंकि we will sentence के बीच में है, जब सेंटेंस की स्टार्टिंग में होना चाहिए, ठीक है, इन स्टार्टिंग, ये याद रखना, ये स्टार्ट में होना चाहिए, अगर ये स्टार्टिंग में है तभी वो एनाफोरा माना जाएगा। अब यहां पर बच्चे एक और पोएटिक डिवाइस यूज किया गया है जिसका नाम है पन। बहुत जरूरी पेपर में पूछा जाता है। यहां पर बच्चे एक और पोएटिक डिवाइस यूज किया गया है जिसका क्या नाम है, जिसका नाम है बच्चे पन। यहाँ पर पन का मतलब क्या होता है, जिस तरीके से एक वर्ड के दो मीनिंग्स हो सकते हैं, ठीक है, जिस तरीके से बच्चे एक वर्ड के दो मीनिंग हो सकते हैं, वैसे ही यहाँ पर मोर देन वन मीनिंग, ठीक है, मोर देन वन मीनिंग। तो यहाँ पर जिस तरीके से हमारे आर्म्स के दो मीनिंग हो सकते हैं कि या तो वो जेस्चर्स को रेफर कर रहा है या वेपन्स को रेफर कर रहा है, ऐसे पोएटिक डिवाइस को बच्चे हम लोग पन कहते हैं, और पन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ तक किसी बच्चे को कोई डाउट है तो मेरे से पूछ लो, नहीं है तो आगे बढ़े। नहीं बच्चे, this I don't know what is the name, अजीब सा नाम है। Poetic devices are never a waste of time because they are going to get you marks, so nothing is a waste of time. Even 1 or 2 marks is going to make you score 99. You never know. चलो आगे बढ़ते हैं। अब वो कहते हैं it would be an exotic moment. He says ये अपने आप में ही एक बहुत ही रेयर मोमेंट होगा जब दुनिया में जितने भी लोग हैं वो सब चुप कर जाएंगे, ठीक है। He says ये अपने आप में एक बहुत ही रेयर मोमेंट होने वाला है जब सब लोग दुनिया के अंदर चुप कर जाएंगे, when everybody will be quiet without rush, without engines. He says हम लोगों को किसी भी चीज़ की भागदौड़ नहीं होगी, हम लोगों की ज़िंदगी में कोई इंजन्स नहीं होंगे, बेसिकली हमारी ज़िंदगी जो है वो रश नहीं कर रही होगी, not after development. He says हम लोग जो है वो भागने के पीछे, ग्रोथ के पीछे इतना भी पागल नहीं हो जाएंगे कि हम अपनी ज़िंदगियां बर्बाद कर दें। He says उस पॉइंट ऑफ टाइम पर हम लोग शांत हो जाएंगे, we will be quiet and we will understand कि you know हम नहीं बेटा वहाँ पन नहीं होगा क्योंकि वो वर्ड 12 लिखा है, 12 में पन नहीं है।
Without rush without engine. So इसे हम लोग शांति से सोचेंगे, जब कोई भागदौड़ नहीं है, जब आगे बढ़ने की लड़ाई नहीं है, we will all be together. वो कहते हैं ऐसे केस के अंदर हम सब लोग यूनिफाइड होंगे, ऐसे केस में हम सब लोग साथ होंगे इन अ सडन स्ट्रेंजनेस। अब सडन स्ट्रेंजनेस में क्या पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है आप लोग मुझे वो बताएंगे। और ऊपर भी बच्चे एक पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है, यहाँ पे दो पोएटिक डिवाइस यूज हो रहे हैं, वो कौन से हैं बेटा? रश का मतलब होता है भागना, ठीक है, भाग दौड़ वाली जिंदगी। तो इसलिए जब आप लोग शांत हो जाएंगे, जब आप लोग खड़े हो जाएंगे तो आपकी भाग दौड़ रुक जाएगी। और यहाँ पर इंजन्स क्या है बच्चे? इंजन्स आपके साइन ऑफ डेवलपमेंट है। एक्चुअली यहाँ पर तीन poetic devices यूज हो रहे हैं, तो वो आप लोग मुझे बताएंगे। पहली चीज तो बच्चे यहाँ पर यूज हो रही है ये विदाउट वर्ड का रेपिटेशन, ठीक है। ये यहाँ पे क्या है? ये है बच्चे रेपिटेशन का एग्जाम्पल। उसके अलावा बच्चे यहाँ पर ये रश और इंजन्स जो है ये सिंबॉलिज्म का एग्जाम्पल्स है, ये सिंबॉलिज्म का एग्जाम्पल है। इंजन्स भी किसको दिखाते हैं? भागदौड़ को दिखाते हैं, डेवलपमेंट को दिखाते हैं। और सडन स्ट्रेंजनेस में क्या लगा हुआ है भैया? सडन स्ट्रेंजनेस के अंदर लगा हुआ है हमारे पास एलिटरेशन। क्लियर? क्लियर? सिंबॉलिज्म लगा है बच्चे रश और इंजन्स के अंदर। अब वो कहते हैं हम सब लोग एक सडन स्ट्रेंजनेस में होंगे, हम सब लोग चुप होंगे, and there will be nothing that we are going to think about. हम सबके मन में एक शांति होगी regarding whatever is happening around. अब वो कहते हैं fisherman in the cold sea. अब वो कहते हैं जो फिशरमैन होंगे उस ठंडे सी के अंदर would not harm the whales. तो इसे थोड़ी देर के लिए हमारी इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन जो है, वो कहते हैं जो हम अपने फायदे के लिए इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन कर रहे हैं, थोड़ी देर के लिए वो हमारी इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन जो है वो रुक जाएगी, ठीक है, it will stop. इसे थोड़ी देर के लिए वो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन जब रुक जाएगी तो हम लोग काफ़ी शांत हो जाएंगे, हमें पता लगेगा कि हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर एनालिसिस कर पाएंगे, यहाँ पर हम लोग सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन कर पाएंगे कि भाई हम लोगों को टाइम मिल रहा है अब सोचने का, और हम अब एनालाइज कर पा रहे हैं, ये हम लोग देख पा रहे हैं कि हम कितना ज़्यादा नुकसान दुनिया में कर रहे हैं। यहाँ पर बच्चे कोल्ड सी में एक पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है जिसका नाम है ट्रांसफर्ड एपिथेट। यहाँ पर यूज हो रहा है बच्चे ट्रांसफर्ड एपिथेट। कैसे? Because यहाँ पर आपने सी के, यहाँ पर ना बच्चे ट्रांसफर्ड एपिथेट में क्या होता है, आप लोग कहते हो कि आपने कोई एडजेक्टिव यूज किया है, ठीक है, एडजेक्टिव यूज किया है। यहाँ पर एडजेक्टिव यूज किया गया है बच्चे कोल्ड सी।
ठीक है, यहाँ पर यूज किया गया है कोल्ड सी, और ये कोल्ड सी किसको दिखाता है? यहाँ पर ये बच्चा कोल्ड जो है ना, ये आप दिखा सकते हो, कह सकते हो कि क्रूअल नेचर ऑफ ह्यूमन को दिखाता है कि इंसान जो है वो इंसान इतना ठंडा हो चुका है अपने दिल से, वो इतना ज़्यादा बर्बाद हो चुका है अपने दिल से कि वो एनिमल्स को, वो एनवायरनमेंट को हार्म कर रहा है अपने फ़ायदे के लिए। ठीक है, and the man gathering salt he says, और उसके बाद इंसान जो नमक इकट्ठा कर रहा है, जो अपनी नेसेसिटी का सामान इकट्ठा कर रहा है, वो अपने हर्ट हैंड्स पे देखेगा, वो अपने इंजर्ड हैंड्स पे देखेगा। अब बच्चे सवाल आएगा दिमाग में कि मैम नमक से हाथ कैसे खराब हो जाएंगे? तो बच्चे क्या होता है, जो लोग कॉन्टिन्यूसली नमक उठाते हैं, नमक ना आपकी स्किन के ऊपर से आपका जो मॉइस्चर होता है ना उसको छीन लेते हैं। तो मॉइस्चर छीनने से क्या हो जाता है, आपके हाथ रफ हो जाते हैं, वो फटने लगते हैं और वो फट फट के जख्म बन जाते हैं, और जख्म पे नमक छिड़कने से वो जख्म बढ़ जाता है। तो वही होता है इनके साथ कि जब ये लोग नमक इकट्ठा करते हैं तो इनके हाथ जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं, and then they realise the harm to self. तब उन्हें रियलाइज होता है कि चलो हमने एनवायरनमेंट को हार्म किया तो किया अपने फायदे के लिए, इंसान इतना खराब हो चुका है कि वो अपने खुद के हाथों को भी खराब कर रहा है। वेरी गुड। यहाँ पर बच्चे एक और पोएटिक डिवाइस वो लगाया गया है, डिवाइस लगाया गया है, जो कि है बच्चे his hurt hands में। एक और पोएटिक डिवाइस जो हम लोग देख पा रहे हैं वो है आप लोगों का एलिटरेशन। ठीक है, क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? मैम वन डाउट, फिशरमैन कौन होते हैं बेटा? फिशरमैन जो मछलियां पकड़ते हैं। क्लियर? क्लियर हुआ? आगे बढ़ जाए। Those who prepare green wars, बहुत जरूरी सिंबॉलिज्म्स हैं यहाँ पर। वो कहते हैं जो लोग ग्रीन वॉर प्रिपेयर करते हैं, wars with gas, wars with fire. यहाँ पर बच्चे ये किसका एग्जाम्पल हो गए? ये सिंबॉलिज्म का एग्जाम्पल हो गए। ग्रीन वॉर, बच्चे ग्रीन किसको दिखाता है? ये लैंड को दिखाता है। वॉर विद गैस ये दिखाता है आपका केमिकल वॉरफेयर। ठीक है, ये किसको दिखाता है बच्चे? ये दिखाता है आपका केमिकल वॉरफेयर को, कि आप लोग केमिकल्स को यूज करके वॉर करते हो, वॉर्स विद फायर। बेटा बेसिकली ये न्यूक्लियर अटैक्स को दिखाता है कि आप लोग जो बम गिराते हो दूसरे देशों के ऊपर, न्यूक्लियर अटैक्स। तो वो कहता है कि ये जो वॉर लोग करते हैं, ठीक है, तो वो कहते हैं कि बेसिकली ये जो लोग हैं जो वॉर को कॉज करते हैं, जो पॉइजनस गैसेस से लड़ाई करते हैं, जो ग्रीन वॉर्स करते हैं, जो लैंड के लिए लड़ाई करते हैं, जगह के लिए, जायदाद के लिए लड़ाई करते हैं, जो wars with fire, nuclear attacks करते हैं, इतनी क्रूएल्टी के ऊपर आ जाते हैं, victory with no survivors. He says उससे क्या होता है, उससे सबसे बड़ा नुकसान हमें क्या है कि हम लोग जीत तो जाते हैं, ठीक है, हम लोग जीत तो जाते हैं, लेकिन हमारे पास हमारी जीत को सेलिब्रेट करने के लिए कोई सर्वाइवर्स ही नहीं बचते, हमारे पास कोई लोग ही नहीं बचते जिनके साथ हम लोग हमारी उस जीत को सेलिब्रेट कर सकें। तो बच्चे ये poem चलता फिरता पोएटिक डिवाइस का भंडार है और यहाँ पर आयरनी यूज किया गया है। आयरनी का मतलब यहाँ पर हो गया कि आप जीत तो गए लेकिन आपके जीतने का कोई फायदा नहीं हो रहा है, कोई फायदा नहीं है जीतने का, क्योंकि आपकी जीत को सेलिब्रेट करने वाला ही कोई नहीं है। ऐसी जीत को क्या, कहाँ लेके जाओगे भैया? What will happen? आप कर लो वॉर, आप कुछ भी कर लो, आपके पास लोग ही नहीं है सेलिब्रेट करने के लिए। आप कोई भी वॉर देख लो, वॉर के अंदर दोनों पार्टीज में उनको नुकसान होता है। आप लोग अभी रशिया यूक्रेन देख लो, आप लोग सीरिया लेबनान देख लो, कोई भी लड़ाई देख लो, आप लोग गाजा और जो सीरिया की लड़ाई चल रही है वो देख लो, नुकसान दोनों तरफ हो रहा है, लोग दोनों तरफ मर रहे हैं। At the end of the day कोई जीत भी जाएगा तो एट what cost, लोग तो बचे ही नहीं। ठीक है, बिल्कुल सही बात है, स्कारसिटी इंक्रीजेस क्रुएल्टी। समझ में आया? नहीं बच्चे, वहां पन नहीं है, वहां दो मीनिंग नहीं है ना। समझ में आया? ग्रीन वॉर्स में पन नहीं है। He says, अब यहां पर इस पे ध्यान देने वाली बात यह है, he says those who prepare green wars, he says जिन लोगों ने इन वॉर्स को कॉज किया, जिन लोगों ने इन लड़ाइयों को शुरू किया, would put on clean clothes. He says अब वो क्या करेंगे, वो साफ कपड़े पहन लेंगे। अब साफ कपड़े भी बच्चे, ये क्लीन क्लोथ्स भी क्या है, ये सिंबोलिज्म है ऑफ गुड कैरेक्टर। ठीक है, ये सिंबोलिज्म किसका है, ये गुड कैरेक्टर का सिंबोलिज्म है कि ये लोग जो हैं ये अच्छे कैरेक्टर के अपने आप को दिखाएंगे। अब ये लोग ये दिखाएंगे कि भैया हमारा चरित्र तो बहुत साफ है, हम तो चाहते ही नहीं थे लड़ाई हो, हम तो चाहते ही नहीं थे दुनिया में कुछ बुरा हो। And walk about with their brothers. He says, और अब ये लोग क्या करेंगे, ये अपने भाई बंधुओं के साथ, ये अपने नेशन के लोगों के साथ घूमेंगे इन दी शेड। ठीक है, ऐसे छुप के घूमेंगे as if they are doing nothing. तो they will show that they have not done anything, but in the reality this is the sad reality of the world. यहाँ पर वो हिपोक्रेसी ऑफ द गवर्नमेंट को शो करना, गवर्नमेंट नहीं, बेसिकली आप कह सकते हो दी प्रेपरेटर्स ऑफ वॉर के लोगों के बारे में दिखाना चाहते हैं, उन लोगों की हिपोक्रेसी के बारे में बताना चाहते हैं कि जो लोग वॉर्स को कॉज करते हैं, जो इतनी डिस्ट्रक्शन कॉज करते हैं, इतने लोगों को मारते हैं, इतना सब लोगों का बुरा हाल करते हैं, at the end of the day क्या होता है, ये लोग साफ कपड़े पहन के अपना चरित्र साफ करके, क्योंकि इनको लगता है कि साफ कपड़े पहनेंगे तो चरित्र भी साफ हो जाएगा, ये सब लोग साफ कपड़े पहनकर निकल आते हैं और अपने आप को ये दिखाते हैं कि इन लोगों ने तो कुछ किया ही नहीं। ही सेज जब आप लोग चुप होगे, yes war mongers, he says जब आप लोग चुप होगे, जब आप लोग बैठोगे, जब आप लोग एनालाइज करोगे सिचुएशन को, तब आपको ये रियलाइज होगा कि आप कुछ नहीं, आप सिर्फ एक पपेट हो और ये लोग आपको अपने हिसाब से चला रहे हैं and you know you are on their whims and wishes, वो जैसा चाहें आप लोगों को चला सकते हैं। ठीक है, What I want should not be confused with total inactivity. He says, लेकिन जो मैं तुम लोगों को बोल रहा हूँ ना, to stay quiet. He says, मैं तुम लोगों से ये नहीं चाहता कि तुम लोग चुप रहकर उस चीज़ को टोटल इनएक्टिविटी मान लो, तुम लेजी हो जाओ, तुम्हें you know स्लीप कर जाओ, तुम्हें सोने का बहाना मिल जाए। He says नहीं, मैं ये काम इसीलिए करने को नहीं कह रहा कि तुम्हें टाइम मिल जाए, तुम जाके सो जाओ कि भाई शांति मिली चलो सो जाते हैं। He says नहीं, I am not asking you to sleep. He says मेरा ये काम, मैं तुम्हें सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन जो कह रहा हूँ, चुप रहने को जो कह रहा हूँ, उसे टोटल इनएक्टिविटी से कंपेयर मत करो, वो बिल्कुल चुप होने की बात नहीं है। Life is what it is about. He says जिंदगी जैसी है वो वैसी ही रहेगी कि आपको चीज़ें वैसी ही दिखेंगी जैसी वो है। I want no truck with death. तो बेसिकली वो कहते हैं कि मैं नहीं चाहता वॉर्स हो, मैं नहीं चाहता डेड बॉडीज मेरे पास आए। He says मैं नहीं चाहता कि लोग मरें, मैं नहीं चाहता दुनिया में क्रुएल्टी हो। I want no truck with death, मैं चाहता ही नहीं जो लोग हैं वो मरे। ठीक है, if we are not okay, यहाँ तक समझ में आ गया, बिकॉज इसके आगे थोड़ा poem का टॉपिक चेंज हो जाता है। क्या सवाल है, एक बच्चे ने एक सवाल पूछा, क्लीन क्लोथ्स में बच्चे, हाँ एलिट्रेशन है। Ma'am imagine the mother gets to know of the poet fear, poet's fear, write a letter as the mother telling the daughter why she must not dwell on those fears. अच्छा फियर, तो बेटा क्योंकि मदर हैं तो आप, अच्छा इसमें बहुत अच्छा सवाल है, इसमें आप ये लिख सकते हो कि बीइंग अ मदर वो उसे ये समझा सकती हैं कि बेटा लाइफ एंड डेथ जो है वो part and parcel of life है, आप चाहकर भी उसको वो नहीं कर सकते, छोड़ नहीं सकते, इट इज़ इनएविटेबल। लेकिन the only thing that is there in your hand is the present. तो अगर आप प्रेजेंट में फ्यूचर की टेंशन लेने लगोगे तो मे बी आप अपनी लाइफ को उतना खुल के नहीं जी पाओगे और हमेशा आपके मन में एक डर रह जाएगा। तो प्रॉबेबली अगर आप मम्मी की तरफ से कमला दास को लेटर लिखोगे तो आप उसमें ये कह सकते हो कि मम्मी जो है उसे यही समझा रही है कि बेटा टेंशन मत ले, जो होगा देखा जाएगा। ठीक है, अब वो कहते हैं यहाँ पे, यहाँ से लाइन थोड़ी बदल जाती है। वो कहते हैं if we were not so single minded about keeping our lives moving. He says अगर हम लोग इतने सिंगल माइंडेड नहीं होते, अगर हम सब लोग इतनी बैल बुद्धि नहीं होते कि जिंदगी को बस चलाते रहो चलाते रहो चलाते रहो चलाते रहो। He says.
ठीक है, अ, कि बस जिंदगी चलती रहे। ही सेज हम लोगों में ना तब हमें थोड़ी अक्ल आती कि जो हम कर रहे हैं वो पागलपंती है। क्यों? ही सेज बिकॉज हम लोग क्या कर रहे हैं, हम सिंगल माइंडेडली बस चलते जा रहे हैं भेड़ बकरियों की तरह। हम लोग यहाँ पर एक रैट रेस में लगे हुए हैं कि तू आगे नहीं मैं आगे, नहीं तू आगे नहीं मैं आगे। ही सेज हम लोग जो कर रहे हैं ना, हम लोग एक शीप वॉक कर रहे हैं, हम लोग भेड़ बकरियों की तरह एक के पीछे एक, एक के पीछे एक, एक के पीछे एक चले जा रहे हैं। ये शीप वॉक की जगह प्रॉपर वर्ड क्या था मुझे बताना, मुझे याद नहीं आ रहा, ठीक है। तो वो कहते हैं हम सब लोग जो है, हम लोग एक दूसरे के पीछे लगे हुए हैं भेड़ बकरियां बन के कि जिंदगी चलाते जाओ चलाते जाओ चलाते जाओ। ही सेज हमें समझ में ही नहीं आ रहा कि हम अपनी जिंदगी को चलाने के लिए सबकॉन्शियसली इतना पागल हो गए हैं, and for once we could do nothing. He says उस समय में अपने आप को टाइम दो, give yourself time. He says अपने आप को वो समय दो और चुप बैठो, ठीक है। वो कहते हैं बिल्कुल अपने आप को समय दो और दो मिनट के लिए बिल्कुल चुप बैठो और एनालाइज करो कि आसपास क्या हो रहा है। ही सेज तब ये जो साइलेंस है, ये जो ह्यूज साइलेंस है, might interrupt this sadness. He says शायद जब आप चुप हो जाओगे ना तब आपको रियलाइज होएगा कि आप जो जिंदगी में कर रहे हो ना वो सिर्फ एक सैडनेस है। क्यों? बिकॉज बेटा हार्श रियलिटी ऑफ लाइफ ये है कि हम लोग क्यों मेहनत करते हैं, आप लोग क्यों पढ़ाई कर रहे हो, आप लोग क्यों पढ़ रहे हो, क्योंकि आप लोगों को नंबर लाने हैं। और आपको कैसे नंबर लाने हैं, आपको अच्छे नंबर लाने हैं और आपको सबसे अच्छे नंबर लाने हैं, ठीक है। अब कई लोग अच्छी चीजों में कंपटीशन कर रहे हो, ठीक है, कई लोग गंदी चीजों में कंपटीशन करते हैं, गलत चीजों में कंपटीशन करते हैं। तो इसलिए जब आप उस गलत चीज का कंपटीशन करोगे, what is the use of that wrong competition? He says ultimately जब आप रुकोगे तब आपको ये समझ में आएगा कि भाई हम लोग जिंदगी चलाने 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 के चक्कर में इतने सेल्फिश और इतने रोबोटिक हो गए हैं, हम लोग इतनी मैकेनिकल लाइफ जी रहे हैं कि सुबह उठो, काम करो, काम से घर आओ, फिर सो जाओ, काम करो, सुबह उठो, काम करो, फिर सो जाओ। इसे ये जिंदगी नहीं जीनी है। Of never understanding ourselves. He says हम इंसान कभी अपने आप को समझ ही नहीं पाए कि हमें एग्जैक्टली चाहिए क्या है। And of threatening ourselves with death. Because he says ये अल्टीमेट रियलिटी क्या है हमारी, वो कहते हैं अल्टीमेट रियलिटी क्या है हमारी, अल्टीमेट रियलिटी ये है कि जो इंसान धरती पर आया है वो कल मर जाएगा, ठीक है, जो आज जिंदा है वो कल मर जाएगा। तो इसे जब कोई इंसान आज जिंदा है और कल मर जाएगा तो ये जिंदगी का फायदा क्या है? तुम किसके लिए लड़ रहे हो, तुम किसके लिए भाग रहे हो, तुम किसके लिए डेवलपमेंट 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 गा रहे हो? इसे ठीक है, development was a good thing, लेकिन आप ये चीज भी तो देखो ना कि आप अल्टीमेटली आपका एंड क्या है, मौत, you are going to die. तो आप किसके लिए क्रुएल्टी कॉज कर रहे हो इतनी? Why are you being so selfish towards you know your own life? And do we have a poetic device here?
नहीं, इसमें no truck with death, single minded नहीं है। Perhaps the earth can teach us. अब यहाँ पर बच्चे एक पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है जिसका नाम है पर्सोनिफिकेशन, क्योंकि यहाँ पर अर्थ के लिए टीच वर्ड का यूज किया गया है। वो कहते हैं कि earth can teach us, he says ऐसी सिचुएशन में हमें अर्थ सिखा सकता है, ठीक है। The earth is going to teach us that when everything seems dead, जब आपको लगता है कि सब कुछ बर्बाद हो गया है, सब कुछ डेड हो गया है, it later proves to be alive. He says, और मैं आपसे वही चीज चाह रहा हूं। यहाँ पर बच्चे आप लोग एक चीज का वो लिख सकते हैं, यहाँ पर आप एक सीडलिंग का एग्जाम्पल उठा सकते हैं। आप लोग क्या कर सकते हैं, एक सीडलिंग का एग्जाम्पल उठा सकते हैं। सीडलिंग का एग्जाम्पल बच्चे क्या होता है, सीड का सीडलिंग आपको पता है, सीड पता है ना क्या होता है। तो सीडलिंग बच्चे हो गया कि जिस तरीके से मान लो कि ये आपकी धरती है, ठीक है, ये आपकी धरती है, यहाँ धरती के नीचे बच्चे एक सीड था, आपकी नजरें यहाँ पर है, ठीक है, आप दुनिया को यहाँ से देख रहे हो, ठीक है, आप अपनी दुनिया को यहाँ से देख रहे हो, तो आपको अभी जो दुनिया है वो डेड दिख रही है, ठीक है। You feel that there is no life, आपको लग रहा है कि कोई लाइफ नहीं है, लेकिन वो लाइफ अभी हिडन है, वो भी नीचे है धरती के। थोड़े ही दिनों बाद बच्चे क्या होगा, ये लाइफ, ये प्लांट में से एक सैपलिंग निकलने लगेगा और इस तरीके से दो लीव्स जो है वो ऊपर आने लगेंगी। तो इसे भले ही आपको कोई चीज उस समय पर देखकर डेड लगती है, ठीक है, इवन आफ्टर नोइंग कि you know your life is dead, even though you are quiet, he says, और यही चीज मैं आप लोगों को सिखाना चाह रहा हूं कि भले ही इंसान कोई आपको देखे और सोचे कि यार ये कितना चुप है, he says उसको ये रियलाइज होना चाहिए कि मैं मुंह से सिर्फ चुप हूँ, ठीक है, सिर्फ मेरा मुंह बंद है, मेरा दिमाग बंद नहीं है, I am not mentally quiet, दिमाग से मेरा दिमाग बिल्कुल सही तरीके से चल रहा है, and whatever I am doing I know what I have to think about it. तो इसे जिस तरीके से धरती में प्लांट्स धरती के नीचे उगते हैं और बाद में हमें दिखता है कि वाओ धरती वाज not dead, तो बेसिकली ही सेज वही है, work hard, work hard silently, quietly या साइलेंटली कुछ भी लिख सकते हो, वर्क हार्ड साइलेंटली और let your success make noise, वही वाला है कि किसी को दिखाओ मत कि तुम क्या कर रहे हो, ठीक है, बिल्कुल चुपचाप अपना काम करते जाओ, तुम्हारा सक्सेस, तुम्हारी हसल, तुम्हारी चीजें खुद अपने आप दिखा देगी कि you know what you have achieved in your life. और वही चीज वो हमें अर्थ से सीखने को कहते हैं कि आपको धरती को देखकर तो लगेगा कि धरती में कोई लाइफ नहीं है, धरती बिल्कुल डेड है, ही सेज, लेकिन नहीं, आप भी उस धरती जैसे हो, आप भी अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करो, आप भी समझो कि चुप रहने का मतलब ये नहीं है कि आपका दिमाग नहीं चल रहा है, आप डेड हो। ही सेज आपका दिमाग चलना चाहिए, फुल स्पीड में चलना चाहिए, ताकि आपको मैंने जो जो चीज़ें बताई हैं आप उन सब चीज़ों के बारे में सोचो, उन सब चीज़ों पे दिमाग लगाओ, क्योंकि ये सारी बातें जो उन्होंने करी हैं बच्चे, ये थॉट प्रोवोकिंग बातें हैं, ये इंसान के सोच, इंसान को सोचने पर मजबूर कर देती है कि जो भी उसके आसपास हो रहा है वो सही है या नहीं है। ठीक है, हाँ, work hard in silence and let your success make noise, silently लिख दिया मैंने, अच्छा छोड़ो। अब वो कहते हैं now I count up to 12। लोगों के दिमाग में बातों को इम्प्लांट करके वो कहते हैं अब मैं 12 तक गिनूंगा and you keep quiet and I will go. He says अब मैं चला जाऊंगा और आप यहाँ पर चुप रहकर सोचोगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर बच्चे ए ला, इस लाइन के अंदर एक poetic device यूज हो रहा है, आप लोग बताएंगे कौन सा, which is the poetic device that is used in this line. Yes, very good Tisha, irony नहीं है। एक poetic device नंबर दादा, पांचवा नंबर कौन सा था? वेरी गुड। यहां पर जो यूज हो रहा है ना बच्चे वो रिफ्रेन है। ये देखो ये लाइन यहाँ पर भी यूज की जा रही है और अगर मैं poem की स्टार्ट में भी दिखाऊं तो यहाँ पर भी यूज की जा रही है। Now we will count to 12। अब वो कहता है now we will count to 12। ठीक है, तो यहाँ पर बच्चे ये दोनों लाइन के अंदर आपका रिफ्रेन यूज किया गया है दिखाने के लिए, फोकस करने के लिए जो बात वो बताना चाहते हैं, जिस चीज़ से उन्होंने poem शुरू करी थी उसी चीज़ पर फोकस करने के लिए उन्होंने सेम लाइन को रिपीट किया है। और इसी के साथ बच्चे हमारी सेकंड poem जो है वो भी खत्म हो जाती है, डॉट आधा घंटा बिल्कुल सही टाइम पे खत्म हुआ है। अब ये रहे बच्चे इसके poetic devices, ये सारे इसके अंदर लिखे हुए हैं, आप लोग देख सकते हैं। ऑल द poetic devices जो मैंने क्लास में बताए हैं वो सारे के सारे इसके अंदर लिखे हुए हैं, तो आप लोग इन्हें रेफर कर सकते हैं फॉर अ कंसोलिडेटेड वर्जन की कहाँ कहाँ पर क्या क्या लिखा गया है। इसके poetic devices करते हैं। आंट जेनिफर करा रही हूँ इसके बाद में, ठीक है। I will be going ahead with Aunt Jennifer, फिर ले लेंगे हम लोग एक ब्रेक। आंट जेनिफर के बाद हमारी दो लंबी लंबी poems हैं, थिंग ऑफ ब्यूटी भी थोड़ी लंबी है, तो थिंग ऑफ ब्यूटी और उसके बाद हमारी लास्ट में करेंगे road side stand and then we'll end the class, ठीक है। इसके बाद I go ahead with Aunt Jennifer's tiger, थोड़ी छोटी छोटी poems हैं वो करते हैं। अच्छा पैराडॉक्स, यस पैराडॉक्स, आ जाओ। पैराडॉक्स समझ लो क्या होता है, समझ गया, इधर से ही समझाते हैं। चलो, एक poetic device बच्चे वहां पर आयरनी के साथ और यूज किया गया है पैराडॉक्स। मैंने आप लोगों को टाइगर किंग के अंदर राजा के लिए एक वर्ड बताया था, मैंने आप लोगों को राजा के लिए एक वर्ड बताया था बच्चे, and I told you the word राजा बहुत पैराडॉक्सिकल किंग था, राइट right. मैंने राजा के लिए एक वर्ड यूज किया था कि जो राजा था वो एक बहुत ही पैराडॉक्सिकल किंग था। अब पैराडॉक्सिकल का मतलब क्या होता है?
देखो बच्चे, पैराडॉक्स का मतलब होता है, ये कोई सिंगर वाला पैराडॉक्स नहीं है यहाँ पर, हमारा पैराडॉक्स बच्चे यूज होता है when you feel you are right but you are not. Simple terms में ऐसे समझ लो तो आप लोगों को इजी हो जाएगा, वरना आप लोगों को गूगल में पैराडॉक्स की डेफिनेशन बहुत मुश्किल मिलेगी। तो बच्चे पैराडॉक्स का सिंपल मीनिंग ये होता है कि आप लोग जब ये कहते हो कि आपको लगता है कि आपने सही किया लेकिन ऐसा नहीं होता। जैसे टाइगर किंग एक पैराडॉक्सिकल राजा था, उसको लगता था कि वो जो कर रहा है वो सही कर रहा है, लेकिन एक्चुअली वो सही नहीं कर रहा था। बेटा गौरव एंड टेक्निकली poetic device आता ही नहीं है पेपर में, तो जो आना ही नहीं उसको बता के फायदा क्या है। And even I am not aware about it. I do need to see this once and I'll not lie. So I'll just check this and I'll get back to you because this is something never asked here, you know, in the exam always, anytime. Okay. तो जब आपको लगता है कि आप सही हो लेकिन आप नहीं हो, तो आपने क्या किया बच्चे, आप लोगों ने इतने सारे लोगों को मार दिया कि आपके पास कोई लोग ही नहीं है सरवाइव करने के लिए, ठीक है। तो आपको लगा कि आपने सही किया, वॉर आपने जीत ली, लेकिन ये अपने आप में एक पैराडॉक्सिकल सिचुएशन है कि भैया क्या ही पागल हो गया तुम, ऐसा हो ही नहीं सकता कि you know you are you have done things rightly. Now this is the question, what does the title of the poem suggest? Keeping quiet. तो इसमें आप लोगों ने सही आंसर दे दिया था। तो बच्चे जो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का वो बिल्कुल सही था। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है कि आप साइलेंस मेंटेन करके रखिए, बिकॉज ये आपको सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन के अंदर बहुत ज्यादा मदद करने वाला है, ठीक है। अगला सवाल, what does counting up to 12 signify and how will it help? आप लोगों को ना हर poem के बाद poetic devices कंसोलिडेटेड मिल जाएंगे, ठीक है, हर poem के बाद है। मैं poem के बीच में बताती चलूंगी आप लोगों को, क्योंकि उस चीज से दो चीजें होती है, क्योंकि पोएटिक डिवाइस समझा दिए क्या होते हैं, अब उन्हें यूज करना है आपको अपने poem में, तो आपको आसानी से समझ में आता जाएगा और टाइम भी बचता जाएगा हमारा। तो बच्चे 12 सिग्निफाई करता है hours of the day, month of a year, और ये पीस एंड हार्मनी क्रिएट करेगा, बिकॉज ना तो ये 7 सेकंड है, 5 सेकंड है, थोड़ा टाइम भी लंबा है और बहुत ज़्यादा भी लंबा नहीं है कि आपको नींद आ जाए, तो एक एप्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम है, तो इसीलिए ऑल ऑप्शन के साथ हम लोग जाएंगे। अगला सवाल, व्हाट इज द एसेंस या मैसेज ऑफ द poem? ये poem जो है ये आपको बेसिकली क्या, क्या पर्पस है इस poem का, what is the purpose that this poem has been given to you?
यहां पर बच्चे एक आप लोग ये लाइन लिख सकते हो, if speech is silver, paper में यूज कर सकते हो आंसर में, if speech is silver then silence is gold. अगर स्पीच सिल्वर है तो साइलेंस गोल्ड है। तो बच्चे इसका मैसेज बहुत सिंपल है, इंट्रोस्पेक्शन एंड रेट्रोस्पेक्शन, ताकि आप और ज़्यादा पीसफुल हो सको और काफ़ी हार्मनी में अपनी ज़िंदगी जी सको। प्रॉस्पर करने का मतलब होता है बच्चे ग्रो करना, हैप्पियर होने का मतलब आपको पता है खुश रहना और ज़्यादा लोगों तक पहुंचना, तो वो तो ऑप्शन ही नहीं है। अगला देखते हैं, how does the poem, what does the poem keeping quiet teach us? Keeping quiet हमें क्या सिखाता है? How to maintain silence, how not to make noise, speaking creates noise, या to be peaceful, thoughtful and have feelings of brotherhood. चलिए बहुत बढ़िया, ताकि इंसान जो है वो पीसफुल, थॉटफुल हो सके और भाईचारे का जो फीलिंग है उसके मन में रहे। मैंने पेन कहाँ फेंक दिया? अच्छा ये रहा, मिल गया, ऑप्शन डी। अगला है सवाल, हाँ, what is the sadness in the poem that the poet speaks about? अब वो कहते हैं कि poem में कौन सी सैडनेस के बारे में बात की गई है? Violence because of unthoughtfulness of people, unnecessary movements, speaking aloud या फाइटिंग। बेटा राइटिंग स्किल अगली क्लास में होगा। चलिए तो करेक्ट आंसर है because हम लोग बहुत ज़्यादा थॉटफुलनेस, थॉटलेसनेस हो जाते हैं, थॉटलेस हो जाते हैं और उसकी वजह से कुछ भी करने लगते हैं। तो बेसिकली इंसान जो है वो रैश डिसीजन मेकिंग करने लग जाता है और जहाँ पर बच्चे इंसान ने अपनी ज़िंदगी में रैश डिसीजन मेकिंग शुरू कर दी, फालतू का डिसीजन लेना शुरू कर दिया, इरैशनली सोचना शुरू कर दिया, वहाँ से इंसान की बर्बादी शुरू हो जाती है। ठीक है, तो वही है ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि, वही वाला हाल है यहाँ पर।
बेटा एडला को एक पार्सन से कंपेयर इसलिए किया गया है because parson basically Christianity में एक ऐसा इंसान होता है जो आपको बहुत सारे लाइफ लेसन्स और मॉरल्स सिखाता है। तो एडला जो थी वो भी मॉरल्स के ऊपर, एथिक्स के ऊपर, वैल्यूज के ऊपर बहुत बात करती थी, इसीलिए उसे कंपेयर किया गया था पार्सन से। ठीक है, चलिए अगला poem हम लोग करने वाले हैं बच्चे एक और। ठीक है, now let's go ahead to another poem. And, uh, before I start with thing of beauty, मैं पहले आप लोगों को रोड साइड स्टैंड से भी पहले और थिंग ऑफ ब्यूटी से भी पहले मैं आप लोगों को करा रही हूँ Aunt Jennifer's Tiger by Adrienne Rich, क्योंकि ये poem थोड़ी सी आसान है as compare to the previous other two poems, और वो दोनों poems लंबे भी बहुत हैं और मुझे आप लोगों को एक ब्रेक भी देना है, तो मैं आप लोगों को ये poem कराऊंगी। सेवन टेन तक ये poem खत्म हो जाएगी, छोटी सी poem है, और जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है बच्चे इसके अंदर हम लोग, अ, वो करेंगे और उसके बाद आपको छुट्टी दे देंगे। Okay Monica, one thing that I need to tell you is कि the kind of questions that are there in your CBSE sample papers are rarely asked in your exams. In case if the CBSE has actually said to, you know, go ahead for the, those questions, and those questions will be taken up surely. But once I'll be going ahead with the topics that I'm taking right now, and then I'll be going ahead with the kind of questions that are there, the CBSE level questions. Although CBSE is not going to ask very difficult questions in your exam, the reason being कि पेपर तीन पैटर्न से बनता है, 33% easy, 33% medium, 33% और डिफिकल्ट। तो वो लोग आपको जो जो एमसीक्यूज होते हैं वो कंपैरेटिवली इजी पूछते हैं, जो डिफिकल्टी होती है वो सवालों में आती है। ठीक है, चलिए, financial intelligence we will be giving, I will be giving you a break after this one. इसके बाद एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, फिर आगे पढ़ेंगे। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं बच्चे इस चैप्टर को, poem को, जिसका नाम है एड्री, sorry, Aunt Jennifer's Tiger by Adrienne Rich. Now बच्चे this poem again deals with a social evil. ये किससे डील करता है बच्चे? ये सोसाइटी में एक इविल प्रैक्टिस से डील करता है। बेसिकली आप लोगों ने नाम सुना होगा एक वर्ड का जिसका नाम है पैट्रियार्की। ये मैंने दो अलग-अलग पार्ट्स में लिखा है because ये दो अलग-अलग वर्ड्स को जोड़कर एक वर्ड बनाया गया है। And I will explain you what is the meaning of patriarchy. ठीक है, यहाँ पर बच्चे जो पोएटिक डिवाइस यूज किया जा रहा है वो कौन सा है? वो है बच्चे पैट, सॉरी पोएटिक डिवाइस नहीं, यहाँ पर इस poem में जो सोशल इविल दिखाया गया है बच्चे वो है patriarchy. Now what do you mean by patri? बच्चे पैट्रियार्की बेसिकली मींस मेल और फादर। वैसे मेल के लिए एंड्रे होता है, वैसे फादर के लिए रेफर किया जाता है। तो फैमिली का कोई भी मेल या फादर, और आर्की का मतलब होता है बच्चे रूल, डोमिनेंस। ठीक है, रूल या डोमिनेंस। तो यहां पर भी बच्चे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर पैट्रियार्की इस poem में शो करी गई है, यानी इस poem के अंदर बच्चे मेल डोमिनेंस शो किया गया है, या फिर आप कह सकते हो कि मेल शॉविनिज्म, शॉविनिज्म यूज किया गया है। शॉविनिज्म का मतलब भी होता है बच्चे डोमिनेंस, ये एक बहुत अच्छा वर्ड है, आंसर में यूज कर सकते हो। तो इस poem में बच्चे मेल डोमिनेंस बहुत ज्यादा हाईलाइट करी गई है by Adrienne Rich. And let me tell you बच्चे, Adrienne Rich has been one of those writers of one of those times. ये उस समय की वो राइटर्स हैं, उन राइटर्स में से एक हैं जब कंट्री में वर्ल्ड वाइड विमेन मूवमेंट चल रही थी ताकि विमेन को इक्वल फ्रेंचाइज मिल सके, इक्वल राइट्स मिल सके। तो she has also been one of the advocates of this. ठीक है, तो यहाँ पर बच्चे patriarchy, male dominance, male rule के ऊपर इन्होंने ये poem लिखी है। बच्चे ग्रामर करा दूंगी, तुम लोग अभी जो कर रहे हो वो तो पढ़ लो, ग्रामर भी कराया जाएगा। लास्ट सेशन जो आएगा, इससे एक और सेशन बचा है, इसके बाद जो अगला सेशन आएगा बच्चे वो ग्रामर का ही है। चाहे टेंशन ले रहे हो, हो जाएगा सब कुछ, करा देंगे, इतनी इतनी टेंशन नहीं लेने की जरूरत। <coughs> ऐसा कुछ नहीं है बच्चे, अगर आप चले जाओ पिछड़े इलाकों में तो अभी भी मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, आज भी एग्जिस्ट करती है। चलिए आगे करते हैं बच्चे। एड्रियन रिच के द्वारा लिखी गई ये poem है, मेल डोमिनेंस को दिखाती है, सोसाइटी का सोशल इविल ऑफ पैट्रियार्की को शो करती है। अब इस poem में बच्चे हमारे पास एक जेनिफर आंट करके एक लेडी है, ठीक है, आंट जेनिफर जिनका नाम है जेनिफर, ठीक है, तो ये बहुत ज्यादा डरती थी अपने हस्बैंड से, ठीक है, she was extremely scared of her husband and अपना डर क्योंकि वो कहीं दिखा नहीं सकती थी बच्चे, तो इसीलिए उन्होंने अपना जो फियर था ना उसे कहीं ना कहीं वेंट आउट करने के लिए, क्या करने के लिए, अपने फियर को कहीं ना कहीं वेंट आउट करने के लिए उन्होंने एम्ब्रॉयडरी का सहारा लिया। किसका सहारा लिया? एम्ब्रॉयडरी का सपोर्ट लिया। और इन्होंने एक पैनल के ऊपर, बेसिकली कढ़ाई करने वाले कपड़े के ऊपर इस तरीके से कुछ टाइगर्स जो थे वो बनाए। और ये टाइगर्स जो है बच्चे, ये दिखाते हैं एक चीज को, ये टाइगर्स जो है ना, ये उनकी, यार मैं एक पॉइंट बहुत अच्छा बता रही थी, ये उनकी क्रिएटिविटी का भी सिंबल है, ठीक है, ये उनकी क्रिएटिविटी का, क्रिएटिविटी और उनके टैलेंट को शो करता है। बाकी चीजें तो शो करता ही है, ये उनके टैलेंट और क्रिएटिविटी को भी शो करता है। अब लास्ट टू लास्ट ईयर 2021 में मुझे याद है एक सवाल आया था बोर्ड में और प्री बोर्ड में भी पूछा गया था स्कूल्स में कि आंट जेनिफर के लिए ये आंट वर्ड यूज क्यों किया गया है, ठीक है, आप लोगों को बताना है that why aunt Jennifer's tiger के अंदर ये आंट वर्ड को यूज किया गया है, बताओ।
बताओ। Very good, very good boy Mishu. नहीं, ओल्ड नहीं है बच्चे, बिकॉज आपको कोई भी दिखता है तो आप क्या बोलते हो? आंटी, है ना। आप लोग क्या वर्ड यूज करते हो? आंटी वर्ड यूज करते हो ना। तो बच्चे आंट जो है ना वो एक यूनिवर्सल वर्ड है, वो एक यूनिवर्सल वर्ड है जो विमेन को शो करता है। तो यहाँ पर यूनिवर्सल वर्ड आंट जेनिफर दिखाता है कि जैसी प्रॉब्लम आंट जेनिफर को है वैसी ही बहुत सारी औरतें अलग-अलग कोने में दुनिया की फेस करती हैं। तो प्रॉब्लम को बच्चे कॉमननेस देने के लिए, प्रॉब्लम को एक बहुत ज़्यादा बड़ा नज़रिया देने के लिए, इसीलिए आंट जेनिफर में आंट वर्ड का यूज़ किया गया है, दिखाते हुए कि आंट जेनिफर जैसी और भी बहुत सारी आंटियाँ और ऐसी बहुत सारी लेडीज़ हैं जो अपने पति की डोमिनेंस अपनी फैमिली के अंदर फेस करती हैं। ठीक है, चलो poem को स्टार्ट करते हैं बच्चे। तो Aunt Jennifer's tigers prance across a screen. तो poem शुरू होती है बताते हुए कि आंट जेनिफर के जो टाइगर हैं, ठीक है, आंट जेनिफर के जो टाइगर हैं, they prance across a screen. तो ये स्टोरी में बच्चे वो हमें बताते हैं कि क्या होता है कि आंट जेनिफर के जो टाइगर हैं वो एक स्क्रीन पर मूव करते हैं। और बच्चे यहाँ पर ये जो टाइगर है ना, ये अपने आप में बहुत बड़ा सिंबॉलिज्म है, ठीक है, ये टाइगर सिंबॉलिज्म का ही एग्जाम्पल है। और सिंबॉलिज्म आप लोग मुझे बताएंगे कि टाइगर में सिंबॉलिज्म क्यों यूज किया गया है बच्चे, क्योंकि टाइगर एक तो काफी, अ, फियर्स एनिमल होते हैं, ठीक है, एक तो काफी फियर्स एनिमल होते हैं, बहुत ज्यादा मेजेस्टिक होते हैं, बहुत ज्यादा ऐसे रॉयल एनिमल होते हैं, ठीक है, और उसके बाद ये काफी, अ, वाइल्ड होते हैं, काफी डेंजरस होते हैं। तो आंट जेनिफर जो थी वो बेचारी इतनी ज्यादा पति पीड़ित औरत थी कि उनके पास अपनी पॉइंट को किसी के आगे रखने का मौका ही नहीं था, ठीक है। She did not have, yes, independent और फियरलेस भी लिख सकते हैं। तो उनके पास कोई मौका ही नहीं था अपने आप को दिखाने का या अपनी पॉइंट्स को किसी के आगे रखने का। तो इसीलिए आंट जेनिफर जो थी उन्होंने डिसाइड किया कि वो टाइगर्स जो हैं अपने पैनल पर ग्रुप बनाएंगी। तो आंट जेनिफर के जो टाइगर्स हैं they prance across a screen. और बच्चे स्क्रीन का मतलब यहाँ पैनल से है, यानी वो उस कपड़े से है जिस पर वो एम्ब्रॉयडरी कर रही थी। Bright topaz denizens in a world of green. यहाँ पर बच्चे वर्ड टोपाज का मतलब बेसिकली ऑरेंजिश कलर का आप लोगों ने देखा होगा, और ऑरेंजिश नहीं येलोइश कलर होता है वैसे टोपाज का। एक second, let me just confirm. Aunt Jennifer है ना ये, Yellow, yellow brown, yellowish colour, ठीक है, येलोइश कलर का ये एक स्टोन होता है, ठीक है। तो वो कहते हैं ब्राइट टोपैज डेनिजन्स। अब यहाँ पर बच्चे ये येलो कलर का स्टोन होता है, तो यहाँ पर ये स्टोन जो है ना बच्चे, इट इज, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पे एक पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है, आप लोग मुझे बताओगे जल्दी से कौन सा है यहाँ पर। तो बच्चे ब्राइट टोपैज डेनिजन्स, डेनिजन्स का मतलब होता है बच्चे स्ट्राइप्स। वो कहते हैं उसकी ब्राइट टोपैज कलर की बॉडी के ऊपर काले कलर की स्ट्राइप्स हैं in a world of green. Basically यहाँ पर वर्ल्ड ऑफ ग्रीन किसको शो करता है, फॉरेस्ट को शो करता है। तो वो बताते हैं setup of the entire scenario, setup of the entire picture, very good, कि यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारा वो जो टाइगर है वो एक जंगल के अंदर घूमता हुआ दिखाया गया है। और वेरी गुड, यहाँ पर आप लोगों ने ये ब्राइट टोपैज डेनिजन्स के अंदर हमारे टाइगर का जो येलोइश कलर ऑफ स्किन होता है, वैसे ऑरेंजिश और येलोइश का मिक्स होता है, उसको कंपेयर किया गया है बच्चे टोपैज से। तो इधर जो पोएटिक डिवाइस यूज किया गया है वो मेटाफर है, ठीक है, क्योंकि हमारा जो येलोइश कलर ऑफ स्टोन है, याद रखेंगे ये लिखा हुआ है इसकी कंसोलिडेटेड फॉर्म में कि जो येलोइश कलर ऑफ स्टोन है उसे कंपेयर किया गया है with the colour of the horse, कह रही हूँ टाइगर। अब वो बताते हैं do not fear the men beneath the tree. अब वो कहते हैं ये जो टाइगर हैं ये आदमियों से डरते नहीं हैं जो पेड़ के नीचे आए हैं। तो बेसिकली वो कहते हैं कि वो इतने ज़्यादा फियरलेस हैं कि आप उनके सामने उन्हें मारने भी चले जाओगे ना तो भी they are not going to be scared of you, such superior beings they are. They pace in sleek chivalric certainty. और वो कहते हैं जब वो लोग मूव करते हैं, दे मूव इन स्लीक, बहुत ही आप कह सकते हो कि सर्टेन, मतलब उनको अपने ऊपर पूरा विश्वास है, रॉयल, आप कह सकते हो कि सेल्फ कॉन्फिडेंस, और उनके अंदर अपने आप को लेकर, अपनी मूवमेंट को लेकर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस है। अगर आपने कभी टाइगर को चलते हुए देखा होगा ना, तो आपने कभी जिंदगी में टाइगर की आंखों में डर नहीं देखा होगा, ठीक है। आपने कभी भी बच्चे किसी भी टाइगर की, हाँ डेनिसन्स इनहेबिटेंट्स हो गया, वेट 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 वेट, मैंने, अच्छा सॉरी, तो इससे आप लोगों ने कभी भी जब टाइगर को चलते हुए देखा होगा तो आपने कभी भी ये नोटिस नहीं किया होगा, आपने कभी भी टाइगर को ऐसा दुखी होते हुए, डर के चलते हुए, किसी से फियर रखते हुए चलते हुए नहीं देखा होगा। तो इसे that is why I believe, या what the poet says, कि इसीलिए टाइगर जो है वो हमारी आंट जेनिफर ने चूज करे, क्योंकि जैसी जिंदगी वो खुद लीड करना चाहती हैं वैसी ही जिंदगी उन्होंने उन टाइगर्स, हाँ बेटा कर दिया करेक्ट, मैंने इनहेबिटेंट्स कर दिया उसका मीनिंग।
तो ही सेज बिल्कुल वैसी ही जिंदगी हमारे जो आंट जेनिफर हैं वो भी जीना चाहती थी। The poet is talking about a lady whom she addresses as Aunt Jennifer. She is embroidering a piece of cloth. It could be a table cloth या वॉल क्लॉथ, कुछ भी हो सकता है। जो पैटर्न्स थे उसके ऊपर जो बनाए गए थे वो दिखाते थे कि कुछ टाइगर्स जो हैं वो मूव कर रहे हैं और हर जगह पर कूदते फिर रहे हैं और उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ रहा दुनिया में क्या हो रहा है। They are bright yellow in the colour, just like the colour of topaz stone, जिसे मेटाफर यहाँ पर इसमें यूज किया गया है। डेंस फॉरेस्ट, ग्रीन फॉरेस्ट जो है उनका बैकग्राउंड है। They are proud and fearless citizens of the forest, उन्हें किसी का भी कोई डर नहीं है। यहाँ पर बच्चे आंट जेनिफर की जिंदगी के अंदर और जो टाइगर्स उन्होंने बनाए हैं उनके बीच में एक कॉन्ट्रास्ट है, एक ऑपोजिशन है कि आंट जेनिफर इतना ज़्यादा डर के रहती हैं अपनी ज़िंदगी में कि वो अपनी बात अपने मुंह से भी नहीं बोल पाती हैं। उन्हें क्या ज़रूरत पड़ती है, उन्हें किसी ना किसी आर्ट फॉर्म की ज़रूरत पड़ती है अपने पॉइंट को सामने रखने के लिए। The tigers are fearless, but this lady who is embroidering them is not so. तो टाइगर्स जो उन्होंने बनाए हैं वो फियरलेसनेस का सिंबल है, लेकिन वो खुद वैसी बिल्कुल भी नहीं है। ये टाइगर्स जो है बच्चे ये बहुत ही एलिगेंट है, बहुत सुंदर है, शाइनिंग है, बहुत चमकदार है and full of the gentleman's grace. और उनको देख करना वो आपको रॉयल्टी देखने को मिलती है, उनके अंदर आपको वो सर्टेनिटी देखने को मिलती है that yes they are not scared of anybody in the world, they do not care of whatever is happening with them. उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया में क्या हो रहा है। समझ में आया? Yes, they are furious aggressive animal. Do we have another poetic device in these lines? Peace in sheer civilness, uh, नहीं है। दो poetic device, symbolism and metaphor. आगे बढ़ते हैं। You guys can have a read to it. तो पढ़ लेते हैं चलो। The poet is describing a lady whom she addresses as Aunt Jennifer. She says कि Aunt Jennifer is doing embroidery on a piece of cloth, जो कुछ भी हो सकता है, ये भाई उसका कंसोलिडेटेड वर्जन है। तो she described their beauty by comparing them to a precious yellow stone known as topaz. She says कि वो ब्राइट येलो दिखते हैं ग्रीन बैकड्रॉप के अंदर। They are fearless and उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कोई आदमी वहाँ है या नहीं है। लेकिन वहाँ पर ही हम आंट जेनिफर के बिहेवियर में कॉन्ट्रास्ट देख पाते हैं कि टाइगर जो हैं वो बना उन, उन्होंने ही बनाए हैं, वो कितने फियरलेस हैं, लेकिन खुद वो अपने हस्बैंड से बहुत ज़्यादा डरती हैं। फर्दर ये पोएट बताते हैं कि जो टाइगर्स हैं वो बहुत ही प्राउड एंड फियरलेस सिटीजन्स हैं और वो बहुत ही शाइनी और एलिगेंट है और उन्हें दुनिया में किसी से कोई लेना देना नहीं है। They are not scared of anyone. अब यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन आती है बच्चे, ठीक है ना। This is a very very imagery लगा लो बेटा, the entire poem is an imagery then, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी poem इमेजरी हो जाती है। शिवलरिक और सर्टेनिटी के अंदर एलिट्रेशन नहीं है। शिवलरिक और वो सर्टेनिटी में एलिट्रेशन नहीं है because शिवलरिक में श की साउंड है और सर्टेनिटी में स की साउंड है। तो जब साउंड डिफरेंट हो जाती है तो आप सेम मीनिंग नहीं ले सकते। हाइपरबली का यूज बच्चे आगे हो रहा है, इस लाइन में हो रहा है।
Aunt Jennifer's fingers fluttering through her, through her wools. यहाँ पर दो पोएटिक डिवाइस यूज हो रहे हैं, यहाँ पर बच्चे दो पोएटिक डिवाइस यूज हो रहे हैं। फ्लटरिंग फिंगर्स के अंदर यहाँ पर बच्चे यूज किया जा रहा है एलिटरेशन, और दूसरा बच्चे यहाँ पर यूज किया जा रहा है हाइपरबोली। यहाँ पर बात को बड़ा ही बढ़ा चढ़ाकर बोला जा रहा है कि आंट जेनिफर के जो हाथ हैं वो बहुत ज़्यादा ट्रेम्बल कर रहे हैं, ठीक है, उनके हाथ जो हैं वो बहुत ज़्यादा कांप रहे हैं और अपने हाथों के कांपने की वजह से वो जो सिलाई की जो सुई है वो उसको ठीक तरीके से ऊपर भी नहीं कर पा रही हैं। She is and find even the ivory needle hard to pull. और वो इतना ज़्यादा डरी हुई है, वो she is so traumatized, ठीक है, वो वो कहते हैं कि वो इतना ज़्यादा ट्रॉमेटाइज्ड हो चुकी हैं, she is so scared of things happening around her कि वो जो पतली सी आइवरी नीडल है बच्चे, वो जो पतली सी आइवरी नीडल है वो भी उन्हें खींचना बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा है। She feels that it is even you know hard to pull, उनसे वो भी जो है खींची नहीं जा रही, उनको उसको खींचने में भी मुश्किल हो रही है, ठीक है। And this shows how traumatized and how scared she was of her husband. ये वो सौभाग्यवती भव, आप लोगों ने एक सीरियल देखा होगा, बिल्कुल वैसा हाल इनका हो रहा है। The massive weight of uncle's wedding band. Now very important thing बच्चे, the massive weight of uncle's wedding band, again a poetic device is being used. You guys are going to tell me कौन सा यूज हो रहा है, तब तक मतलब समझ लो बच्चे। बेसिकली वो कहते हैं कि अंकल के जो वेडिंग बैंड है, यानी जो उनकी शादी की अंगूठी है, उसका उनकी जिंदगी पर बहुत ज़्यादा मैसिव वेट है। Yes, again it's a hyperbole, very good. यहाँ पर बच्चे हाइपरबोली यूज़ किया गया है और एक्चुअली दो चीज़ें यूज़ करी गई हैं। ये पूरी लाइन के अंदर आपको हाइपरबोली देखने को मिलेगा, बातों को बढ़ा चढ़ाकर बोला गया है, और ये बच्चे वेडिंग बैंड जो है ये सिम्बॉलिज्म है, ठीक है। अब वो कहती है जो मैसिव वेट है अंकल के वेडिंग बैंड का, बेटा अंकल के वेडिंग बैंड का वेट कैसे हो सकता है, रिंग तो बहुत हल्की सी होती है, ठीक है, हल्की सी रिंग का इतना भारी वेट कैसे होगा? तो बच्चे यहाँ पर ये जो वेट की बात की जा रही है ना, ये एक्चुअल वेट की नहीं, ये आने वाली उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात की जा रही है, ठीक है, ऑल द टेंशन्स की बात की जा रही है, उनकी ज़िंदगी की ट्रायल्स एंड ट्रिब्यूलेशंस की बात की जा रही है, ये उन सब चीज़ों के बारे में बात की जा रही है जो एक्चुअली वो यहाँ पर अपने पति के साथ रहकर झेलती हैं, ठीक है। All the things that she has been handling with her husband that sits up heavily upon Aunt Jennifer's hand, और ये सारी ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये आंट जेनिफर के हाथों पर बैठी है। That means she is the sole caretaker of the family. उसको पति की मार भी झेलनी है, उसको उनका गंदा नेचर भी झेलना है, उसको घर का काम भी करना है, और इस तरीके से वो इतना ज़्यादा सप्रेस्ड हो गई हैं कि उन्होंने अपने ड्रीम्स जो है She suppressed her dreams, और इस तरीके से उन्होंने अपने जो ख्वाब हैं, अपने जो सपने हैं, उनको दबा लिया है। ठीक है, इस तरीके से उन्होंने अपने सपनों की धज्जियां जो है वो उड़ा दी हैं। The lady's fingers are trembling with the fear of her husband. उनके मन में उनके पति का बहुत ज़्यादा डर है। She is pursuing her hobby in her free time, but probably she is still afraid of her husband could see and scold her. और दूसरी चीज़, उन्हें इस चीज़ से भी डर लग रहा था कि जो चीज़ वो बना रही है, कहीं हस्बैंड उसको ये ना बोले कि तू टाइगर कैसे बना रही है। यस बच्चे, कर सकते हो भूमिका। हाँ बेटा होगा, है क्या? हाँ हाँ, यस यस यस, बिल्कुल सही। यहाँ पर बच्चे एक और पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है, दे दे के अंदर एनाफोरा। कहाँ गए? Her fingers are so tired of working endlessly all her life, and उनकी थकावट, ठीक है, उनकी टायर्डनेस और उनकी टायरनेस और आप कह सकते हो कि उनकी थकावट जिंदगी भर की ट्रायल्स एंड ट्रिबुलेशन सब उन पे दिखने लगा है। The needle is so heavy, अब वो कहती है कि वो नीडल भी उन्हें इतनी हैवी लग रही है कि वो उनसे कपड़े से बाहर नहीं आ रही। अंकल का जो वेडिंग बैंड है वो उनके हस्बैंड ने उन्हें खरीद के दिया था ऑब्वियसली, और वो आज तक उन्होंने पहना है। और वो लेडी जो है वो ये दिखाता है कि वो कितनी ज़्यादा डिपेंडेंट है अपने हस्बैंड के ऊपर, ठीक है। अगर उनको जाना होता तो वो उन्हें, नहीं बेटा ये ऑटोबायोग्राफी नहीं है, अगर उन्हें जाना होता तो वो अपने हस्बैंड को छोड़कर भी जा सकती थी, लेकिन she was dependent on her husband, वो अपने हस्बैंड को छोड़ भी नहीं सकती है, उन्हें उन्हीं के भरोसे काम रहना पड़ेगा। She is still burdened by the weight of the ring. यहाँ पर वेट का मतलब बच्चे वो एनसर्कलमेंट है। जिस तरीके से रिंग क्या होता है कि रिंग में उंगली कैद हो जाती है, ठीक है, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर आंट जेनिफर जो है वो भी कैद हो रखी है अपने हस्बैंड की प्रॉब्लम्स में कि उनकी शादी हो गई एक ऐसे आदमी से, और उसके बाद जो ऑब्लिगेशंस हैं, जो ड्यूटीज़ हैं शादी की, उन्हें वो माननी पड़ रही हैं। And she has becomes the man's property. और ऐसा मान लो कि औरतों को कमोडिटाइज कर दिया गया है कि ये तो अपने पति की अमानत नहीं, पति का सामान है, जैसा उसे हैंडल करना है वो करता रहेगा, इंसान को इंसान की तरह ट्रीट नहीं किया जाता। She has been living a demanding life due to demeaning life, which demeaning है, डिमांडिंग नहीं है, डिमांडिंग लाइफ भी कह सकते हो कि हस्बैंड जो था वो बहुत ही डिमांडिंग था और डिमीनिंग भी था कि उनकी बिल्कुल भी इज्जत नहीं करता था उनका हस्बैंड। तो वो एक काफ़ी डिमीनिंग लाइफ जी रही थी, जिसकी वजह से अपनी ओल्ड एज तक आते आते वो बहुत ज़्यादा थक चुकी थी और बहुत ज़्यादा परेशान अपने हस्बैंड से हो चुकी थी। समझ में आया? क्लियर हुआ?
When aunt is dead, her terrified hands will lie. अब इसी के अंदर बच्चे दो मीनिंग्स हैं। ये लाई वर्ड जो है ये वापस से बेटा डाइवोर्स क्यों नहीं किया? Because not everybody can take a divorce. कभी कभी फैमिलीज में ना ऐसी भी प्रॉब्लम होती है, बताती हूँ बच्चे, I clear about terrified hands, दो मिनट देना। कभी कभी बच्चे ऐसी भी प्रॉब्लम्स होती हैं कि लेडीज जो होती है उन्हें ये लगता है कि अगर हम डाइवोर्स ले लेंगे तो हमारे बच्चों की लाइफ सफर करेगी, या even they are not ready to leave that situation, maybe they are not capable of leaving that situation, maybe उनको लगता है कि यार I don't have those skills, मैं शादी करके इनसे बाहर चली भी जाऊँ तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी ज़िंदगी के अंदर, है ना। तो कई लोग बहुत अलग अलग रीजंस की वजह से नहीं जाते। एनीथिंग, डिपेंडेंसी हो सकती है, नहीं जाना हो सकता है, बच्चों का रीज़न हो सकता है, ठीक है, ब्रेव नहीं है, वो डरती है, she is not that, she does not have that much will and strength to go out from her house. बेटा अगर आंटी अंकल को किल कर देती तो आंटी अरेस्ट हो जाती। When aunt is dead, her terrified hands will lie. अब वो कहती हैं कि जब आंट जो हमारी जेनिफर हैं, जब वो मर जाएंगी, जब उनकी ऑर्डील्स भरी जिंदगी खत्म हो जाएगी, तो उनके टेरिफाइड हैंड्स जो हैं, यानी उनके स्केयर्ड हैंड्स जो हैं, will lie. अब यहाँ पर बच्चे लाई के अंदर वापस से एक पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है, वो आप लोग मुझे बताएंगे कौन सा है। बताओ कौन सा पोएटिक डिवाइस यहाँ पर यूज किया जा रहा है? लाई में कौन सा पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है? वेरी गुड अदिति, बहुत बढ़िया। यहां पर यूज हो रहा है बच्चे पन। कैसे यूज हो रहा है पन? देखो, एक तो लाए का मतलब होता है झूठ बोलना, ठीक है, झूठ, और दूसरा है पड़े रहना, दोनों मीनिंग है। अब वो कहते हैं आंट जेनिफर के मरने के बाद उनके हाथ जो है वो इस तरीके से पड़े रह जाएंगे, ठीक है। मरने के बाद भी आंट जेनिफर की जो डेड बॉडी है वो ऐसे होगी, और आंट जेनिफर के हाथ में अभी भी उन्होंने वो रिंग पहनी होगी जिसकी वजह से वो इतने ज़्यादा परेशानियां उन्होंने ज़िंदगी भर झेली हैं। और दूसरा होगा बच्चे झूठ। झूठ कैसे? क्योंकि पूरी जिंदगी डर के मारे आंट जेनिफर के हाथ इस तरीके से कांपते रहे, ठीक है, पूरी जिंदगी उनके हाथ जो है वो कांपते रहे और उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी जो है वो कंपन में डर डर के बिता दी। मरने के बाद उनके हाथ बिल्कुल ऐसे हो गए, शांत, कोई मूवमेंट ही नहीं है। तो इसे उनके हाथ जो है वो झूठ बोलेंगे कि उनमें कभी कोई मूवमेंट ही नहीं थी, मतलब उनके हाथ जो ऐसे पड़े हैं वो ये दिखाएंगे कि वो बड़ी काम है, बड़ी स्टिल है, लेकिन नहीं, उन्होंने मरते दम तक स्टिलनेस और कामनेस जिंदगी में देखी ही नहीं है। उन्होंने जिंदगी में सिर्फ परेशानियां परेशानियां और सिर्फ परेशानियां देखी हैं। अब वो कहते हैं still ringed with the ordeals she was mastered by. और यहाँ पर बच्चे एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये बहुत ज़रूरी भी है। और वो कहते हैं आज भी she is ringed, basically played.
Just like in a circus, just in a, just like, just like a circus, ठीक है। और वो कहते हैं आज भी she is ringed with the ordeals, वो कहती है आज भी वो अपनी प्रॉब्लम्स से जूझती रहेंगी that she was mastered by, जिससे वो कंट्रोल करते हैं। तो इसे अगर उनकी जिंदगी, अ, एक सर्कस थी तो वो सर्कस की जोकर थी और उनका पति उनका मास्टर था जो अपने इशारों पे अपनी बीवी को नचाया करता था। तो ये वही वाली गानी बात हो गई कि सारी उम्र में जोकर जा बनिया रहा, तेरे पीछे ज़िंदगी तरकश हो गई, विच मीन्स कि I was a joker for you in the entire life और तेरे पीछे मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो है वो बर्बाद कर दी। पर्सोनिफिकेशन कैसी है बेटे? ठीक है, that she was mastered by, right, कि उनकी पूरी ज़िंदगी जो है वो किस चीज़ के अंदर बीत गई। उनके हस्बैंड अगर एक रिंग मास्टर थे तो वो उनकी, आप कह सकते हो कि उनके अंडर काम करने वाले थे, जिनको वो अपने विम्स एंड विशेस पे चलाते थे, अपनी मर्जी पे उनको चलाते थे, अपने मर्जी का बिहेवियर करते थे। अब वो कहती है उनके मरने के बाद भी the tigers in the panel that she made, वो टाइगर्स जो उन्होंने अपने पैनल पे बनाए थे, यस यहाँ पर भी बच्चे रिंग्ड पन में यूज किया जा सकता है, एब्सोल्युटली किया जा सकता है, बट दूसरा मीनिंग क्या निकालोगे बताओ? यस आ सकता है, यस आ सकता है, रिंग्ड में आ सकता है। एक तो आ सकता है कि रिंग का मतलब हो गया कि द कैप्चर्ड, ठीक है, यहाँ पर वेरी गुड बच्चे, रिंग्ड में दो चीजों में आ सकता है, एक तो इसके अंदर सर्कस वाला एग्जाम्पल डाल सकते हो आप लोग, और दूसरा एग्जाम्पल आप लोग इसके अंदर डाल सकते हो कैप्चर्ड बाय द रिंग, मतलब उनकी जो फिंगर है वो अभी भी कैप्चर्ड अंडर द रिंग ही है, अभी भी जो उंगलियाँ हैं वो रिंग के अंदर ही उनकी कैप्चर्ड है, ठीक है। अब वो कहते हैं उनके मरने के बाद जो टाइगर्स हैं in the panel she made will go on prancing proud and unafraid. वो कहते हैं उनके मरने के बाद जो उनके टाइगर्स हैं वो तो मर गई, लेकिन उनके टाइगर्स जो हैं बच्चे वो आज भी रह गए, वो टाइगर्स अभी भी वैसे के वैसे हैं। और दो चीजें यहाँ पर हो सकती हैं बच्चे, maybe they are a symbol of her, symbol of her struggle, वो अपनी स्ट्रगल का एक सिंबल पीछे छोड़कर जा रही है। लेकिन मैंने लास्ट ईयर भी एग्जाम्पल दिया था और बच्चे इस बार भी मैं एक एग्जाम्पल आप लोगों को देना जा रही हूँ कि अगर मैं स्टोरी को थोड़ा सा ट्विस्ट कर दूँ और मैं स्टोरी में एक थोड़ा सा ट्विस्ट ले आऊँ, और अगर मैं ये कहूँ कि मेरी स्टोरी में जो टाइगर यूज किया गया है, मेरी स्टोरी में जो टाइगर वर्ड यूज किया गया है ये मैन को डिपिक्ट करता है, तो क्या ये चीज़ सही होगी? मैंने लास्ट ईयर भी बताया था और ये सही था, मतलब मेरे हिसाब से। आप लोग बताओ एक ऑल्टरनेटिव आइडिया अगर हम लगाएँ। बेटा हैंड्स तो वैसे ही है ना, हैंड्स विल लाई, हाथ तो झूठ, हाथ झूठ नहीं बोल सकते। हाँ यस ठीक है, यस हो सकता है पर्सोनिफिकेशन भी।
ये आप लोगों को लगता है, देखो क्योंकि टाइगर कैसा है, स्ट्रॉन्ग है, आदमी कैसा है, स्ट्रॉन्ग है। टाइगर फियरलेस है, आदमी कैसा है, फियरलेस है। टाइगर किसी को भी मार के खा सकता है, आदमी किसी की भी जिंदगी बर्बाद कर सकता है, है ना। और यहाँ पर वो लास्ट में क्या कहते हैं कि tigers in the panel she made will go on prancing proud and unafraid. यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि आंट जेनिफर और आंट जेनिफर जैसी बहुत सारी औरतों ने अपनी जिंदगी गंवा दी, लेकिन टाइगर्स जैसे आदमी जो हैं वो हमेशा रहेंगे। Basically no change in society, इसे सोसाइटी के अंदर कोई बदलाव नहीं आया। आंट जेनिफर जैसी हज़ारों औरतें आएंगी और हज़ारों औरतें मर जाएंगी, लेकिन सोसाइटी के अंदर बच्चे कोई भी जो है चेंज हमने नहीं देखा, ठीक है। तो this could be one of the examples of it, but I am not a feminist. I would not say I am a feminist because I am not that कट्टर, I am not extremist in any of the ideologies. तो but this is something I am teaching purely out of educational purpose and nothing else. तो एक बार मुझे बताओ कि यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया, ठीक है। तो आप लोग चाहो तो पेपर में टाइगर को मैन से भी कंपेयर करके आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कतई तुम्हारे नंबर नहीं काटेगा। एक second, there is a thing that is being continuously asked. ठीक है, एक और एक बच्चा poetic device पूछ रहा था, मैं कंफर्म ही करना चाह रही थी। तो बच्चे एक poetic device होता है, टेरिफाइड हैंड्स में वो यूज किया जा रहा है। एक चॉइस थी कि टेरिफाइड हैंड्स जो है वो ट्रांसफर्ड एपिथेट है, ठीक है, वो ट्रांसफर्ड एपिथेट है कि भैया एक छोटी चीज, एक एडजेक्टिव यूज कर रहा है पूरे हैंड्स को दिखाने के लिए, या फिर एक poetic device होता है बच्चे सिनेकडकी। मेरी स्पेलिंग ठीक है? नहीं, सी एच नहीं है, सी ही है, ठीक है, सिनेकडकी। ये दूसरा poetic device होता है, सिनेकडोकी भी बोलते हैं, सिनेकडकी भी बोलते हैं। मैं सिनेक डोचे या सिनेक डोची मत बोलना इसको, सिनेकडकी होता है बच्चे ये। तो बच्चे सिनेकडकी का मतलब होता है जब आप एक छोटे अक्षर से, ठीक है, जब आप छोटी सी बात से बड़ा मीनिंग बता देते हो। तो यहाँ पर बच्चे टेरिफाइड हैंड जो है मैं ट्रांसफर्ड एपिथेट के साथ नहीं जाऊंगी, क्योंकि ट्रांसफर्ड एपिथेट जो होता है ना वो सिचुएशनल मीनिंग के ऊपर होता है, ठीक है, सिचुएशन के ऊपर बताने के लिए भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर नहीं बच्चे डोपास में भी ट्रांसफर्ड एपिथेट नहीं लग रहा। ट्रांसफर्ड एपिथेट होता है कोई बड़ी चीज को दिखाने के लिए, वो कोल्ड सी जो है वो कोल्ड ह्यूमन बींग्स का नेचर दिखाता है सबका। लेकिन यहाँ बच्चे सिनेकडकी यूज किया जा रहा है कि छोटी सी बात से आपने बड़ा मीनिंग बता दिया, तो ट्रांसफर्ड एपिथेट नहीं लगेगा यहाँ पर, इसमें सिनेकडकी लगाया जाएगा बिकॉज आपने एक छोटी बात से बड़ा मीनिंग दिखाया। ये टेरिफाइड हैंड्स जो है ये उनका ओवरऑल फियर को शो करता है, तो इसीलिए बच्चे यहाँ जो poetic device यूज किया गया है वो ट्रांसफर्ड एपिथेट नहीं है, वो सिनेकडकी है। क्लियर हुआ? और यहाँ पर आकर बच्चे तीन poems हम लोग खत्म कर चुके हैं और दो poems आप लोगों की और बची हैं। तो मैं आप लोगों को पहले इसके क्वेश्चंस करा रही हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को आगे लेके बढ़ूंगी।
बताओ। The beautiful and lifelike tigers on the panel shows Aunt Jennifer's hatred for life, hatred for men, creativity या suffering. अब बच्चे अगर आप सिर्फ पैनल पे टाइगर्स की बात करते हो, नहीं नहीं सफरिंग नहीं आएगा। अगर आप सिर्फ टाइगर पे बने लाइफ लाइक टाइगर्स, देखो उन्होंने पहले ही आपको हिंट दे दिया लाइफ लाइक टाइगर्स, जिंदा टाइगर्स जैसे लग रहे हैं वो, ठीक है, वो उन्हें रियल टाइगर्स जैसी हिंट, वो क्वेश्चन में ही हिंट है, तो आप लोग क्रिएटिविटी के साथ जाओगे, ऑप्शन सी में जाना, डी नहीं होगा। अगला देखो, the poem Aunt Jennifer's Tiger uses wedding bands, tigers and terrified hands as symbols, poetic devices as alliteration या मेटाफर। बताओ, poetic devices नहीं है बे, सिंबल्स हैं ऑफ मेल ऑपरेशन। ये मेल ऑपरेशन इन सोसाइटी को शो करते हैं बच्चे। ऑप्शन ए आपके क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला सवाल देखिए, ये वाला, What do Aunt Jennifer's fluttering hand through her wool in the second stanza tell us? What do Aunt Jennifer's fluttering hands through her wool in the second stanza tell us? बढ़िया, कि उनकी फ्रीडम जा चुकी है और अब वो अपने मैरिटल रिस्ट्रेंट्स की वजह से बहुत ज्यादा परेशान हैं। ये बताओ, What issues does the poem Aunt Jennifer's Tigers address? ऐसे क्या-क्या इश्यूज हैं जो आंट जेनिफर की poem इस poem में एड्रेस करती है? What are the constraints that Aunt Jennifer's Tigers, Aunt Jennifer's Tigers show in the poem? Constraint of women, constraint of a married life of a woman experiences, constraint of a woman as a poet. बिल्कुल ठीक है भैया कि एक मैरिड एक्सपीरियंस के बाद औरतें क्या-क्या परेशानी झेलती हैं। You never know, your husband could be any kind of a man जो डोमेस्टिक वायलेंस में बिलीव रखता हो, मारता पीटता हो।
ये बताओ, What does the image massive weight of the wedding band mean? What does the image massive weight of a wedding band mean? Fatty structure of uncle, fatty body of auntie, heavy body of tiger. अबे यार क्या ऑप्शन दिए। ये लास्ट क्वेश्चन है इस टॉपिक का, उसके बाद आप लोगों को ब्रेक दे रही हूँ मैं, पाँच मिनट, पा-, नहीं दस मिनट का दे दूंगी, दस से पंद्रह, पंद्रह मिनट का ब्रेक देते हैं तो ये खत्म हो जाएंगी poem, साढ़े आठ तक खत्म हो जाएगा lecture. Massive weight of wedding band, बिल्कुल ठीक बच्चे कि wedding bond of hard married life, कि किस तरीके से एक इंसान अपनी शादी के बाद क्या-क्या परेशानियों का सामना करता है, ऑप्शन नंबर ए। अब इसी के साथ बच्चे आप लोगों को मैं देना चाह रही हूँ एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक की उम्मीदें मैं आप लोगों की खरी उतरूंगी इस बार, बिकॉज टॉपिक्स दो बचे हैं, बहुत टाइम से हमारा लेक्चर खत्म हो जाएगा। बेटा कतई सिग्मा नहीं था उसका हस्बैंड, एक नंबर का बिल्कुल ही थर्ड क्लास आदमी था। ठीक है, दे दूं ब्रेक, पंद्रह मिनट का ब्रेक दे दूं। डेनिजन्स का मतलब बच्चे इनहेबिटेंट्स रहने वाले। ठीक है, पंद्रह मिनट का ब्रेक सफिशिएंट है, आई बिलीव सो। पंद्रह मिनट का ब्रेक आप लोगों के लिए आई होप सफिशिएंट रहेगा। ठीक है, पंद्रह मिनट में वापस मिलते हैं, पौने नौ तक क्लास खत्म हो जाएगी बहुत प्यार से। साढ़े सात मिलेंगे, एक घंटा, दो poems, क्लास डन। फोर्टी मिनट्स लेगी एंड वो, अ, क्या नाम है, थिंग ऑफ ब्यूटी, फोर्टी मिनट्स लेके दूसरी poem, अस्सी मिनट की क्लास बच रही है और वो ख़त्म करेंगे और छुट्टी देंगे। चलिए आप लोग जाएंगे, पंद्रह मिनट का ब्रेक एंजॉय करेंगे और वापस आ जाएंगे, और मैं आप लोगों को मिलूंगी पंद्रह मिनट बाद। तब तक खाएं पिएं, मैगी वैगी खाएं, एंजॉय करें। Bye bye.
Hello hello <clears throat> yes, तो since I my voice is back, I will be back in a minute. मुझे एक मिनट और चाहिए, तो एक मिनट में मैं वापस आती हूँ। तब तक आप लोग सारे वापस इकट्ठे हो जाओ, फिर अपन लोग बातें बातें करते हैं। Okay, will be back in a minute.
हाँ बच्चे निकोला टेस्ला लिख सकते हो, लिख दो लिख दो। मेन की जगह पे आंट जेनिफर्स हस्बैंड लिख दोगे चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लिख सकते हो। चलो करें कंटिन्यू हमारी क्लास को। क्या क्या स्नैक्स खाया तुम लोगों ने? आई हैड मैगी। आप लोगों ने क्या क्या खाया? ऐसे खानी चाहिए नहीं मैगी, नुकसान करती है, बट मुझे तो करती ही है, बट कोई नहीं बेटा। और एक घंटा चलेगा, एक घंटा, एक घंटा दस minute, that is the duration of the lecture, फिर ख़त्म हो जाएगा। करें शुरू करें? अरे वाह, दाल भात पूड़ी रेडिश नथिंग मोमो। मन तो बहुत करता है मोमोज खाने का, लेकिन अब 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 शरीर नहीं रहा मोमोज वाला मेरा, मैंने छोड़ दिया। आलू मटर मेरे को तो बहुत अच्छे लगते हैं आलू मटर। चलो, जिसने पानी पी के काम चलाया बहुत अच्छी बात है, जिसने चाय पी और भी अच्छी बात है। चलो बेटा, रिस्ट्रेंट करने का मतलब होता है to stop somebody. Marriage restraint, problems in marriage, रुकावटें, रिस्ट्रेंट इज रुकावटें, वही ना, that's the problem with me. चलो खा लिया, पेट पूजा हो गई। एक कहावत है हिंदी में, पहले पेट पूजा फिर काम दूजा। तो भैया पहले कर ली पेट पूजा, अब पढ़ लो अब, क्योंकि हमारा पढ़ाई हमारा काम दूजा है। चलिए तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारे नेक्स्ट poem को बिना किसी देर और बिना किसी रुकावट के। And the next poem that we are going to do is the is called the thing of beauty. कर लो स्टार्ट, अभी स्टार्ट ही किया बस, क्या मैं कह रही हूँ ना, मैं भूल जाती हूँ। चलिए हाँ चलिए करें स्टार्ट करें।
चलिए आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं the next poem that's called the thing of beauty, the second last poem of the day. इसके बाद बच्चे we'll go with the last poem that is the roadside stand by Robert Frost. बच्चे अब हम लोगों ने करनी है thing of beauty by John Keats. Thing of beauty बच्चे बेसिकली एक ऐसी poem है, now I would consider thing of beauty to be such a poem जिसके अंदर हम लोग बात करते हैं ऑफ एस्थेटिक ब्यूटी। ठीक है, we'll talk about the aesthetic beauty of the nature. किसकी बात करेंगे? Aesthetic beauty of the nature की बात बच्चे इस poem में हम लोग करने वाले हैं। Now what do you mean by बच्चे aesthetic, uh, beauty of the nature? तो बच्चे aesthetic beauty of the nature का मतलब सिंपल टर्म्स में अगर समझाया जाए तो ये है कि दुनिया में भगवान ने हमारे देखने के लिए और हमें अच्छा महसूस कराने के लिए ऐसी बहुत सारी सुंदर सुंदर चीज़ें बनाई हैं जिनको देखकर हमारे मन में एक हंसी आ जाती है, जिनको देखकर हमारे मन में कुछ अच्छी फीलिंग्स आ जाती हैं। अब वो बेसिकली ये बताना चाहते हैं कि दुनिया में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपका मूड ख़राब करती हैं, but on the other hand अगर आप देखेंगे सारी की सारी नेचुरल चीज़ों को, अगर आप देखेंगे वो सारी चीज़ों को जो नेचर ने हमें दी हैं, तो वी विल रियलाइज़ कि everything that God has given us is a thing of beauty. और वही है ना कि beauty lies in the eyes of beholder, सुंदरता देखने की आंखों, देखने वाले की आंखों में है। बिल्कुल वही बात है कि अगर आप किसी चीज़ को थिंग ऑफ ब्यूटी मानते हो तभी वो चीज़ आपको थिंग ऑफ ब्यूटी के रूप में एहसास होगी। ठीक है, चलो अब आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारी poem को जिसका नाम है thing of beauty by John Keats. तो बच्चे poem के अंदर जॉन कीट्स जो हैं वो थिंग ऑफ ब्यूटी के बारे में बताते हैं, लेकिन थिंग ऑफ ब्यूटी को स्टार्ट करने से पहले बच्चे मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता देना चाहती हूँ। आप लोग दो सेकंड के लिए एक एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज का मतलब ये नहीं कि डंबल वंबल उठाने हैं, सपाटे मारने हैं, नहीं। एक्सरसाइज का मतलब एक मेंटल एक्सरसाइज करते हैं। सब लोग अपनी आंखें बंद कर लो, ठीक है, just for a minute listen to me, close your eyes. तो first of all take two और थ्री डीप ब्रेथ, ठीक है, लंबी लंबी सांसें लो, calm yourself down. Once you have taken two और थ्री लॉन्ग ब्रेथ्स, उसके बाद start to think of a scenario जहां पर you have mountains all around you. ठीक है, एक ऐसा सिनेरियो इमेजिन करने लगो जहां पर आपके हर आस-पास, दोनों तरफ, इधर उधर आसपास सब जगह पर आपके पास बच्चे क्या है, आपके पास है माउंटेन्स ही माउंटेन्स। ठीक है, दूर दूर तक हरियाली ही हरियाली, सुंदरता ही सुंदरता। You are able to see beautiful mountains around you.
एंड माउंटेन्स में से इमेजिन करो दूर कहीं आपको कोई झरना बहता हुआ दिख रहा है, सुबह सुबह का मौसम है, ठंडी ठंडी हवा लग रही है, तो क्या होगा, कैसे सोचोगे? जब सोचोगे ये इमेजिनेशन जब करोगे इस सिनेरियो की, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा महसूस होने लगेगा। आप लोगों को ये लगने लगेगा कि वाह यार, ये इस जगह के बारे में सोचकर ही कितना मज़ा आ रहा है, जाकर तो कितना मज़ा आएगा। तो बेसिकली भगवान ने बच्चे जो भी चीज़ें हमारे आसपास बनाई हैं वो इसलिए बनाई हैं कि ये सब चीज़ें हमारे आसपास एक थिंग ऑफ ब्यूटी का काम करती हैं। ठीक है, कि भगवान ने हमारे आसपास जो भी चीज़ें बनाई हैं वो सब क्या है बच्चे, वो सब थिंग ऑफ ब्यूटी है। अब थिंग ऑफ ब्यूटी बच्चे कुछ भी हो सकता है, आपके लिए कोई इंसान हो सकता है, आपके लिए बारिश हो सकती है, आपके लिए रोशनी हो सकती है, आपके लिए पैसा हो सकता है, आपके लिए कुछ भी चीज़ बच्चे जो है वो थिंग ऑफ ब्यूटी हो सकती है। Anything can be a thing of beauty for you, right. तो बच्चे वो कहते हैं a thing of beauty is a joy forever. तो पोएट बताते हैं कि कोई भी चीज़ जो थिंग ऑफ ब्यूटी है ना, वो एक एवरग्रीन जॉय देती है आपको। वो क्या करती है बच्चे, वो आपको एक एटर्नल, ओए होए होए क्या ले लिया ये मैंने, वो आपको एक एटर्नल जॉय देती है। क्या देती है वो आपको? एक एटर्नल जॉय देती है, वो आपको एक नेवर एंडिंग प्लेजर देती है, नेवर एंडिंग हैप्पीनेस देती है। इट्स लवलीनेस इंक्रीजेज। और वो कहते हैं आप किसी भी चीज़ को जब थिंग ऑफ ब्यूटी मानते हो तो जो उसकी लवलीनेस है, उस चीज़ से जो आपकी अट्रैक्शन है, उस चीज़ से जो आपका प्यार है, वो कभी कम नहीं होता, वो और बढ़ता जाता है। ठीक है, तो वो कहते हैं वो क्या होता है, वो और ज़्यादा बढ़ता जाता है, वो चीज़ जो है वो कम नहीं होती। यानी फॉर एग्जाम्पल आप इमेजिन कर लो कि आपको बारिश अच्छी लगती है, आपका मूड खराब है और उतने में ही आप देखते हो बाहर बारिश होने लगी, तो जैसे ही आपने देखा कि बच्चे बारिश होने लगी, आपका जो मूड है वो खुश हो जाता है कि वाह यार फाइनली बारिश आ गई। तो बच्चे थिंग ऑफ ब्यूटी एक ऐसी चीज़ है आपके लिए, वो कुछ भी हो सकती है, वो कोई इंसान भी हो सकता है, कोई चीज़ भी हो सकती है, ना नेचर की कुछ भी चीज़ हो सकती है, लेकिन पोएट यहाँ पे नेचर की बात करते हैं। वो बताते हैं thing of beauty is a joy forever. वो कहते हैं कोई भी चीज़ जो आपके लिए सुंदर है, किसी भी चीज़ जिसको आप थिंग ऑफ ब्यूटी मानते हो, वो आपके लिए जॉय रहेगी हमेशा, वो हमेशा आपको खुशी देगी। It will always be a source of joy for you. Its loveliness increases. जब भी आप उस चीज़ को देखोगे उसके लिए लवलीनेस आपके मन में हमेशा इंक्रीज करेगी। It will never pass into nothingness. He says उसकी जो लवलीनेस है वो कभी भी नथिंगनेस में नहीं जाएगी, वो कभी भी वॉइड में नहीं जाएगी, वो कभी भी अननोटिस्ड नहीं जाएगी। He says thing of beauty चीज़ ही ऐसी है कि आप जाने अनजाने में भी उसको अननोटिस नहीं कर सकते।
वो रैंडमली आपके आगे से निकल गई, ऐसा नहीं हो सकता। कहीं ना कहीं बच्चे its loveliness is going to be there, उस चीज़ की लवलीनेस हमेशा रहेगी। अब यहाँ पर अब वो कहते हैं, अब उसके बाद वो एग्जाम्पल्स देने शुरू करते हैं कि थिंग ऑफ ब्यूटी कैसे हमें मदद करती है। वो कहते हैं but will keep a bower quiet for us. अब वो कहते हैं ये चीज़ क्या करेगी, थिंग ऑफ ब्यूटी क्या करेगी, वो आपके लिए बच्चे एक बावर बनाकर रखेगी, वो आपके लिए एक शेड बनाकर रखेगी। तो इसे थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है, थिंग ऑफ ब्यूटी एक शेड है आपकी ज़िंदगी में जो आपको आपकी ज़िंदगियों की परेशानियों से बचा कर रखेगा। और यहाँ पर बच्चे जब वो बात करते हैं तो वो इनडायरेक्टली आपकी ट्रीज को रेफर करते हैं, ठीक है। वो क्या करते हैं, वो इनडायरेक्टली ट्रीज को रेफर करते हैं और वो कहते हैं ट्रीज भी क्या है, ट्रीज भी हमारे लिए एक थिंग ऑफ ब्यूटी है, ठीक है। ऑल द ट्रीज क्या है, हमारे आसपास जो ट्रीज हैं बच्चे वो क्या है, वो भी हमारे लिए एक थिंग ऑफ ब्यूटी है। कैसे? क्योंकि पहली बात तो ट्रीज हमें क्या देती हैं बच्चे, शेड देती हैं। एक इंसान जो तपते हुए मौसम में रेगिस्तान में चलता हुआ जा रहा है, उसको एक ठंडे पेड़ की छाँव मिल जाए, पेड़ की ठंडी छाँव मिल जाए तो उसका मूड कैसे अच्छा हो जाएगा। तो जब उस पेड़ को वो देखेगा तो वो उसके लिए थिंग ऑफ ब्यूटी है, जो हमेशा उसके लिए एक जॉय फॉर एवर रहेगा। इसकी लवलीनेस कभी भी कम नहीं होगी और वो हमें उसकी आंखों के सामने से ऐसे ही कभी भी ओझल नहीं होगा। तो he says it will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams. He says, और अगर आपको कोई थिंग ऑफ ब्यूटी अच्छी लगती है तो ये है इफेक्ट ऑफ that thing. जब आपको वो चीज़ अच्छी लगती है तो उस चीज़ का असर आप पर ये होता है कि आपकी नींद में सपने बड़े अच्छे होते हैं, आपकी हेल्थ अच्छी रहती है and it gives you quiet breathing, क्योंकि you are काम विद इन, क्योंकि आप अपने मन से इतने ज़्यादा शांत होते हैं कि आपको किसी और चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं होती। तो इसे थिंग ऑफ ब्यूटी एक ऐसी चीज़ है जो कभी भी आपकी आंखों से ओझल नहीं होगी, और थिंग ऑफ ब्यूटी एक पेड़ की तरह है जो हमेशा आपके सर के ऊपर एक शेड बनाकर रखेगा और वो शेड बच्चे आपका मूड अच्छा कर सकता है। और यहाँ पर बच्चे पोएटिक डिवाइस आप लोग बताएंगे कहाँ पर कौन सा यूज हो रहा है। There is a poetic device being used here and you guys have to tell me where is the poetic device and what is the line. Metaphor use हो रहा है बावर क्वाइट फॉर अस में, ठीक है। तो पोएट कहते हैं कि ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट हमेशा एक सोर्स ऑफ जॉय है, उसकी ब्यूटी हमेशा इंक्रीज करती है जब भी आप उसको देखते हो।
वो कभी भी ऐसे वैक्यूम में नहीं जाएगी, यानी कभी भी वो ख़त्म नहीं हो सकती। थिंग ऑफ ब्यूटी बच्चे इमॉर्टल है, नश्वर है, आप उसे अंत नहीं कर सकते। ये हमें एक पीसफुल शेल्टर देती है और स्लीप देती है, जिससे इंसान कंफर्टेबल हो जाता है और बहुत अच्छे सपने भी। बिसाइड्स एक ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट जो है वो हमें अच्छी हेल्थ देता है, पीस ऑफ माइंड देता है और हमें हमारे टर्मोइल्स से, बेसिकली हमारी बाधाओं से, हमारी प्रॉब्लम्स से हम लोगों को दूर रखता है। ठीक है, ये क्या करता है, ये हमें हमारी परेशानियों से दूर रखता है। बच्चे बावर का मतलब होता है shade. Clear? Therefore on every morrow, तो इसे इसीलिए हर सुबह हम लोग क्या करते हैं, तो इसे इसीलिए हर सुबह हम लोग क्या करते हैं, मोरो मतलब मॉर्निंग, इसे इसी तरीके से हर सुबह वी आर रीदिंग। रीदिंग का मतलब होता है बच्चे बेसिकली बाइंड करना। तो इसे इसीलिए हर सुबह हम लोग बाइंड करते हैं एक फ्लावरी बैंड को। हम लोग फूलों को यूज़ करते हैं एक माला पिरोने के लिए, हम फूलों को यूज़ करके एक माला बनाते हैं that bind us to the earth. He says और ये फूल जो हैं ये हमें धरती से बांधते हैं। ये कैसे बांधते हैं ध्यान से सुनना। आप मार्केट गए और आपने फ्लावर्स परचेज करे, ठीक है, आप मार्केट गए और आपने फ्लावर्स परचेज करे। अब उन फ्लावर्स को आप लोग यूज़ करोगे गार्लैंड बनाने के लिए। क्या करोगे? गार्लैंड बनाने के लिए, माला बनाने के लिए आप उन फूलों का इस्तेमाल करोगे। वो गार्लैंड जो है उसके बाद आप अपने गॉड को वो गार्लैंड पहना दोगे, ठीक है। तो ये किसने किया? ये ह्यूमन एक्शन था कि आपने क्या किया, अच्छा ह्यूमन एक्शन, यहाँ ह्यूमन ही रखते हैं। तो हमने गार्लैंड खरीदा और हमने उसे अपने भगवान जी पे चढ़ा दिया। तो ये ह्यूमन बींग्स ने ये काम किया। अब अगर देखा जाए, अब बच्चे अगर देखा जाए ध्यान से, तो ये जो फ्लावर्स थे, ये फ्लावर्स कहाँ से आए? ये फ्लावर्स हमें अर्थ से मिले, सॉइल से मिले, है ना। ये फ्लावर्स कहाँ से आए? ये अर्थ से आए। तो बच्चे ये जो फ्लावर्स का हमने गार्लैंड बनाया, ये जो फूलों की माला हमने बनाई, ये किसने बनाई? इंसानों ने बनाई। फूल कहाँ से आए? अर्थ से आए। तो दोनों के बीच में कॉमन लिंक कौन है? यहाँ पर वो कहते हैं बेटा वो दोनों के बीच के अंदर कौन लिंक है यहाँ पर, who is the link here? बच्चे flowers is the link here. तो इसे हमारे फ्लावर्स जो हैं वो यहाँ पर हमारे लिंक हैं, they are the common link between nature and humans. He says ये है थिंग ऑफ ब्यूटी कि हम लोग नेचर की दी हुई चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने लिए कितनी सुंदर सुंदर चीज़ें जो हैं बना लेते हैं। तो इसी इस तरीके से एक फ्लावरी बैंड जो है वो हम लोगों को क्या करता है, वो हमें धरती से जोड़ता है, वो हमें वर्ल्ड से जोड़ता है। अब वो कहते हैं, अब यहाँ से दूसरी लाइन शुरू हो जाती है। वो कहते हैं स्पाइट, बच्चे यहाँ पर इंस्पाइट लगना चाहिए था। वो कहते हैं इंस्पाइट, वैसे मतलब इंस्पाइट वर्ड होना चाहिए था, लेकिन poem में भी स्पाइट ही लिखा है, तो वैसे वर्ड है इंस्पाइट पूरा। In spite of despondence he says, भले ही सैडनेस के बाद, दुनिया में अच्छाइयाँ हैं तो दुनिया में बुराइयाँ भी हैं, दुनिया में बुरी चीज़ें भी हैं, दुनिया में सैडनेस भी है।
तो इसे despite of in spite of despondence, कर रही हूँ भाई, कर रही हूँ, wait a second, two seconds. तो it says in spite of despondence, this is despite that sadness of the inhuman dearth. He says इंसान के नेचर की डर्थ की वजह से, बेसिकली लैक ऑफ समथिंग, ठीक है। तो he says क्योंकि इंसान जो है वो अच्छाई लैक करता है, since the person lacks goodness, तो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि इंसान के नेगेटिव नेचर की वजह से हमारा जो मूड होता है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है, ठीक है। ऑफ नोबल नेचर्स, किस वजह से होता है? नोबल नेचर्स की वजह से होता है। तो इसे कभी-कभी वो लोग जो अपने आप को बहुत ज़्यादा अच्छे दिखाते हैं वो एक्चुअली में बहुत ज़्यादा हिपोक्रेट होते हैं। They are, they call themselves noble men of noble natures, but they are not at all noble in any cost. ठीक है। He says, despite the despondence of inhuman dearth, of noble natures, of the gloomy days. He says, या फिर आपको वो लोग जो अच्छे लगते हैं उनकी वजह से आपका मूड खराब हो जाए कि उन्होंने कुछ गलत कर दिया आप लोगों के साथ, वो जो दिखाते हैं कि वो बहुत अच्छे हैं लेकिन वो दोगले लोग हैं, ठीक है। Of the gloomy days, he says, या फिर उन सैड दिनों में जब आपका मूड बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, जब आपको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, he says उन दिनों के लिए भी of all the unhealthy and over darkened ways, he says basically all the corruption and the negative, या दुनिया में all the negative things in the world, he says जो भी चीजें दुनिया के अंदर नेगेटिव हैं, he says इन सब चीजों के बावजूद भी made for our searching, yes. अब वो कहते हैं कि दुनिया में बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो कभी-कभी इंसान के मूड को बहुत ज़्यादा ख़राब कर देती हैं, जो उनके मूड को बिल्कुल बर्बाद कर देती हैं, ठीक है, एकदम से वक्त, हालात, माला सब कुछ बदल देते हैं। तो इसे ऐसे हालातों में भी भगवान ने कुछ ना कुछ बनाया होता है हमारे लिए ऐसा जिससे हमारा मूड हो जाता है अच्छा। तो इसे is made for our searching, एक लाइन आगे करा देती हूँ, made for our searching, yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall. He says, yes, ऐसे ही दिनों के लिए जिन दिन हम लोगों का मूड खराब होता है, जिस दिन मुझे लगता है भाई मैं तो टूट गया, he says इन सब चीज़ों के बावजूद भी some shape of beauty, किसी ना किसी रूप में ब्यूटी जो है it moves away the pall, वो हमारी ज़िंदगी से जो सैडनेस है, जो एक डार्क क्लाउड ऑफ समथिंग है, बेसिकली आप कह सकते हो कि सैडनेस का जो सैडनेस और डार्कनेस हमारी ज़िंदगी से उस डार्कनेस को मिटाने का काम करती है। तो इसे कुछ भी हो जाए, भगवान ने किसी ना किसी फॉर्म में हमारे लिए कुछ ना कुछ थिंग ऑफ ब्यूटी जो है वो बनाई है। अब वो कहते हैं, यहाँ से लाइन को पढ़ते हैं, The poet draws a conclusion that since a beautiful thing gives us eternal happiness, हर मॉर्निंग हम लोग हमारा लिंक रिन्यू करते हैं नेचर के साथ जब हम लोग एक फ्लावरी बैंड वीव करते हैं अपने फ़ायदे के लिए। ये जो रीत है बच्चे, बेसिकली जो गार्लैंड है फ्लावर्स का, ये हमारे नेचर के साथ बॉन्ड को कांस्टेंट और अनब्रोकन रखता है। ये हमें नेगेटिविटी से बचाता है, जो डिजेक्शन बेसिकली किसी भी चीज़ के डिप्रेशन से, डिसअपॉइंटमेंट से, अनसर्टेनिटी से आती है। ये हमें हमारी लो स्पिरिट्स, बेसिकली हमारे ख़राब मूड से, हमारे लॉस ऑफ होप से या pain by cause by by the absence of a human value around us, उन सब चीज़ों से हमें ओवरकम करने में हेल्प करता है। तो थिंग ऑफ ब्यूटी बेसिकली यहाँ पर वो कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है थिंग ऑफ ब्यूटी कोई चीज़ ही हो, may be thing of beauty कोई नेचर की पार्ट भी हो सकती है, किसी के इंसान का भी कुछ हो सकता है जो उसको मूड अच्छा करने में उसकी हेल्प करता है। तो बच्चे फ्लावरी बैंड में हम लोगों ने मेटाफर लिख लिया था। यहाँ पर बच्चे नोबल नेचर्स के अंदर एक और पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है, and you guys have to tell me which one. Noble natures में बच्चे कौन सा पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है? ऑफ में दो यूज हो रहे हैं, वेरी गुड। यहाँ पर ऑफ में एनाफोरा लग रहा है। नोबल नेचर्स में कौन सा पोएटिक डिवाइस है? बढ़िया। नोबल नेचर्स के अंदर बच्चे जो पोएटिक डिवाइस यूज किया गया है वो कौन सा है? वो है एलिट्रेशन। ठीक है, नोबल नेचर्स में वी हैव यूज्ड एलिट्रेशन। अब वो कहते हैं yes in spite of all, इन सब चीज़ों के बावजूद कुछ ना कुछ भगवान ने ऐसा बनाया है जिससे आपका मूड जो है वो अच्छा हो जाएगा। फ्रॉम आर डार्क स्पिरिट्स, ठीक है, हमारे जो, हमारा जो खराब मूड है उसमें से कुछ ना कुछ थिंग ऑफ ब्यूटी जो है वो it will move away the pall, वो जो मुसीबत के बादल है वो छट जाएँगे। अब वो कहते हैं such is the sun and the moon, he says, और यही काम है आपके सूरज का और मून का। ये बेचा हमारे नेचुरल डायरेक्शन गिवर्स तो हैं ही। He says ये क्या है? ये आपके नेचुरल डायरेक्शन गिवर्स हैं जो भगवान ने ही आप लोगों को दिए हैं। कहते हैं ना कि एक अंधेरी रात के बाद एक सुनहरी सुबह आती है, तो इसे आप लोगों को भगवान ने नेचुरल डायरेक्शन गिवर्स दिए हैं, आपको एक अंधेरी रात के बाद रोशनी का सहारा दिया है सन के थ्रू, और रात को अंधेरे में चलने का सहारा दिया है भगवान ने आपको मून के थ्रू। तो इसे ये भी आपके लिए थिंग ऑफ ब्यूटी है। Now they are the natural direction givers and he says these are also the thing of beauty. Trees old and young, वो कहते हैं ट्रीज पुराने हो या न्यू हो, sprouting a shady boon. He says irrespective पेड़ नया है या पुराना, it sprouts a shady boon, basically it gives in abundance. वो आपको खुले में बहुत ज़्यादा क्या देता है, वो आपको शेडी बून देता है, वो आपको शेड का वरदान देता है। वो कहते हैं कि वो क्या करता है, वो आपको शेड का वरदान देता है और आपको वो जो शेड है बच्चे वो एक वरदान के फॉर्म में मिलती है। और यहाँ पर बच्चे ओल्ड एंड यंग के अंदर एक पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है, वो आप लोग मुझे बताएंगे कौन सा है, ठीक है। और वो कहते हैं ये क्या करता है, ये हमें वरदान देता है कि हमारा मूड जो है वो अच्छा रहे। ही सेज because वही वाली बात है कि आपको जिंदा रहने के लिए भी हवा चाहिए, हवा के लिए आपको पेड़ चाहिए। For simple sheep and such are daffodils. अब यहाँ पर बच्चे वो बात करते हैं फॉर सिंपल शीप एंड यहाँ पर बच्चे आप लोग रेफर करेंगे, ध्यान रखेंगे यहाँ पर उन्होंने बिब्लिकल रेफरेंस दी है, ठीक है। जॉन कीट्स ने यहाँ पर बिब्लिकल रेफरेंस दी है। Now what do you mean by biblical reference? बेटा एंटीथेसिस नहीं है वहाँ। ओल्ड एंड यंग में यहाँ पर जो पोएटिक डिवाइस यूज किया जा रहा है ना वो ऑक्सीमोरॉन है। अच्छा, ऑक्सीमोरॉन मैंने आप लोगों को बताया था, जब आप ऑपोजिट चीज़ों को साथ में लगा देते हो तब आप कहते हो कि आपने ऑक्सीमोरॉन की बात करी है, ठीक है, ओके। अब वो कहते हैं फॉर सिंपल शीप। अब यहाँ पर बच्चे बिब्लिकल रेफरेंस दी गई है क्योंकि जो हमारे जीसस क्राइस्ट थे ना, उनके लिए शीप्स जो थी ना वो उनका सबसे लव्ड क्रिएचर थे, ठीक है, उनको सबसे ज़्यादा अच्छी लगती थी sheep and sheep was the most loved creature by them. तो यहाँ पर जीसस क्राइस्ट जो है वहाँ पर जैसे शीप उनके लवली, शीप्स नहीं होता शीप होता है भाई, जैसे शीप उनके सबसे लवली वो हुआ करते थे, लव्ड एनिमल हुआ करते थे, यहाँ पर ये शीप बच्चे ह्यूमंस के लिए यूज़ किया गया है कि जीसस क्राइस्ट ने या गॉड ने अपने इंसानों के लिए भी फॉर सिंपल शीप, धरती के लोगों के लिए भी उन्होंने क्या किया है, उन्होंने थिंग ऑफ ब्यूटी बनाई है एंड सच आर डैफोडिल्स। तो उन्होंने बोला और उन्हीं के लिए उन्होंने वो येलो कलर के फ्लावर्स बनाए हैं जो अपने बड़े से वास्ट एरिया में रहते हैं। With the green world they live in, जो ग्रीन वर्ल्ड में यानी बेसिकली फील्ड के अंदर जो रहते हैं। तो उन्होंने ये भी बोला कि ये सारी चीज़ें जो आप देख रहे हो ये भी आपके लिए बच्चे एक थिंग ऑफ ब्यूटी है। अब वो कहते हैं it is the sight of beauty that removes the darkness of gloom from our souls, कि वही थिंग ऑफ ब्यूटी है जो हमारी ज़िंदगी से जो डार्कनेस है हमारे दुखों की उसको निकालती है and saves us from being directionless, because बिना सूरज बिना चांद के डायरेक्शन ही नहीं होंगी, तो इसलिए ये हमें डायरेक्शन गिवर्स तो हैं ही और ये हमें डायरेक्शनलेस होने से बचाते हैं और हमें हमेशा होप देते रहते हैं। The poet further reminds the concept of eternal beauty. वो नेवर एंडिंग ब्यूटी का एग्जाम्पल देते हैं सन और मून के बारे में बताकर, ओल्ड और यंग ट्रीज के बारे में बताकर, जो हमें एक ब्लेसिंग का काम करते हैं जब आपको रेस्ट करना होता है। That is the sheep of God, जब इंसान को रेस्ट करना होता है, इंसानों को।
He also cites the example of eternal beauty. वो एक और एग्जाम्पल देते हैं डैफोडिल्स, बच्चे येलो कलर के फ्लावर्स होते हैं जो ग्रीन प्लांट्स के बीच में लगे होते हैं, तो इसे उन फूलों को देखकर भी हमारे मन के अंदर एक खुशी जो है वो जाग उठती है। समझ में आया? क्लियर हुआ? यहां तक किसी को कोई डाउट? बिब्लिकल रेफरेंस समझ आ गई? ठीक है। एंड क्लियर रिल्स, और उसके बाद वो बात करते हैं क्लियर रिल्स की, वो बात करते हैं बेसिकली स्मॉल स्ट्रीम्स की, पतली पतली रिवर्स की। ही सेज आप इमेजिन करो कि आप एक जंगल में जा रहे हो, बहुत गर्मी का समय है और गर्मी के समय आपको कहीं से कुछ पानी के चलने की आवाज़ आती है, आपको आवाज़ आती है कहीं पर पानी जो है वो चल रहा है, तो आप जब देखते हो तो आपको दिखता है कि एक बहुत पतली सी नहर जा रही है साफ पानी की। That for themselves a cooling covert make, जो इसे अपने आप के लिए एक कूलिंग एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं। ही सेज और वो भी अपने आप में एक थिंग ऑफ ब्यूटी है, ठीक है। सो बेसिकली कवर्ट एक एटमॉस्फेयर के लिए exact covert basically does not mean atmosphere, but atmosphere यहाँ पर क्रिएट हो जाता है। कवर्ट बेसिकली एक हाइडिंग स्पॉट बन जाता है फॉर एनिमल्स, ठीक है। Basically it is a hiding spot कि सेज वहां पर जब एनिमल्स आते हैं तो वो भी अपने आप को शांत करने के लिए, एनिमल्स भी अपने आप को काम डाउन करने के लिए उस रिवर के पास आकर बैठ जाते हैं, बिकॉज इन द गर्मी का सीजन उनको वहां पर अच्छा लगता है। That is against the hot season, which means गर्मी के मौसम में ये क्लियर रिल्स जो अपने आप में एक बहुत कूलिंग सा एटमॉस्फेयर बनाते हैं और एक हाइडिंग स्पॉट बन जाता है उन एनिमल के लिए जो यहाँ पे आकर बैठते हैं। और कूलिंग कवर्ट में बच्चे एक पोएटिक डिवाइस यूज किया गया है, सी सी का यूज किया गया है, तो यहाँ पर जो पोएटिक डिवाइस है बच्चे वो एलिट्रेशन है, ठीक है। द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, और उसके बाद वो कहते हैं जो मिड फॉरेस्ट ब्रेक है बेसिकली आपके फॉरेस्ट में उगता हुआ ग्रुप ऑफ प्लांट्स। और जब इतने ज़्यादा पानी एक जगह पर होगा तो वहाँ पर ऑब्वियसली और प्लांटेशंस भी होंगी। The mid forest break bake break sorry rich with a sprinkling of fair musk rose blooms. He says और उन पत्तियों के बीच में आपको दिखेंगे सुंदर से fair musk bloom, musk rose blooms उगते हुए। तो he says मतलब आपको पत्तियों के अंदर फ्लावर्स उगते हुए दिखेंगे उस पानी के आसपास। तो he says आप इमेजिन कीजिए उस पूरे पानी के आसपास अपनी एक अलग जिंदगी है एंड उस जिंदगी को ही बच्चे वो थिंग ऑफ ब्यूटी कहते हैं कि he says इमेजिन करो that is itself a thing of beauty.
And such too is the grandeur of dooms. यहाँ से अलग कहानी शुरू हो जाती है। एक बार यहाँ तक आई होप आप लोगों को क्लियर होगा कि वो थिंग ऑफ ब्यूटी किसको बोलते हैं। वो कहते हैं वो जो क्लियर रिल्स हैं जो अपने आप में छोटे छोटे एनिमल्स के लिए एक हाइडिंग स्पॉट बनाते हैं, कूलिंग एटमॉस्फेयर बनाते हैं, वो एक थिंग ऑफ ब्यूटी है। गर्मियों के मौसम में आपको जब इतनी जलते हुए तन को वही है ना कि ठंडे पेड़ की छाया मिले, वही वाली कहानी है ये। द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, बीच में कहीं फॉरेस्ट में कुछ ग्रीन कलर के प्लांट्स उगे हुए हैं और उनके अंदर छोटे छोटे रोजेज उग रहे हैं, तो इसे that is the beauty of thing of beauty. And such is the grandeur of dooms. और यहाँ पर बच्चे वापस से उन्होंने बिब्लिकल रेफरेंस उठाई है, यहाँ पर से वापस से उन्होंने क्या किया है, बिब्लिकल रेफरेंस उठाई है। अब आप लोग ध्यान से समझेंगे वापस क्या बिब्लिकल रेफरेंस है। और वो कहते हैं such is the grandeur of dooms, इसे और वही ग्रेटनेस है डूम्स डे की। अब बच्चे वापस से बिब्लिकल रेफरेंस आती है, एक डूम्स डे करके एक रेफरेंस आप लोगों ने सुनी होगी और बहुत बार ये नाम सुना होगा डूम्स डे। तो बच्चे डूम्स डे बेसिकली हम इसे ना डे ऑफ जजमेंट भी बोलते हैं। इसे क्या बोला जाता है, इसे डे ऑफ जजमेंट भी बोला जाता है। Now what do you mean by day of judgement? बच्चे इसे डे ऑफ जजमेंट बोलते हैं और ये आपकी हर किताब में मिल जाएगा, ये आपको हर होली बुक में लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। तो बच्चे why the D day, yes why it is called such, because हम लोग उस दिन ये मानते हैं कि दुनिया से इविल विल बी रिमूव्ड, कुछ ऐसा होगा कि दुनिया में से इविल जो है वो निकल जाएगा and only good will prevail, ठीक है। सिर्फ क्या रह जाएगा, सिर्फ अच्छी चीज़ें जो हैं वो धरती पर रह जाएंगी। तो इसे अगर ऐसा होता है सच में तो ये भी अपने आप में एक थिंग ऑफ ब्यूटी होगा कि दुनिया में से सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो बर्बाद हो जाती हैं, all the negative things will be removed और अच्छी चीज़ें रह जाएंगी। तो इसे ये ग्रेटनेस है उस डूम्स डे की, एंड इसे ये भी अपने आप में एक थिंग ऑफ ब्यूटी है कि दुनिया के अंदर से सारी बुराइयां जो है वो ना, का नाश हो गया और सारी अच्छी चीज़ें जो है वो दुनिया में रह गई। तो इसे this is also a thing of beauty. The poet draws attention to the small rivers with clear water that the, that cool the bushy thickets in hot season, जो पेड़ पौधों के नीचे से निकल के उन्हें ठंडा करती है। He reminds us of the resplendent beauty of the thick ferns. वो हमें बताते हैं वो मोटे-मोटे प्लांट्स की जो फॉरेस्ट के अंदर मिलते हैं, जिनके बड़े खुशबूदार फूल होते हैं और वो ऐसे पानी के आसपास उगे होते हैं और बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर देते हैं। ये ऑर्डिनरी थिंग्स जो है इनके पास भी पोटेंशियल है कि अगर आप जंगल में जाओ कभी तो ये सारी चीज़ें भी आपके मूड को अच्छा कर देती हैं और आपको फुल जॉय से भर देती हैं। He says, and we have imagined for the mighty dead all the lovely tales that we have heard or read. He says, और उसके बाद अगर आप बात करो of the mighty dead, basically the famous people, ठीक है, the famous people who died. अगर आप बात करो फेमस लोगों के बारे में भी, जिन लोगों ने अपनी जान दे दी, वो लोग बेटा एंटीथेसिस और ऑक्सीमोरॉन, ऑक्सीमोरॉन वर्ड्स के ऑपोजिशन में जाता है और एंटीथेसिस आइडिया के ऑपोजिशन में जाता है, ठीक है।
हम्म, हैव हर्ड अलिट्रेशन जा सकता है बच्चे। Grandeur is also associated with the mighty dead, भाई बता रही हूँ बिकॉज आप देखो mighty dead, the famous people who died. अब जो लोग मरे और जिनको हम जानते हैं, जिन जो उन लोगों ने जान दी है, उन्होंने कैसे किया है, उन्होंने अपनी लाइफ जो है सैक्रिफाइस करी है, ठीक है, they sacrifice their life. He says, और ये भी उनकी सैक्रिफाइस की बात है कि हमने लोगों की इतनी कहानियाँ सुनी है, हम लोगों ने लोगों की डेथ की कहानियाँ सुनी है कि इन लोगों ने इस चीज़ में सैक्रिफाइस में अपनी जान दे दी, इन लोगों ने इस चीज़ में अपना बलिदान कर दिया। फॉर एग्जाम्पल अगर हम भगत सिंह को याद करें तो भगत सिंह जी जो थे उन्होंने भी अपने देश के लिए अपनी जान सैक्रिफाइस कर दी थी। तो वो भी बच्चे अपने आप में एक ग्रैंड्योर की बात है। It is also great thing कि a person can die for their country, ठीक है, it is a very very big thing to die for the country है। यस, एंड माइटी डेड में there is one more poetic device बच्चे, that could be, you guys are going to tell me. Mighty is great, great dead, hmm, हो सकता है माइटी डेड में भी बच्चे ऑक्सीमोरॉन यूज हो सकता है जहां तक मुझे लग रहा है, but I will confirm this one, let me confirm, मैं गलत नहीं बताना चाह रही तुम लोगों को। ऑक्सीमोरॉन होना चाहिए, ले सकते हैं। अब वो कहते हैं about the all the lovely tales we have heard और रेड, जिनकी कहानियां हमने पढ़ी हैं और सुनी हैं। He says नहीं, हाइपरबोली यूज नहीं हो रहा बच्चे, हाइपरबोली नहीं है वो, इस poem में कहीं पर तुम्हें हाइपरबोली नहीं मिलेगा। An endless fountain of immortal drink. He says ये क्या है? ये थिंग ऑफ ब्यूटी जो है ये एक एंडलेस फाउंटेन है। यहाँ पर बच्चे मेटाफर यूज किया गया है क्योंकि थिंग ऑफ ब्यूटी को कंपेयर किया गया है एक एंडलेस फाउंटेन से ऑफ इमॉर्टल ड्रिंक। इमॉर्टल का मतलब होता है बच्चे नेवर एंडिंग, कुछ भी ऐसी चीज जो कभी खत्म नहीं हो सकती। तो वो कहते हैं कि थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है? थिंग ऑफ ब्यूटी एक नेवर एंडिंग ड्रिंक की तरह है, यानी कुछ भी हो जाए भगवान हमेशा कुछ ना कुछ ऐसी चीज आपको धरती पर भिजवाते ही रहेंगे जो आपके मूड को अच्छा करने की कैपेबिलिटी रखता है। Pouring on to us from the heavens brink, जो भगवान अपने हेवन के कॉर्नर से, जो भगवान अपने हेवन के एज से हमारे लिए गिरा रहे हैं। तो इसे आप इमेजिन करो कि आप यहाँ रहते हो, ये आपका है, ये आपका हेवन है और ये जो पानी है ना ये आपका थिंग ऑफ ब्यूटी है। He says, और ये थिंग ऑफ ब्यूटी के लिए बच्चों उन्होंने दो तीन वर्ड्स यूज करे हैं, वो वर्ड्स मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ। आप थिंग ऑफ ब्यूटी के लिए बच्चे नेक्टर या फिर एलिक्सर ऑफ लाइफ, दोनों में से कुछ भी यूज कर सकते हैं। थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है? Thing of life. Thing of beauty क्या है? वो एलिक्सर या नेक्टर ऑफ लाइफ है, वो हमारे जीने का नेक्टर है, यानी वो हमारे जीने का सहारा है। और यस, यहाँ पर इमेजरी भी यूज हुआ है क्योंकि यहाँ पर हम इस चीज़ को इमेजिन कर रहे हैं, ठीक है। तो नेक्टर का मतलब कोई भी मीठा सिरप और एलिक्सर का मतलब होता है इत्र, यही हमारी ज़िंदगी का इत्र है, ठीक है। अब the poet goes a step further and remind us कि beauty is also found in the legends of the great sacrifices of our martyrs. जिन लोगों ने जान दे दी उनकी कहानियों में भी थिंग ऑफ ब्यूटी है। जो स्टोरीज हमने सुनी है या पढ़ी है उन ब्रेव हार्ट्स के बारे में जिन लोगों ने अपनी जान सैक्रिफाइस कर दी इस देश के लिए, वो भी हमें हैप्पी करते हैं। और ये वंडरफुल टेल्स जो हैं ये हमें बहुत इंस्पायर करती हैं इनकी स्टोरीज के बारे में। In the concluding couplet, basically last line, poet compare करते हैं this form of supernatural beauty to an eternal fountain. कि थिंग ऑफ ब्यूटी एक एटर्नल फाउंटेन है, एक नेवर एंडिंग फाउंटेन है, that is a source of the drink of immortality, जो हमें, हमें हमारी खुशियों को अमर करने की पावर रखता है। इट इज अ गिफ्ट, वो एक गिफ्ट है जो हमें नेचर दे रहा है from the corner of heaven, God is doing it. The blessed nectar, यानी वो जो मीठा सिरप है या एक एलिक्सर है हमारी ज़िंदगी का, वो हमारी ज़िंदगी का इत्र है, हमारी ज़िंदगी की खुशबू है, जो हमें कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में पीस, हैप्पीनेस, प्लेजर, डिलाइट, ये सब इमोशंस देती है, जिसकी वजह से हम लोग हमारी मुसीबत के समय में भी ज़िंदगी की बड़ी-बड़ी परेशानियों को हैंडल करने में सक्सेसफुल हो जाते हैं, ठीक है। आई होप यहाँ तक आप लोगों को ये poem क्लियर होगी। You guys have a list of all the poetic devices, ठीक है। फाउंटेन बेटा, फाउंटेन, फाउंटेन नहीं चलता हुआ देखा, बताओ। The endless fountain gets its immortal drink from dash. चलिए बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर है हेवेंस ब्रिंक, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल, immortal drink of the endless fountain is a reference to the continuous flow of the sacred और होली वाटर, बिल्कुल जरूर हो सकता है। Water of Ganga, water of Yamuna या वाटर ऑफ द टैप, ये भी एक रेफरेंस हो सकती है।
बिल्कुल ठीक कि होली वाटर या all the things of thing of beauty can be considered as immortal drink. What are the things that are read और हर्ड बाय अस? हमने क्या क्या चीजें सुनी है बेटा? poem पढ़ो, देखो आपको वो चीज़ क्या समझा रही है। अब जैसे यहाँ पर ये poem हमें ब्यूटी ऑफ नेचर को एक्सपीरियंस करने के लिए और उसे प्रेज करने के लिए बता रही है, तो वही इसकी सेंट्रल थीम है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर था। The poet talks about grandeur. Whose grandeur is talking about? The dooms of mighty dead, tombs of the great ancestors, grand palaces या ग्रैंड टावर्स? बिल्कुल ठीक, तो is talking about the dooms of the mighty dead, वो लोग जो लोग जो नहीं रहे अब। ये बताओ। Sheep could also be a reference to mountainous animals, human beings, harmless creatures, animals of prey. Correct answer है बच्चे ह्यूमन बींग्स, ऑप्शन बी। इस poem का लास्ट सवाल, From our dark spirits is a reference to our dampened and demoralized spirits, dark colored ghosts, unhappy moments, or the happy side of our personality. Last question from this topic. इसके बाद हम लोग हमारे लास्ट टॉपिक की तरफ ही बढ़ जाएंगे। ये लास्ट क्वेश्चन है बच्चे इस टॉपिक का, आंसर बताइए।
चलिए, तो ऑप्शन नंबर ए हमारे क्वेश्चन का सही आंसर है, dampened and demoralised spirits. Finally बढ़ते हैं बच्चे हमारी अगली poem की तरफ, a roadside stand by Robert Frost. हम आप poem को पो, क्या बोल गया, poem को poem क्यों बोलते हो बेटा? क्योंकि poem की जो प्रोनाउंसिएशन है ना वो poem हो गई है, वो poem नहीं कहते, इसको poem ही कहते हैं। poem को poem क्यों बोलते हैं बेटा? बिकॉज poem ही कहते हैं ना। दो हमारे कंट्री में दो इंग्लिश फॉलो होती हैं, यूएस और यूके। तो एक में यूके में आई थिंक इसको poem बोलते हैं, और नहीं, हाँ यूके में poem बोलते हैं और अमेरिकन में poem बोलते हैं। तो मेरे को तो poem बोलने की आदत है, इसलिए मैं poem बोलती हूँ। आंट जेनिफर का सेंट्रल आइडिया, तो बच्चे जो फर्स्ट पेज पे लिखा था मेल डोमिनेंस दिखाना, सोसाइटी में मेल शॉविनिज्म को दिखाना, to you know throw light on the current situation of women in the society कि they still suffer under the hands of the people and they they are still ringed by the ordeals of the husbands that they are you know being controlled by. ठीक है, चलिए अब करते हैं बच्चे हमारे लास्ट टॉपिक को शुरू। नहीं बच्चे, हाँ brake basically it is a kind of a fern. Brake basically means B R A K E, here means a kind of a thick fern, plant होता है फर्न, एफ ई आर एन। बेटा जैसे शॉविनिज्म, डोमिनेंस आप लोगों ने लास्ट लेसन में भी देखा था, लिंग्विस्टिक शॉविनिज्म था वहां पर, जैसे यहाँ, यहाँ पे मेल शॉविनिज्म है। चलिए आखिरी poem को हम लोग शुरू करेंगे। The last poem बच्चे that we are going to cover today is called The Roadside Stand. It is written by Robert Frost. Basically, it will tell you about the plight of poor people. ये क्या बताएगा? ये आपको पुअर लोगों की प्लाइट के बारे में बताएगा। ये poem आप लोगों को बताएगी कि किस तरीके से अभी भी हमारे वर्ल्ड के अंदर rich and poor divide exist करता है, कि आज भी लोगों को किस तरीके से गरीब और अमीर के दायरों में तोला जाता है और आज भी इन दोनों के अंदर क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, what are the problem that a poor person in a country faces, उन्हें क्या प्रॉब्लम होती है, और स्पेशली अगर उनकी शॉप बच्चे हाईवे पर हो, ठीक है, अगर उनकी शॉप जो है वो हाईवे पर हो तो और ज़्यादा परेशानियां उनको क्या-क्या झेलनी पड़ती हैं, वो सब बच्चे हम लोग हमारी इस poem में करने वाले हैं। तो I hope you guys are ready. करें?
Okay, the little old house was out with a little new shed. अब poem शुरू होती है बच्चे एक छोटे से घर के ऊपर। अब वो बताते हैं अ लिटिल ओल्ड हाउस, एक छोटा सा पुराना सा घर हुआ करता था और उस घर के बाहर उन्होंने एक लिटिल न्यू शेड लगाया था। ठीक है, poem में कहानी कुछ इस तरीके से चलती है कि एक छोटा सा घर हुआ करता था, पुराना सा घर, और उस पुराने से घर के बाहर उन्होंने एक नया शेड लगाया था। बेसिकली उन्होंने एक स्मॉल शॉप खोली थी, उन्होंने एक छोटी सी शॉप खोली थी ताकि वो सामान जो है बेच पाएँ और कुछ एक्स्ट्रा अर्निंग कर पाएँ। In front of the edge of the road, कहाँ पे खोली थी? कॉर्नर ऑफ द रोड के जस्ट सामने, वेयर द ट्रैफिक स्पेड, जहाँ से वेंट अवे स्पीडीली, जहाँ पे से ट्रैफिक आता था और बहुत तेज स्पीड के अंदर वहाँ से निकल जाता था। तो इन्होंने जो बच्चे पोजीशन चूज करी थी इस शॉप को खोलने के लिए वो बहुत ज़्यादा स्ट्रैटेजिक थी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इनके शॉप पर रुकें और इनकी शॉप से सामान खरीदें। A road side stand that too pathetically pled. अब वो कहते हैं कि बनाया क्या था, उन्होंने बनाया था एक रोड साइड स्टैंड, सड़क के खड़े किनारे एक ठेला सा लगाया था, that too pathetically pled. Pathetically pled में बच्चे दो poetic devices यूज हो रहे हैं, आप लोग देखकर बता सकते हैं कि कौन से होंगे। प्लेड करने का मतलब होता है बच्चे रिक्वेस्ट, प्लेड करने का मतलब होता है request. Very good, very good Shreya. एक तो बच्चे यहाँ पर जो यूज किया गया है वो है एलिटरेशन, क्योंकि पथेटिकली प्लेड में पीपी का यूज हो रहा है। दूसरा बच्चे यहाँ पर दिया गया है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन क्यों दिया गया है? तो बच्चे पर्सोनिफिकेशन देने का रीजन बेसिकली यहाँ पर ये है क्योंकि आप देखो लिखा है पथेटिकली प्लेड, यानी वो पथेटिकली ऐसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता है, मतलब मान लो कि वो शॉप ऐसे रिक्वेस्ट कर रही है कि प्लीज रुको, आओ और हमारे यहाँ से कुछ सामान लेकर जाओ। It would not be fair to say for a dole of bread. He says, मतलब और ये बात कि वो चाहते हैं कि आप यहाँ पर आओ, इसका मतलब ये नहीं है कि आप इनको, इनके ऊपर चैरिटी कर जाओ और कि भैया हम आप पे दया कर रहे हैं तो आप इतना सा सामान रख लो या फिर आप एक लोफ ऑफ ब्रेड हमारे से ले जाओ। He says नहीं, वो ये नहीं चाहते कि उनका थोड़ा बहुत सामान बिके, वो कहते हैं कि प्लीज़ आइए हमारे यहाँ पर और हमसे आकर सामान लेकर जाइए, please come to us and buy things from us, we are really really poor. ये बताते हुए कि हम लोग बहुत ज़्यादा पुअर हैं और हम लोग क्या चाहते हैं, हम लोग आपसे मदद चाहते हैं कि प्लीज़ आप किसी ना किसी तरीके से हमारी मदद कीजिए। एक सेकेंड।
ठीक है, they wish to be helped by the people there. But for some of the money, the cash, whose flow supports the flower of cities from sinking and withering faint. He says उनको चैरिटी के लिए नहीं चाहिए पैसा, ठीक है। He says कि उनको चैरिटी के लिए, बेटा इसके बाद ब्रेक नहीं, इसके बाद लेक्चर ही खत्म है। अब वो कहते हैं कि उन्हें ब्रेक, ओ, ब्रेक कह रही हूँ, उन्हें इसीलिए नहीं चाहिए पैसा कि उन्हें चैरिटी करनी है, नहीं, but for some of the money, he says उन्हें कुछ अमाउंट चाहिए, ठीक है। सम आप कह सकते हो कि, अ, part of total earning. He says वो चाहते हैं कि जितना पैसा अमीरों के पास है उसका कुछ हिस्सा तो हमको दो, द कैश, जो पैसा, वो, वो पैसा जिसका फ्लो सपोर्ट करता है the flowers of the city को, बेसिकली वो कहते हैं द लाइफ ऑफ सिटीज़ को, जिसकी वजह से दुनिया चल रही है, जिस पैसे की वजह से सिटीज़ चल रही हैं, जो उन्हें डूबने से बचाती है, बेसिकली कह सकते हो कि उनको, उनको बैंकरप्ट होने से बचाती है। एंड विदरिंग फेंट, बेसिकली आप कह सकते हो टू इरोड, फेंट की या इरोड, फेंट का मतलब हो गया इरोड डल, कि वो और ज़्यादा डल ना हो जाए, कि मतलब अब पैसा लगता है सिटीज़ को पेंट करने के लिए, काम करने के लिए, मेहनत करने के लिए। और वो उसी चीज़ की बात करते हैं, वो कहते हैं कि मुझे भी उतना ही पैसा चाहिए, ठीक है, I need that much amount of money जो मुझे एटलीस्ट उस लेवल की ज़िंदगी जो है वो जीने में मेरी मदद करेगा, ठीक है। I want that kind of money that will help me to live that kind of life जैसी वो लोग जीते हैं। He says, और मुझे भी ऐसी ही ज़िंदगी जीनी है और मैं चाहता हूँ हम सब लोग, बेटा, अ, flower does not refer to money but it refers to the beauty of the city, the maintenance of the city. He says वो पैसा आप उनकी मेंटेनेंस में यूज करते हो सिटी की, हमारी लाइफ के लिए यूज नहीं कर सकते, मतलब इस चीज़ का क्या फ़ायदा है, ऐसा क्यों होगा हमारे साथ। The city dwellers are proje-, projected as being involved in their own lives with no thought for anyone else. और हम ये देख पा रहे हैं कि ये गरीब लोग जो हैं वो पैसा चाहते हैं इन लोगों से, मगर वो ये देख पा रहे हैं कि जो सिटी ड्वेलर्स हैं, जो सिटी में रहने वाले लोग हैं, वो सब लोग अपने आप में ही बिजी हैं, उन्हें और कोई चीज़ चाहिए ही नहीं। ये poem हार्टलेसनेस दिखाती है ऑफ द सिटी ड्वेलर्स कि उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता गरीबों के साथ क्या हो रहा है, और वो लोगों की इस प्रॉब्लम का ही अंत करना चाहते हैं, उनको इनकी कंप्लेंट से मुक्ति दिलाना चाहते हैं, क्योंकि लोगों का मानना ये है कि उन्हें अपलिफ्टमेंट देने वाला, उनको डेवलपमेंट देने वाला एक्चुअली कोई भी नहीं है ऑफ देयर लाइफ्स। ये अच्छा, ये वाला द poem अभी एंड पे हम करेंगे कि क्या होता है, ये एंड वाली लाइन को एंड के लिए छोड़ दो, इस poem पे अभी इस लाइन पे हम लोग ध्यान नहीं देंगे, keep it for the last.
इसको हम लोग आखिरी के लिए छोड़ेंगे, ठीक है। The polished traffic passed with a mind ahead. He says अब कहानी ये है कि जो लोग यहाँ पर आते हैं, अब यहाँ पर बच्चे पॉलिश्ड ट्रैफिक में भी एक पोएटिक डिवाइस यूज किया जा रहा है, आप लोग दिमाग लगाओ क्या होगा। अब वो कहते हैं ये जो पॉलिश्ड ट्रैफिक है ये भी ऐसे निकल के चला जाता है, जो चमकदार गाड़ियां हैं, उन लोगों के पास जो पैसा है, जो रिचनेस है, यहाँ पर ट्रांसफर्ड एपिथेट यूज हो रहा है, वैसे मैं बता दूं क्योंकि यहाँ पर ट्रैफिक को पॉलिश करके बोला गया है, ठीक है। वो कहते हैं तो polished traffic passed with a mind ahead, वो लोग विदाउट थिंकिंग, ही सेज वो लोग कभी साइड में मुड़कर हम लोगों की तरफ देखते ही नहीं है, वो सीधा आते हैं और सीधा निकल जाते हैं, वो बिल्कुल हम पर ध्यान नहीं देते। यहाँ पर बच्चे पॉलिश्ड ट्रैफिक रेफर्स, यहाँ पे ट्रांसफर्ड एपिथेट यूज किया गया है, एक तो आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पर ट्रांसफर्ड एपिथेट यूज किया गया है, और ट्रांसफर्ड एपिथेट कैसे यूज किया गया है, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने ट्रैफिक को पॉलिश्ड बोला है, पहली बात। और यहाँ पर बच्चे ये वो सारे सिटी ड्वेलर्स को शो करता है जिनके पास बड़ी-बड़ी गाड़ियां तो हैं, चमकदार गाड़ियां तो हैं, लेकिन बड़ा ही काला दिल है। और if ever aside a moment then out of sorts, he says अगर कभी रुक भी जाते हैं, if they stop for a moment then out of sorts for other reasons. He says उसके बाद भी उनके रुकने के रीजंस वो नहीं होते जिसके लिए मैं चाहता हूँ, वो लोग अपने अलग ही अपने रीजंस के लिए यहाँ पर रुकते हैं। At having the landscape marred with the artless paint. He says वो उनमें इतनी ऑडेसिटी है, उनमें इतनी हिम्मत है कि वो लोग हमें रुक के बोलते हैं कि तुमने सुंदर से लैंडस्केप को, तुमने सुंदर सी जगह को बर्बाद कर दिया है, तुमने सुंदर सी जगह को स्पॉइल करके रख दिया है with artless paint. He says basically तुमने क्या ठेला लगा लिया है यहाँ पर, ये इतनी सुंदर सी जगह को तुमने बिल्कुल बर्बाद करके रख दिया है। With signs that with N turned wrong and S turned wrong. और जान के बच्चे ये एक डेस्परेट मेजर था, डेस्परेट मेजर, ये एक डेस्परेट मेजर था बाय the poor कि उन्होंने जान के एस और एन यानी नॉर्थ और साउथ के साइंस को गलत लगा दिया था ताकि लोग रुकें, ताकि people will stop and when people will stop there they can ask them to buy something. वो लोग उनसे कुछ मांग सकते हैं, वो लोग उनसे कुछ डिमांड कर सकते हैं कि आप, आप रुकी गए हैं तो हमारे यहाँ से कुछ सामान ही ले लीजिए। वही वाली बात हो गई कि आ, आ, क्या था वो, मालिक अब इतना खर्चा हो गया है तो एक पैकेट चिप्स भी दिला दो। ये बिल्कुल वही बात है कि वो रोकेंगे उन्हें, बेटा खत्म होने वाला है थोड़ी देर में, And then they could ask them to be there. तो basically and the people used to scold them, and लोग जो थे वो उन्हें डांटते थे कि you know why have you done this, तुमने ये साइंस क्यों गलत लगा रखे हैं। So every time somebody used to stop there, it was not to buy things from them, rather to you know taunt them, या उनको सुनाने के लिए या रोकने के लिए या उनसे लड़ने के लिए, झगड़ने के लिए वो लोग वहां पर रुका करते थे। हाँ बेटा पूछो, सौगाता साहा पूछो बच्चे। Offered for sale wild berry, wild berries in wooden quarts. He says इनकी शॉप में क्या लगा है बेचने के लिए, इन्होंने वाइल्ड बेरीज लगाए हुए हैं वुडन क्वार्ट्स में। बेसिकली वुडन बॉक्सेस के अंदर इन्होंने वाइल्ड बेरीज लगा रखे हैं। और क्रूकेड नेक गोल्डन स्क्वॉश, या फिर क्रूकेड नेक ऐसे ग-, उल्टी टेढ़ी गर्दन वाले गोल्डन स्क्वॉश। स्क्वॉश बेटा एक टाइप ऑफ फ्रूट होता है, वैसे अगर मैं आपको हिंदी में बताऊं तो सीताफल होता है ना हमारा, कद्दू, पम, कद्दू नहीं, पम, पम्पकिन, कद्दू ही तो होता है, हाँ सीताफल। बेसिकली जो आपका सीताफल होता है ना वो स्क्वॉश होता है। This is and the crooked necked golden squash with silver warts, basically silver spots. अगर मैं आपको बनाकर दिखाऊं कुछ इस तरीके का फ्रूट होता है वो। क्रूकेड नेक का मतलब हो गया ऐसे टेढ़ी सी गर्दन हो रखी है उसकी, ठीक है, इस तरीके से। और उस पर सिल्वर वॉट्स हैं, यानी उस पर धब्बे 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 लगे हुए हैं, थोड़े बड़ा करते हैं, ठीक है, उस पर धब्बे लगे हुए हैं, यानी वो बहुत ज़्यादा फ्रेश तो नहीं है, it is not very fresh, ठीक है। ये दिखाता है कि ये बहुत ज़्यादा फ्रेश तो नहीं है। और ये बेरीज भी कैसे बेच रहे हैं बच्चे, वाइल्ड बेरीज बेच रहे हैं, जो बेसिकली ये दिखाता है कि वो बस कुछ बेचना चाहते हैं। They are so desperate to sell things कि वो कहते हैं कि जो मर्जी हो जाए बस सामान हमारा बिक जाए, हमें इतना चाहिए। और beauty rest in the beautiful mountain scene, You have the money, but if you want to be mean, why keep your money this crossly and go along? तो यहाँ पर वो कहते हैं कि तुम्हारा कहना ये है, लोग ये आगे कहते हैं कि भैया सुंदरता तो पीछे माउंटेन सीन में है, तुमने ये जो गंदी सी शॉप आगे बना दी है, ये तुमने बिल्कुल बर्बादी करके रख दी है हमारे आगे, हमारे यहाँ पे सिनेरियो तो तुमने बिल्कुल बर्बाद कर दिया है ना। काशीफल, कद्दू, सब सीताफल एक ही चीज होती है, मुझे भी पता ही है तो, ठीक है। You have the money, अब वो यहाँ पर यू किन के लिए बोलते हैं, वो सिटी पीपल के लिए बोलते हैं। वो कहते हैं तुम्हारे पास पैसा तो है, लेकिन तुम अगर मीन बनना चाहते हो, तुम इतने गंदे हो कि तुम लोग ये पैसा अपने पास रखोगे। तो वो कहते हैं क्या तुम इतने सेल्फिश हो that you going to keep the money with you.
Why keep your money this crossly? इसे इतनी क्या दुश्मनी है भाई हमसे कि तुम ये पैसा अपने पास ही रखते हो और हमें नहीं देते। हमें नहीं देने का मतलब ये नहीं है कि आओ और हमें फ्री में दे जाओ। He says नहीं, हम तुमसे फ्री में पैसा नहीं मांग रहे। Come and purchase something. He says आओ और एटलीस्ट हमसे कुछ तो ले जाओ, कम से कम हम उस, हमें, हमें फीकी बेकार की कमाई नहीं खानी, हम चाहते हैं कि तुम आओ और हमसे लेकर चले जाओ सामान, ताकि हम भी कुछ पैसा कमा सकें, ताकि हम भी दो वक्त की रोटी खा सकें। तो बच्चे अनफॉर्चुनेटली जो रिफाइंड ट्रैफिक है, जो बड़ी-बड़ी गाड़ियां हैं, वो that whizzed passes ज़्यूं करके चली जाती हैं, अनमाइंडफुल ऑफ द शैक, बिना उस पर ध्यान दिए। और इफ बाय चांस अगर वो रुकती भी है तो वो उन्हें डांटने के लिए बोलती हैं कि भाई ब्लॉट, कि तुमने ये देख गंदा धब्बा बना दिया है, ठीक है, तुमने तो इसे गंदा धब्बा बना दिया है इस जगह को, इस इतनी सुंदर जगह पर, पिक्चरेस्क बेसिकली पिक्चर वर्दी, इसे इस सुंदर जगह के ऊपर तुम्हारी ये जो शॉप है ये कलंक जैसी है, इसको हटा लो यहाँ से। और वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है ये देख कर कि किस तरीके से यहाँ के लोगों ने जो साइन बोर्ड्स हैं उनको आड़ा टेढ़ा तिरछा किया हुआ है। और जो शैक था उसके अंदर उनके पास वुडन बेरीज थी और अनक्वालिटेटिव लोकल प्रोड्यूस is highlighted. यहाँ पर बच्चे दिखाया गया है कि जो सामान था वो अनक्वालिटेटिव लोकल प्रोड्यूस है, यानी इस डेस्परेट मेजर में कि वो लोग कुछ पैसा कमा पाए, वो लोग दिखा रहे हैं कि उन्होंने क्रुकेड नेक स्क्वॉश यूज किया है, ठीक है, सिल्वर वॉर्ड्स थे उसके ऊपर, यानी वो फ्रेश नहीं था लेकिन बेचना था तो कुछ भी रखा हुआ है। The place offered a blissful stay in the lap of nature for the ones who had money. इसे जिनके पास पैसा है वो इस जगह पर आकर रह सकते हैं। इसे लेकिन आप लोग वो पैसा हमारे साथ शेयर क्यों नहीं करते? Why don't you share that money with us? Angry at the callous attitude of the so-called polished traffic, poet comment करते हैं कि वो लोग यहाँ से निकल जाते हैं, oblivious of the roadside stand. Basically वो लोग नोटिस भी नहीं करते कि यहाँ पर कोई स्टैंड था ही। तो इस तरीके से उन्हें अपने ऊपर भी आइडेंटिटी क्राइसिस होने लगता है कि भाई ये हमारे साथ ऐसा क्या, मतलब हमारे साथ ही ऐसा क्यों, why do we have to suffer this kind of behaviour? The hurt to scenery wouldn't be my complaint. He says जैसा मुंह वैसी बातें, जैसी परेशानी वैसे उनके ऑप्शंस। He says आप लोग कहते हैं कि मेरी जो शॉप है वो इस पूरी सीनरी को बर्बाद करती है। He says लेकिन hurt to scenery wouldn't be my complaint. He says लेकिन मेरी कंप्लेंट ये नहीं है कि मेरी शॉप इस सीनरी को बर्बाद करती है। He says because ये वही शॉप है जिसके थ्रू मैं पैसा कमाता हूँ, ये वही शॉप है जिससे मैं चाहता हूँ कि मैं पैसा कमाऊँ। And so much as the trusting sorrow of what is unsaid. He says, मुझे ये सीनरी बुरी नहीं लगती, मुझे बुरा लगता है उन सब चीजों पर विश्वास करना जो मेरे को बोला गया लेकिन कभी पूरा नहीं हुआ। Here, far from the city, we make our roadside stand. इसे सिटी से इतनी दूर यहाँ पर हम अपना एक रोड साइड स्टैंड बनाते हैं, हमारा एक मीन्स ऑफ लाइवलीहुड बनाते हैं, हम अपने जीने की एक, एक उम्मीद तैयार करते हैं। And ask for some city money. इसे हम क्या कर रहे हैं, हम आपसे कुछ पैसा ही तो मांग रहे हैं, हम आपसे इतना ही तो पैसा मांग रहे हैं कि इतना दे दो कि हमारी जिंदगी चल जाए। टू फील इन हैंड, ताकि हम भी उस पैसे को अपने हाथों में महसूस कर सकें, हमें भी पता लगे कि पैसा क्या होता है, हमें भी उस पैसे की फील पता लगे। To try it will not make our being expand. इसे इस कोशिश तो करके देखिए, आपके थोड़े पैसे से हमारी जिंदगी बड़ी नहीं हो जाएगी। इसे हमारी जो बीइंग है वो एक्सपैंड नहीं हो जाएगी। यहाँ पर वो इन्हें टॉन्ट मारता है, बेसिकली वो यहाँ पर सरकाजम का यूज़ करता है। वो कहता है कि तुम्हारा मुझे थोड़ा सा पैसा दे देने से मेरी हैसियत जो है वो बड़ी नहीं हो जाएगी, कोशिश करके देखो, तुम्हारे पैसे से शायद मेरी एक आधे वक्त की रोटी चल जाए, पर इतना तो दो। And give us the life of the moving pictures promise. इसे तो तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे थोड़े से पैसे से मेरी ज़िंदगी की हैसियत बड़ी हो जाएगी और मुझे वो ज़िंदगी मिल जाएगी जो पिक्चर्स में दिखाई जाती है। And the party in power is said to be keeping from us. या वो ज़िंदगी हमें मिल जाएगी जो पार्टी इन पावर, बेसिकली जो गवर्नमेंट है, जिसने हम government has kept from us, basically keep us away from it. He says या फिर हमें वो ज़िंदगी मिल जाएगी जो हम लोगों को प्रॉमिस करी गई थी, keep us away, keep us away from it. या फिर हमें वो ज़िंदगी मिल जाएगी जिसका वादा हमें किया गया था और हमें नहीं मिली। तो यहाँ पर इन लाइंस में बच्चे वो हिपोक्रेसी को दिखाते हैं फिर से कि लोग वादे तो बहुत करते हैं लेकिन पूरा कोई नहीं करता। He says और क्या फ़ायदा है? He says तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे थोड़े बहुत पैसे से मेरी ज़िंदगी सुधर जाएगी? ऐसा नहीं होने वाला। ओके, यहाँ पर कोई पोएटिक डिवाइस यूज हो रहा है? एंड एंड ये हो रहा है बच्चे, यहाँ पर ये वाला एंड और ये वाला एंड जो है ये एनाफोरा के लिए यूज हो रहा है। और बताओ, सरकाजम बता दिया, पिक्चर्स प्रॉमिस, एलिट्रेशन, ठीक है। The poet's concern is not about the blemish on the landscape. He says मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता कि इस जगह पर कोई धब्बा बनता है बनता रहे, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि तुम मतलब हमारे मन की वो बातें तो कभी तुम्हारे तक आई ही नहीं ना। He says हम अपने लोगों के आगे अपना व्यू पॉइंट रखते भी हैं तो हम बस हमारी डिज़ायर ये है कि तुम हमें कुछ पैसा दे दो, और तुम्हें क्या लगता है कि हमारी ज़िंदगी सुधर जाएगी? नहीं, सेज नहीं, तुम्हारे पैसे से हमारी थोड़ी बहुत सफरिंग कम हो सकती है, जैसे मैं मूवीज़ में दिखाई जाती है। पॉलिटिकल पार्टी इन पावर जो है वो तो एक्चुअली हमें कट ऑफ रखती है उन सब चीज़ों से जो हमें एक अच्छी ज़िंदगी जीने में हेल्प करेंगे। तो इसे पॉलिटिकल पार्टी से तो हम उम्मीद रख नहीं सकते, गवर्नमेंट से तो हम उम्मीद रख नहीं सकते, आपसे हम उम्मीद रख लेते हैं। CBSE में पलक ग्रामर नहीं आती।
कितनी हो रही है poem अभी? हाय हाय, this is a long one. It is the news that all these pitiful kin are to be brought out and mercifully gathered in. अब वो कहते हैं कि हमें ऐसी खबर मिली है कि all these pitiful kin, basically all these poor people, इसी समय पता लगा है कि ये जितने भी पुअर लोग हैं इन सबको इन प्रॉब्लम से बाहर निकाला जाएगा और बड़े ही मर्सीफुली, बड़े ही दया भाव के साथ हम सब लोगों को इकट्ठा करा जाएगा टू लिव इन विलेजेस, और हम लोगों को एक प्रॉपर प्लेस मिलेगा, ठीक है, हम लोगों को प्रॉपर होम मिलेगा। इसे ऐसा हमें सुनने में आया है, हम सब लोगों की ज़िंदगी सुधर जाएगी, हम सब लोगों को रहने के लिए प्रॉपर घर मिलेंगे next to the theatre and the store. इसे हमने सुना है कि हमारे घरों के आसपास थिएटर भी होंगे और स्टोर भी होंगे। Where they won't have to think for themselves anymore, जहाँ पर हम जैसे लोगों को हमारे लिए सोचना नहीं होगा, जहाँ पर गवर्नमेंट हमारे लिए सब कुछ कर देगी। While greedy good doers, beneficent beasts of prey, swarm over their life, enforcing benefits that are calculated to soothe them out of their wits. बहुत अच्छी लाइन। वो कहते हैं हमें वादे तो करे गए बहुत बड़े बड़े, ठीक है, वादे करे हमें राजा भोज, औकात है इनकी गंगू तेली, हमको देते हैं ऐसी बातें। ट्रस्टिंग सॉरो में मेटाफर कैसे देखते हैं, देखते हैं, देखते हैं। अभी poetic devices पे इसके लास्ट में होंगे because बहुत सारे डिफिकल्ट डिफिकल्ट भी होंगे इसमें। तो वो कहते हैं कि लेकिन होता क्या है, रियलिटी तो ये है कि जो ग्रीडी गुड डूअर्स हैं, ग्रीडी गुड डूअर्स में भी एक पोएटिक डिवाइस यूज किया गया है, एलिटरेशन है बच्चे यहाँ पर। अब वो कहते हैं जो ग्रीडी गुड डूअर्स हैं वो लोग जो दिखाते हैं कि अच्छा करेंगे लेकिन होते वो लालची हैं। The beneficent beast of prey, वो लोग जो बेनिफिट खुद लेने वाले हैं, वो सेल्फिश अथॉरिटी ऑफ पीपल, जो हमारा, जो वो, जो ऐसे वल्चर्स हैं, जो ऐसे गिद्ध हैं जो हमारा ही मांस छीन के हमारे ही शरीर से खा जाएंगे। Swarm over their life enforcing benefits, इसे ये वही लोग हैं जो इनकी ज़िंदगी पर डाका डाले हुए हैं, इनकी ज़िंदगी को कंट्रोल करे हुए हैं, इनके बेनिफिट्स को इनसे रॉब्ड देम ऑफ बेनिफिट्स, इनको बेनिफिट्स मिलते नहीं हैं। और ये सारी की सारी बातें, हम आपको घर बना कर देंगे, हम आपको बिल्डिंग्स बनवा कर देंगे, हम आपको थिएटर बनवा कर देंगे, ये सब चीज़ें बोल बोल के बोल बोल के पहले तो गवर्नमेंट इन्हें सर चढ़ा लेती है, सर क्या चढ़ा लेती है, झूठ बोल देती है उन लोगों को, और उसके बाद इनमें से कुछ भी चीज़ को पूरा नहीं करती, क्योंकि कहीं ना कहीं घोटाले हो रहे हैं, स्कैम्स हो रहे हैं, लोगों को बोला हुआ है कि आप अच्छे हो लेकिन वो एक्चुअली में अच्छे हैं नहीं। तो इसे ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ना, ये कैलकुलेटेड होती हैं, ये सब प्री प्लान्ड है और ये जान के किया गया है to soothe them out of their wits, ताकि to fulfil their wishes. He says ये सारी चीज़ें इसीलिए करी गई हैं ताकि वो लोग अपनी विशेज़ पूरी कर लें, ताकि वो लोग अपनी डिमांड्स पूरी कर लें, उसमें हमसे तो उनको कोई भी लेना देना नहीं है। And by teaching them how to sleep, they sleep all day. He says हमें सिखा कर कि चीन चैन की नींद कैसे लेते हैं, वो लोग खुद पूरे दिन सोते हैं। तो he says basically वो यहाँ पर शो करते हैं लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी। वो दिखाते हैं कि हमें अच्छी नींद के बारे में बोलकर कि हम आपको अच्छी नींद दिलाएंगे, हम आपको अच्छी ज़िंदगी देंगे, आपको टेंशन फ्री लाइफ देंगे, he says ये वादे करके ये लोग खुद सो जाते हैं। हाँ बेटा, ग्रीडी गुड डूअर्स पे आ रही हूँ। Destroying their sleep at night in the ancient way. इसे ये बिल्कुल वही काम करते हैं जैसे लोगों की रातों की नींद इन लोगों ने उड़ा दी इन the ancient वे। जैसे पहले लोगों को काम करके जब लोगों के दिमाग में बहुत सारी बातें होती थी, when people had various thoughts in their mind, उन लोगों को रात को नींद नहीं आती थी। तो इसे बिल्कुल वैसे ही उस पुराने एंशिएंट वे में इन्होंने लोगों की नींदें उड़ा दी हैं कि वो बेचारे टेंशन में ही उनकी जो है रातें निकलती नहीं है, they are always tense. तो यहाँ पर वो दिखाते हैं कि लोग बनते अच्छे हैं लेकिन होते नहीं हैं। और यहाँ पर बच्चे ग्रीडी गुड डूअर्स के अंदर एक और पोएटिक डिवाइस यूज किया जा रहा है, कहाँ लिखें? ग्रीडी गुड डूअर्स में बच्चे एक और पोएटिक डिवाइस है, आप लोग लिख लें अपने पास। ग्रीडी गुड डूअर्स में बच्चे एक और पोएटिक डिवाइस है आपका ऑक्सीमोरॉन, क्योंकि कैसे यहाँ पर दिया गया है गुड डूअर्स, अच्छा करने वाले, अच्छा करने वाले कैसे हैं? ग्रीडी हैं। दो ऑपोजिट वर्ड्स यूज हो रहे हैं, ठीक है, okay. The poet quotes the news which highlights the evacuation and relocation of the poor village to the vicinity of the theaters and the shops. तो बेसिकली उनको बताया गया कि एक न्यूज़ आई है कि हम लोगों को ऐसी गरीब कंडीशन से निकालकर अच्छी कंडीशंस में डाल दिया जाएगा जहाँ थिएटर भी होंगे और शॉप्स भी होंगी। बड़े-बड़े प्रोमिसेस हमसे करे गए हैं कि हमारी केयर करी जाएगी। अब वो कहते हैं लेकिन हुआ क्या, he is angry at the negligence of the people कि वादे कर दिए इतने बड़े-बड़े, दिया कुछ है नहीं। सिविक अथॉरिटीज, गवर्नमेंट और सोशल सर्विस वालों ने भी बोला कि हमारे लिए फ़ायदा किया जाएगा। वो लोग जो गुड डूअर्स बन के आए थे, वो लोग जो हमारे फ़ायदे के नाम से यहाँ पर आए थे, एक्चुअली वो भी बच्चे वो निकले, यस, वो भी हमारे लिए ही नुकसान करने वाले निकले। अपेरेंटली बेनिफैक्टर्स जो एक्चुअली यहाँ पर हमारा फ़ायदा करने आए थे, लेकिन एक्चुअली में वो है क्या, they are beast of prey. तो यहाँ पर भी बच्चे ऑक्सीमोरॉन यूज़ किया गया है, beneficent beast of prey. Basically benefit अपना, लेकिन कैसे, हमें एक्सप्लॉइट करके, हमारा शिकार करके। जो इनोसेंट विलेज के लोगों को झूठी झूठी short term sense of security देते हैं और इनको कुछ विलेजेस वगैरह नहीं दिए जाते। The villages are not being helped but harmed, लेकिन लोगों जो लोग जो हैं उनकी मदद ना करके उनका और नुकसान कर देते हैं। उनकी वजह से they pay a heavy price by losing their land, और लोग अपना लैंड खो बैठते हैं। ये developers, civic authorities with a calculative strategy soothe and befool the unalloyed heart and minds of these villagers. और जैसे तैसे करके बड़े स्ट्रैटेजिकली ये लोगों को चुप करा देते हैं और अपना फायदा वहां से निकाल लेते हैं। ठीक है, लोगों को, how is that possible बेटा? हाँ वो तो बेटा उसमें बेनिफिशिएंट बीस्ट ऑफ प्रे में आ वो तो है ही, अलिट्रेशन तो है ही। तो वो कहते हैं कि जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, वो अपने विट्स सूद कर लेते हैं, वो अपने आप को अपना फायदा निकाल लेते हैं और जैसे तैसे करके जो लोगों ने गुस्सा दिखाया होता है उसे सप्रेस करा देते हैं, उसको छुपा देते हैं ताकि लोग जो है वो अब और ज़्यादा उठ के अपनी परेशानियों को सामने ना रखें। And this shows how corrupt the society can be. अब वो कहते हैं by ensuring them a better life and a good sleep, ये एक्चुअली खुद सो जाते हैं। एंड this shows कि वो लोग खुद अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो हैं उन्हें भूल देते हैं, भूल जाते हैं। And destroy their slumber with anxiety. और होता क्या है, और इन लोगों की जो नींदें होती हैं वो अब एंग्जाइटी से भर जाती हैं। इन द एंशिएंट वे दिन, लोग दिन के दिन पे काम करते थे और रात को सोते थे, which has been reversed here, जिसको उन्होंने यहाँ पर उल्टा कर दिया है, where they are not able to sleep at night because they haven't worked in the day. और बेचारे लोग जो हैं वो रातों को नहीं सो पाते क्योंकि दिन में उनके पास काम ही नहीं था, दिन में काम ही नहीं था, पैसा ही नहीं आया, पैसा ही नहीं आया तो रातों को नींदें भी उड़ गई। एंशिएंट वे में इनकी बेचारों की नींदें जो थी वो उड़ गई, दिन में कोई काम ही नहीं था तो रात को नींदें नहीं आने वाली, वही होगा। समझ में आया? नहीं बच्चे, बेनिफिशिएंट बीस्ट ऑफ प्रे में पैराडॉक्स नहीं जाएगा। क्लियर हुआ? और दस मिनट चलेगी बच्चे ये क्लास, I think एक ही पैराग्राफ रहता है या दो रहते हैं, दो पैराग्राफ और हैं। Sometimes I feel myself I can hardly bear the thought of so much childish longing in vain. वो कहते हैं कभी-कभी मेरे को खुद को लगता है कि पोएट कहते हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट कि मुझे कभी-कभी को लगता है कि यार मैं शायद इस चीज़ को झेल ही ना पाऊँ, जब मैं लोगों को देखता हूँ कि उनमें कितनी ज़्यादा चाइल्डिश लॉन्गिंग है। उन्हें पता है, जैसे छोटे बच्चे ने एक हट, बाल हट कहते हैं ना जिसे, जैसे छोटे बच्चे को पता है, जिद लगा रखी है कि नहीं, उसे पता है कि वो चीज़ पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिर भी वो उस चीज़ की जिद लेकर बैठा है। He says यहाँ पर भी मुझे कभी-कभी ना इन लोगों के लिए बड़ा बुरा लगता है कि इनके मन में भी ना एक चाइल्डिश लॉन्गिंग है, इन लोगों के मन में भी ना एक चाइल्डिश इच्छा है कि लोग आएंगे, लोग रुकेंगे, लोग आएंगे, लोग रुकेंगे। लेकिन रियलिटी ये है कि कोई नहीं रुकने वाला। इसे मुझे पता है कि उनकी जो इच्छाएं हैं, जो वो बचकानापन है, वो सब वेस्ट हो जाता है। इसे मुझे जब मैं ये चीज़ देखता हूँ कि वो लोग हर दिन एक इच्छा लगाए बैठते हैं कि कोई आएगा, कोई आएगा, लेकिन जब कोई नहीं आता तो उन्हें कितना बुरा लगता है। The sadness that lurks near the open window there. He says वो जो सैडनेस है, वो जो दुख है, that lurks, जो छुप के बैठा है वहाँ पर विंडो पे, क्योंकि जो भी इंसान, he says मतलब वो यहाँ पर ना एक पर्सोनिफिकेशन यूज करते हैं बेटा, क्योंकि पर्सोनिफिकेशन यूज करते हैं क्योंकि जो आपकी जो सैडनेस है, जो दुख है, वो बैठ नहीं सकता है ना, लेकिन उसे दिखाया गया कि वो इंसान की तरह बैठता है कि the sadness is sitting just like a human being near the open window there, और वहाँ पर वो भी इस उम्मीद में बैठा है, आएगा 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 आने वाला, और पैसा लेके सामान लेके जाएगा। That waits all day in almost open prayer, जो भगवान से खुले में मांगते हैं, भगवान दो कस्टमर तो भेज दो, भगवान कुछ तो सामान बिक जाए। For the squeal of brakes, he says, लेकिन जब ब्रेक्स की आवाज आती है, for the sound of brakes, the sound of a stopping car, क्योंकि जब भी कोई गाड़ी रुकती है तो उनके मन में एक उम्मीद जगती है, अरे देखो वो आ गया, आ गया मेरे गाँव यहाँ से सामान लेने वाला। Of all the thousand selfish cars that pass, he says एक एक गाड़ी जो इनके दिनों में यहाँ से निकलती है, जो सेल्फिश लोग हैं जो यहाँ रुक के एक बार देखते भी नहीं हैं, वो he says I feel very bad for them कि लोग जो हैं वो यहाँ पर आते हैं और चले जाते हैं, वो इतने सेल्फिश हैं कि इन लोगों के बारे में एक परसेंट नहीं सोचते। Just one to inquire what the farmers prices are. He says, और कभी-कभी रुक जाते हैं लैंड का प्राइस पूछने के लिए, ठीक है, कभी-कभी रुक जाते हैं ये पूछने के लिए कि आप ये बताओ कि इस एरिया का लैंड प्राइस कितना है। And one did stop not only to plough up grass. He says, और उसको पीछे करनी थी अपनी गाड़ी तो उसने ग्रास को हटाने के लिए अपनी गाड़ी रोकी। तो he says हर इंसान का अपने पास एक सेल्फिश रीजन है यहाँ पर रुकने का, कोई भी हमसे सामान नहीं लेना चाहता। इसी सर इस चीज़ का मुझे बड़ा बुरा लगता है कि इतना भी क्या मेरे लिए नहीं कर सकते ये लोग, हमारे लिए नहीं कर सकते। In using the yard to back and turn around, he says लोग जाते हैं घास हटाने के लिए और ताकि हमारे यार्ड को यूज कर सके गाड़ी को घुमाने के लिए। And another to ask the way to where it was bound, he says और एक आधे लोग रास्ता पूछने के लिए रुकते हैं कि ये गली कहाँ तक जाती है। And another to ask if they could sell it a gallon of gas. He says और आयरनी ये है और कोई लोग यहाँ पर रुकते हैं मुझसे पूछने के लिए कि क्या आप हमें गैलन ऑफ गैस बेचोगे क्या, कि क्या आपके पास गैस है। He says भाई यहाँ पर दो वक्त की रोटी खाने के लिए पैसा नहीं है तो गैलन की बात करता है, तो गैस की बात करता है। He says सोचो, they couldn't, this crossly had none, didn't it see. He says यहाँ पर दिस क्रॉसली मतलब रूडली। He says क्या सच में उसे ऐसा लगता है? They couldn't. He says मतलब मैं सोच रहा हूँ कि इंसान कितनी ऑडेसिटी रखता है कि वो मुझसे ये पूछ रहा है कि भाई गैस, ही सेज दिख रही है गैस तुझे कहीं? Are you able to see some gas here? They had none, didn't it see? He says उसे दिख नहीं रहा भाई, यहाँ गैस नहीं है। उनके पास पैसा बेसिक चीजें करने के लिए ही नहीं है, तो वो गैस के लिए पैसा कहाँ से लाएँगे रे? क्लियर हुआ? हाँ बच्चे, इनोसेंट डिजायर्स कह सकते हो, because they were also thinking कि you know people are going to come, they are going to buy things from them, but obviously that's never going to happen. He says a gallon of gas में बच्चे आयरनी भी यूज हो रहा है और एलिटरेशन भी यूज हो रहा है। तो पोएट काफी डिस्ट्रेस्ड है ये नोट करके the interminable wait on the part of the shed owners, कि लोगों को अनस्टॉपेबल वेट करना पड़ता है कि कोई आएगा। ही वो इसे चाइल्डिश लॉन्गिंग इन वेन बोलते हैं बिकॉज उन्हें पता है कि ये जो उनकी इच्छाएँ हैं ये वेस्ट हो जाएँगी। Shop window is blanketed with an ambience of sadness. लोग बैठे बैठे इंतजार करते रहते हैं, आएँगे लोग, आएँगे लोग, आएँगे लोग, आएँगे, लेकिन लोग आते ही नहीं। It seems that people yearn for the sound of the car brakes near the shack. वो चाहते हैं, they want, they wish for that कि लोग आए, यहाँ रुकें। One of the selfish car that passed by the shed has perhaps halted to inquire the farmer's price. He says एक आधी सेल्फिश कार रुकी थी प्राइस पूछने के लिए, दूसरी रुकी क्योंकि उसे पीछे जाना था। एक यही सेज, और ये अपने आप में एक सटायर है यहाँ पर कि occupants of the car stops at the shed to get a gallon of gas. He says और एक आदमी इतना गधा है कि वो मुझसे पूछता है कि तुम्हारे पास गैलन ऑफ गैस है, तुम्हारे पास आउट ऑफ सॉर्ट्स का मतलब है बच्चे रैंडम चीजें जो उनके पास है भी नहीं, वो सब पूछने के लिए, out of apart from what they could give. He says and लोग जो हैं वो यहाँ पे गैलन ऑफ गैस लेने के लिए खड़े हैं कि मतलब भैया गैस है तुम्हारे पास। He says मेरे पास ढंग की सब्जियाँ नहीं है, गैस कहाँ से बेचूं भाई मैं, लिया है नहीं, इस वजह से उनका सिल्वर वर्ड्स है। हाँ बेटा कह सकते हो, बिल्कुल कह सकते हो। It highlights a sense of alienation that exist. वो दिखाते हैं कि किस तरीके से इनको डिफरेंट ट्रीट किया जाता था, किस तरीके से इनको पता लगता था कि भैया हम सिटी ड्वेलर्स और विलेज ड्वेलर्स हैं। Unaware of the villagers' plight and engrossed with the pleasure of the material world, ये लोग जो हैं ये गॉज नहीं कर पा रहे हैं, बेसिकली अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हैं वो क्लियर डिफरेंस जो सिटी और विलेज लोगों के लाइफ के अंदर था। Okay, last para. No in country money the country scale of gain. He says अगर मैं बात करूँ द कंट्री मनी, अगर कंट्री की बात की जाए, अगर गाँव की बात की जाए तो the country scale of gain, हमें उतना ही पैसा चाहिए। The requisite lift of the spirit has never been found. He says कि गाँव के हिसाब से ही दो, कम दो, कंट्री स्केल ऑफ गेन दो, विलेज लेवल ऑफ गेन दो, पर दो तो सही। He says the requisite lift, he says वो जो रिक्वायर्ड एनर्जी है, वो जो रिक्वायर्ड हमें लिफ्ट चाहिए, वो जो रिक्वायर्ड हमें ग्रोथ चाहिए वो हमें कभी भी नहीं मिली है। और so the voice of country seems to complain. इसे और यही लोग जो हैं विलेज के वो बोलते हैं कि हमारी जो बातें हैं, हमारे जो दुख हैं, वो कभी सुने ही नहीं गए हैं। I can't help owning the great relief it would be to put these people at one stroke out of their pain. तो पोएट कहते हैं कि मैं सोच भी नहीं सकता कि कितनी खुशी मुझे मिलेगी अगर मैं इन सब लोगों को एक बारी में इनके पेन से बाहर निकाल दूं, तो एक ही बारी में इन सब लोगों की इनकी परेशानियों को अंत कर दूं। And then the next day as I come back into sane, he says, अगले दिन जब मैं होश में वापस आऊँगा, ठीक है, when I come back into sane, जब मेरे को होश में मैं आऊँगा, I wonder I should like you to come to me and offer to put me gently out of my pain. He says, sir मैं यही सोच रहा हूँ कि मैं कल को जाके इनकी मदद कर तो दूँ, maybe I can go and help or help out these people, that is not a problem for me, but I wonder कि अगर मैं कल सुबह उठा और like you come to me और तुम मेरे पास आओ, तो क्या जिस तरीके से मैं तुम्हारी प्रॉब्लम को अंत नहीं, यूथनेशिया यूथनाइज नहीं कर रहे बच्चे, सबको यूथनाइज नहीं कर सकते ना, तो वो कहते हैं कि अगर मैं तुम्हारे लिए आज सब तुम्हें इस प्रॉब्लम से बाहर निकालने को at one stroke, but it basically means one go, एक ही बारी में मैं तुम्हें इस प्रॉब्लम से बाहर निकाल दूं। इसीलिए लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि क्या तुम लोग, अगर मैं कभी परेशानी में हूँ तो क्या तुम लोग मुझे भी इस तरीके से अपने पेन से मुझे निकालने आओगे क्या? Will you people also be there when I need you guys? तो यहाँ पर वो हमारे दिमाग में क्वेश्चन छोड़ जाते हैं कि क्या जब मुझे ज़रूरत पड़ेगी मदद की तो क्या लोग मेरी मदद करने के लिए होंगे? Will I have people to be there to help me? तो पोएट रिग्रेट करते हैं कि जो जो गेन है ना, the yardsticks gain vested in money isn't found in the countryside at all. इसे जो थोड़े बहुत पैसों की भी खुशी है ना, वो इस कंट्री साइड में नहीं है। Money he feels elevates spirit. उनका मानना है कि पैसा जो है इंसान का एनर्जी बढ़ाता है और अगर पैसा नहीं हो तो इंसान का जो मन है वो डाउन हो जाता है, और वो उन्होंने सबकी लाइफ में देखा है। They tend to express their grievance about a life bereft of money. लोग जो है वो बताते हैं कि भैया हमारी ज़िंदगी जो है वो बिना पैसों के बड़ी अधूरी सी है। At this point of time poet बहुत ओवरवेल्म्ड है इमोशन से और वो सोचते हैं कि क्या वो भी इनकी ज़िंदगी से ये पेन एक ही बारी में ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन बाद में उनके दिमाग में एक लेटर लॉजिकल थॉट आता है कि एक तो ये चीज़ करनी against the call of nature होगी, एंड सेकेंड ही सेज कि ये and a poised state of mind tells him the futility of this rash act. उन्हें रियलाइज होता है कि it is of no use कि आज मैं इन लोगों की मदद कर दूं, क्योंकि हार्श रियलिटी ऑफ लाइफ ये है कि आप किसी इंसान की कितनी भी मदद कर लो, अगले दिन वो इंसान का बिहेवियर बदल ही जाना है। It might seek, uh, it might compel him to seek purgation of pain from others for his thoughtless actions, decisions, sorry. Uh, purgation, relief होता है एक बार, let me confirm.
हम्म, रिलीफ, प्योरिफिकेशन या रिलीफ। तो उसको ऐसा लगता है कि ये it might compel him to seek relief of pain from others for his thoughtless decision. He says लोग शायद मेरे इस डिसीजन से खुश हो तो जाएंगे, लेकिन समझदारी का पॉइंट ये है कि क्या जब मुझे इन लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, so will these paper people will be there with me to help me out और नॉट। और इसी ख्याल के साथ पोएट इस poem को ख़त्म कर देते हैं। Please let me know if you guys have any doubt in the poem. बेटा इसका central theme is the difference between the rich and the poor of the country and how the rich people, uh, tend to be selfish and they do not notice the problems and the plight of the poor people of the country या the place living there. Let me check if there's any other poetic device जो मैंने छोड़ा है। हम्म, हम्म, सेल्फिश कार्ड्स हो गया, ठीक है ठीक है ठीक है। एनीथिंग एल्स? ट्रस्टिंग सॉरो का पोएटिक डिवाइस बच्चे मेटाफर है, क्योंकि यहाँ पर ट्रस्ट वो किस पे कर रहे हैं, वो लोग ट्रस्ट कर रहे हैं अमीर लोगों पर कि वो लोग आएंगे और उनकी मदद करेंगे, लेकिन obviously that's not going to happen. चलो आ जाओ सवाल करते हैं। What does the speaker or narrator call the thought of the owner of the stand? A childish longing, a very good thought, a wise thought या फिर a childish longing in vain? अब बच्चे खाएंगे क्लास खत्म करके, होने वाली है। तो उन्होंने बोला कि ये जो थॉट है ना, ये चाइल्डिश लॉन्गिंग इन वेन है, जिसका कोई फायदा नहीं है और ये वेस्ट ही होगी, बिकॉज जो चीज़ हो नहीं सकती उसके बारे में सोचने का कोई फायदा नहीं है। What would the state of poor rural folk at the new location? अगर गरीब लोगों को नई जगह पर घर दे दिया जाएगा तो वहां पर उनकी क्या कंडीशन होगी?
Option number, their tension, tension free as their needs will be looked after, they will be able to city malls, they will be happy. उनकी सारी needs will be taken care after. Option A. Which word, why is the word pathetic used for a roadside stand? तो बच्चे pathetically pled में वहां पर pathetic क्यों यूज किया गया था? Why was the word pathetic used there? Pathetic क्यों यूज किया गया था? बिल्कुल सही, क्योंकि उस स्टैंड की कंडीशन बहुत ज्यादा पुअर थी, तो उसकी पुअर कंडीशन को दिखाने के लिए पथेटिक वर्ड यूज किया गया। Who will soothe the rural poor? Rural poor को सूद कौन करेगा? इसके बाद दो क्वेश्चंस और हैं। पहला आएगा बच्चे, पहला आएगा। ये तुम्हें कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है, उन्होंने सिटी पीपल तो वर्ड ही नहीं दिया भैया। गवर्नमेंट और सोशल एजेंसीज ने उन्हें प्रॉमिस किया था बेटर लाइफ का, इन्होंने प्रॉमिस किया था बेटर लाइफ का। अगला सवाल, why are the city people called beast of prey? City people को बीस्ट ऑफ प्रे क्यों बोला गया है, उन्हें शिकारी क्यों बोला गया है? बेटा I am from Delhi only. Dupe का मतलब होता है चीट। सिटी पीपल को बीस्ट ऑफ प्रे क्यों बोला गया है? क्योंकि वो लोग बहुत सेल्फिश हैं and, uh, they have the tendency to cheat the other person. Option A. Last सवाल, who are the pitiful kin in the poem? बच्चों इन्होंने पिटिफुल किन बोला था कि सारे प्रोमिसेस करे गए हैं एक पिटिफुल किन को, तो ये पिटिफुल किन किसके लिए यूज किया गया है? Social agencies, government official, city people with cars या the poor rural folk and farmers? तो बच्चे हमारे क्वेश्चन का correct answer option number D था और इसी के साथ खत्म हो गया, हो गया ना, और इसी के साथ हमारा टॉपिक खत्म हो जाता है बच्चे, because हम लोग वापस इस पेज पर आ गए। एंड इसी के साथ हमारा लेक्चर यहीं पर हो जाता है समाप्त। We are done with all the topics, सारी poems हम लोगों ने कर ली हैं। आप लोग मुझे बस ये बताएं कि अगर आप लोगों को कोई डाउट है, एल्स बच्चे I will be ending today's class.
ठीक है, खत्म हो जाती है बच्चे हमारी क्लास यहाँ पर। हम लोगों ने सारी poems कर ली हैं and I hope you guys have understood everything. इसी के साथ बच्चे हमारी क्लास को हम लोग खत्म करेंगे। And, uh, yes, you guys can go and enjoy your day. And बच्चे we don't know what is the last day when Kamala Das met her mother. आप लोगों को कोई भी डाउट्स हैं आप लोग मुझसे डाउट्स पूछने के लिए रुक सकते हैं। बेटा बिब्लिकल रेफरेंस का मतलब होता है बाइबल से रेफरेंस देना, हेवन्स ब्रिंक का मतलब है हेवन के कॉर्नर से डालना। एंड इसी के साथ बच्चे हमारा लेक्चर यहीं पर हो जाता है समाप्त। तो जिन बच्चों को डाउट्स हैं वो रुक सकते हैं, जिनको नहीं है वो जा सकते हैं। And thank you all for being a part of my class today. I hope you guys have understood everything. In case if you guys have any doubt, you guys can feel free to ask me on, uh, the chat box itself here, not the chat box here, sorry, the comment section. I'll answer your doubts. Next week बच्चे होंगी writing skills, उसके next week होगा reading comprehension plus आप लोगों के grammar के जो important topics हैं, जो बच्चे दूसरे state boards के हैं उनके लिए वो lectures help कर सकते हैं। Time बचेगा तो we'll do the grammar section as well. And इसी के साथ बच्चे हमारे आज का लेक्चर हो जाता है यहीं पे खत्म। Thank you. बेटा simple sheep refers to the human beings. And thank you all, everyone. Thank you everyone for being a part of today's class. Bye bye everyone. All the very best. Good night.